इस वीडियो क्लास से हम लोग एक और नए चैप्टर की शुरुआत कर रहे हैं, ठीक है। और चैप्टर हम लोग का कौन सा है? सॉल्यूशन, chapter 2 है, ठीक है, सॉल्यूशन। और इसका ये पार्ट कौन सा है? पार्ट 1, ठीक है, पहला ही पार्ट है अभी। और यहाँ पर हम लोग इस चैप्टर का श्री गणेश कर देंगे। श्री गणेश माने क्या होगा, आमतौर पर बच्चे जानते होंगे, शुरुआत करना, ठीक है। देखो, हो-, मैं थोड़ी सी एक बात बता दूं। देखो, ये जो चैप्टर हम लोगों का है ना, इस पूरे किताब में से, ठीक है, सबसे ज़्यादा न्यूमेरिकल्स इसी चैप्टर में है, ठीक है। और ये चैप्टर इम्पोर्टेंट भी है। यदि आम तौर पर बच्चों को फंसाया जाए या उनके, अ, पढ़ाई को होपलेस किया जाए, तो यहाँ से यदि एक दो न्यूमेरिकल्स बन जाते हैं तो बच्चों की हो जाती है बुद्धि बंद, ठीक है। तो इसलिए क्या है कि इस चैप्टर में हम लोगों को कुछ ज़्यादा नहीं, थोड़े बहुत ही फॉर्मूले हैं, उसको ध्यान रखना है। और उसके बाद जब मैं क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराऊंगा तो खुद ही समझ में आ जाएगा कि इस चैप्टर की हैसियत कितनी है, आखिर ये चैप्टर कितना कठिन है या फिर कितना आसान है। देखो, एक चीज़ मैं बताऊं, जो स्टडी होती है ना, ये बहुत ज़्यादा हार्ड होती है नहीं। देखो, दिक्कत क्या होती है ना कि बच्चे पढ़ते नहीं हैं, ठीक है। बच्चे पढ़ते क्यों नहीं है भाई? क्योंकि पढ़ाई में मन नहीं लगता है, मन, मन नहीं लगता है। <laughs> ये पढ़ाई में यदि कोई, अ, वैसा होता कि चलो इधर से सलमान खान जैसी कुछ चीज़ें आएंगी, ठीक है, या फिर यहाँ पे कोई दीपिका पादुकोण जैसी कुछ यहाँ पे एक्टिंग वगैरह दिखेगी तो अच्छा लगता है, बच्चों को मनपसंद चीज़ें पसंद आती हैं, ठीक है। पढ़ाई तो है रूखी रूखी सी, है ना, रूखी रूखी सी है तो मन कहाँ से लगेगा। और मन आमतौर पर बच्चों का कहाँ लग जाता है भैया? साफ बात है कि ये वीडियो देख रहे हो तो 15 से 20 साल की उम्र में होगे तभी ये देख रहे हो। और 15 से 20 साल की उम्र में एक बहुत बड़ी चेंजेस आती हैं बच्चों के क्लास, ये जब 14 ईयर के 12 से 14 साल के जो बच्चे हो जाते हैं तो एक बायोलॉजी में चीज़ पढ़ाई जाती होगी, प्यूबर्टी एज। क्या होता है इसका मतलब कि आम तौर पर जो गर्ल्स और बॉयज़ होते हैं, ठीक है, ये गर्ल हो गई मान लो और ये बॉय हो गया, इनके दिमाग में और फिजिकली बहुत सारे चेंजेस आना शुरू हो जाते हैं। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्यूबर्टी एज बोलते हैं। तो अब आम तौर पर जो 12 से 14 साल का बच्चा होगा, 15 से 20 साल, 20 साल का बच्चा होगा, उसके दिमाग में क्या चल रहा होगा, अभी दोस्तों से कैसे बात करते, अभी वो वाली लड़की देखा जो मेरी क्लास में थी, ये देखा वो मेरी तरफ देख रही थी, या लड़कियों का भी ऐसे ही, वो देखो मेरी तरफ देख के मुस्कुरा रहा था, हंस रहा था, देखिए है ना, इसके दिमाग में यही चल रहा है। तो आमतौर पे जो बच्चे होते हैं ना, यही सब करना शुरू कर देते हैं, ठीक है, इसलिए उनका मन लगता नहीं है, इसीलिए उन्हें लगता है कि पढ़ाई कठिन है। अरे भाई, पढ़ाई कठिन नहीं है, पढ़ाई बहुत ही आसान है। किसी भी चैप्टर को मैं बता दूं, ठीक है, किसी भी चैप्टर को तकरीबन 2 3 4 5 इतनी बार यदि रिवाइज कर लेते हो, ठीक है, एक सेकंड, ये क्या हो गया, ठीक है, कितनी बार, 2 एक सेकेंड, कितनी बार रिवाइज कर लेते हो? दो बार या तीन बार, चार बार या पाँच बार? उस चैप्टर में तुम महारत हासिल नहीं कर लोगे? आराम से कर लोगे। लेकिन बच्चे क्या है भैया, वो एक बार भी नहीं पढ़ते हैं, पहली बार भी उस चैप्टर को बढ़िया से नहीं पढ़ेंगे। तो रिवीजन तो छोड़ ही दो, जो रिवीजन होता है वो तो सेल्फ स्टडी का या पढ़ाई का सबसे इम्पोर्टेंट की है, ये बहुत ही ज़रूरी है रिवीजन करना। लेकिन बच्चे क्या करते हैं कि पहली बार भी, पहली दफ़ा भी नहीं पढ़ते हैं। जिस तरीके से वो लड़की को देखने के लिए बीस दफ़ा चले जाते हैं कोचिंग में, क्लास में, स्कूल में, ठीक है, गली मोहल्ले में, कई बार पिट के भी आ जाते हैं, ठीक है, <laughs> कई बार पिट के भी आ जाते हैं। तो उस तरीके से क्या करते हैं कि पढ़ाई नहीं करते हैं, क्योंकि पढ़ाई तो गर्लफ्रेंड है नहीं, ठीक है, पढ़ाई तो गर्लफ्रेंड है नहीं, पढ़ाई में तो मन लगेगा नहीं। तो देखो भाई, तुम कोई स्वामी विवेकानंद नहीं हुए हो, ठीक है, ये तुम्हारा सिलसिला जो है ऐसे ही चलेगा। पढ़ना है तो पढ़ो, नहीं पढ़ना है तो बस ऐसे ही ताम झाम में फंसे रहो, दिमागी जो हालत है उसमें मानसिक बीमारी में उलझे रहो। ये इतना आसान नहीं है कि अपने दिमाग को कंट्रोल कर लोगे और पूरी तरीके से क्या करोगे, जो चाहोगे वही चलेगा, नहीं चलेगा, ऐसा नहीं होने वाला है, ठीक है। दिमाग में बहुत सारा नौटंकी चलता है। तो ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग और इस चैप्टर का क्या करते हैं, श्री गणेश करते हैं, ठीक। और भी मैं बहुत सारी चीज़ें बताते रहूँगा, अभी तो फ़िलहाल इस तरीके की बातें करेंगे तो हम लोगों का ये जो कोर्स दिख रहा है सिलेबस, ये भी पीछे रह जाएगा। तो यहाँ पर मेरे बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है, जो भी बच्चे नए हैं तो वो चाहे तो यहाँ से देख सकते हैं। चलिए ठीक है, इसमें आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं। देखो इस चैप्टर का जो ऑब्जेक्टिव्स है, यानी इस चैप्टर में हम लोग क्या-क्या कुल पढ़ने वाले हैं, तो ये वाला दिख रहा है सबसे पहले तो फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंट, यानी कि टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन को हम लोग देखेंगे, सॉल्यूशन के कितने टाइप्स, ये सब, ठीक है। यहाँ पे हम लोग देखेंगे भैया क्या कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन की जो यूनिट्स होती है, यूनिट, यूनिट के बारे में बात करेंगे, और हेनरी लॉ हो गया और राउल्ट्स लॉ। आज ये तीन पॉइंट मैं बताने वाला हूँ, ठीक है, तीन पॉइंट को आज हम लोग देखने वाले हैं। वैसे इसमें और भी चीज़ें हैं, हम लोग नीचे चाहें तो यहाँ पर आकर देख सकते हैं, ठीक है। देख लो इधर इतना सब कुछ है इसमें। तो ये वन टू थ्री तो अभी मैं बता ही दूंगा, ठीक है। ये आइडियल और नॉन आइडियल सॉल्यूशन के बारे में है, बाद में देखेंगे इसको, ठीक है। डेविएशन राउल्ट्स लॉ का जो होता है उसको देखेंगे, ठीक है। कोलिगेटिव प्रॉपर्टी के बारे में देखेंगे, एबनॉर्मल कोलिगेटिव प्रॉपर्टी को भी देखेंगे। तो कितना पॉइंट हो गया, one two three four five six seven, यानी इस पूरे चैप्टर में हम लोग को कितना पढ़ना है, सेवन पॉइंट्स ही पढ़ना है भैया, सेवन टॉपिक ही पढ़ना है। अब सेवन टॉपिक पढ़ लिए अच्छे से तो इस चैप्टर के सारे न्यूमेरिकल सब कुछ लगा दोगे। और ये चैप्टर मैं बता दूं, ठीक है, क्लास ट्वेल्थ की जो chemistry की किताब होती है, ठीक है, क्लास ट्वेल्थ की, उसमें से सबसे ज़्यादा थोड़ा हार्ड माना जा सकता है, थोड़ा हार्ड है ये, ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत ढेर सारा न्यूमेरिकल्स वगैरह आता है, ठीक। तो चलिए अब हम लोग थोड़ा इसमें आगे देखते हैं।
देखो, सबसे पहली चीज़ जो मैं बता दूँ कि जैसा कि चैप्टर का नाम है सॉल्यूशन, ठीक है, तो पढ़ाई तो सॉल्यूशन की ही करनी है हम लोगों को। अब क्लास नाइन में बच्चों को पढ़ाया जाता है सैचुरेटेड सॉल्यूशन, अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन, ठीक है, हेट्रोजीनियस सॉल्यूशन, होमोजीनियस सॉल्यूशन, पता नहीं कितने तरीके के सॉल्यूशन की चीज़ें उन्हें बताई जाती है, उसकी कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। उन सारी चीज़ों को जानने के फ़िलहाल यहाँ कोई आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर जिस सॉल्यूशन के बारे में हम लोग पढ़ाई करने वाले हैं उस सॉल्यूशन में तीन बातें होनी चाहिए, ठीक है। देखो, मेरे कहने का मतलब क्या है कि सॉल्यूशन बहुत तरीके का होता है, ठीक है, लेकिन वो सॉल्यूशन जो हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है, वो सॉल्यूशन तीन तरीके का होना चाहिए। पहला चीज़ कि वो क्या होना चाहिए, बाइनरी, ठीक है, बाइनरी सॉल्यूशन, ठीक है। दूसरी चीज़ वो कैसा होना चाहिए, होमोजीनियस, ठीक है, होमोजीनियस होना चाहिए। तीसरा चीज़, तीसरी चीज़ कि जब भी सॉल्यूशन बनाया जाए तो वो कैसा चेंज होना चाहिए, फिजिकल चेंज। देखो ये तीन बातें यदि हैं, ठीक है, जिस भी सॉल्यूशन में, तो उसी सॉल्यूशन की हम लोग अभी पढ़ाई करेंगे। थोड़ा एक एक करके समझते हैं। बाइनरी सॉल्यूशन का मतलब कि एक होगा सॉल्यूट और दूसरा क्या होगा, सॉल्वेंट, ठीक है। सॉल्यूट सॉल्वेंट समझते हो, बताओ। जैसे कि हम लोगों का क्या हो जाए, नमक हो जाए, ठीक, और साथ में क्या हो जाए, पानी हो जाए, यानी कि सॉल्ट हो जाए और साथ में क्या हो जाए, वाटर। तो मुझे बताओ ये सॉल्ट क्या हो गया भैया, सॉल्यूट हो गया, ये वाटर क्या हो गया भैया, सॉल्वेंट हो गया, ठीक है। तो इसमें सिर्फ एक ही सॉल्यूट है और एक ही सॉल्वेंट है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, बाइनरी सॉल्यूशन। ध्यान रखना इस बात को, समझ जाओ अभी से। बाइनरी सॉल्यूशन माने क्या कि सिर्फ एक ही सॉल्यूट होगा और सॉल्वेंट भी कितना होगा, एक ही होगा, यानी कि सिर्फ दो ही कंपोनेंट होंगे, उसको हम लोग क्या कहेंगे, बाइनरी सॉल्यूशन कहेंगे। दूसरी चीज होमोजीनियस सॉल्यूशन, ठीक है, या होमोजीनियस मिक्सचर भी बोल सकते हैं इसको। देखो इस नमक को इस पानी में मिलाओगे, जैसे यहाँ पर मैं इसे बना के दिखाऊं, देखो भाई मेरी बात यदि गहराई से सुन रहे हो ना तो देखो बहुत मज़ा आने वाला है। देखो इसमें यहाँ तक क्या किया गया, पूरा वाटर को भर दिया गया, ठीक है। अब इसमें हम लोगों ने थोड़ा सा नमक मिला लिया, तो जैसे ही नमक मिलाओगे, ये नमक क्या है, सॉल्ट क्या है, कंप्लीटली इसमें क्या होता है, डिसॉल्व हो जाता है, और वो हर जगह डिसॉल्व होने के बाद बराबर बराबर अमाउंट में पाया जाता है। तो इस तरीके के मिक्सचर को हम लोग क्या बोलते हैं, होमोजीनियस मिक्सचर कहते हैं।
ये ऐसा नहीं है कि एक कंटेनर है और इस कंटेनर में यहाँ तक पानी है और इसमें रेत यानी सैंड के पार्टिकल को डिसॉल्व कर दिए, तो भैया देखोगे कि बॉटम पर यहाँ पर नीचे सैंड के पार्टिकल कैसे हैं, ज़्यादा पाए जा रहे हैं, ऊपर नहीं पाए जा रहे हैं या कम पाए जा रहे हैं, ठीक है। तो ये कैसा मिक्सचर हो गया, हेट्रोजीनियस मिक्सचर हो गया। लेकिन ये वाला मिक्सचर कौन सा है, होमोजीनियस मिक्सचर। तो उस सॉल्यूशन की हम लोग पढ़ाई करने वाले हैं जो कैसा हो, बाइनरी सॉल्यूशन हो, साथ में कैसा हो, होमोजीनियस मिक्सचर हो, यानी कि जितना भी सॉल्यूशन होगा उस थ्रू आउट सॉल्यूशन कैसा होगा, वो कंप्लीटली यूनिफॉर्मली डिसॉल्व होगा, ठीक है, बराबर बराबर अमाउंट में डिसॉल्व होगा। तीसरी चीज़ आती है फिजिकल चेंज। देखो नमक को जब पानी में मिलाया जाता है तो ये फिजिकल चेंज है, यहाँ पर कोई केमिकल रिएक्शन नहीं होने वाला है, ठीक है, आ रही बात समझ में। लेकिन मान लो सोडियम को वाटर में मिला दो, सोडियम होता है ना, इसको वाटर में मिलाते हैं तो क्या होता है, धमाका होता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर कौन सा चेंज हो जाता है, केमिकल चेंज हो जाता है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से बातें समझ में आ गई होंगी। उस सॉल्यूशन की हम लोग पढ़ाई करने वाले हैं। उन तीनों सॉल्यूशन में कौन-कौन सी बात होनी चाहिए? सबसे पहली बात क्या होना चाहिए, बाइनरी सॉल्यूशन। बाइनरी माने क्या, सिर्फ दो कंपोनेंट, ठीक है। और साथ में कैसा होना चाहिए, होमोजीनियस मिक्सचर होना चाहिए, आ गया होगा मेरे ख्याल से। और साथ में क्या होना चाहिए, फिजिकल चेंज, ठीक है। आ रही बात समझ में कि नहीं? यदि ये तीनों बातें उस सॉल्यूशन में पाई जा रही हैं तभी उस चैप-, उस सॉल्यूशन की हम लोग इस चैप्टर में आगे पढ़ाई करने वाले हैं, ठीक है। अब देखो बाइनरी सॉल्यूशन का कुछ यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया है। इस टेबल को हम लोग थोड़ा अच्छे से समझेंगे और इस टेबल में कुछ चीज़ों को याद भी रखेंगे। देखो ये सॉल्यूट हो गया और ये सॉल्वेंट हो गया, ठीक है। ये गैसियस सॉल्यूशन बनाया जा रहा है, यानी गैस गैस भी सॉल्यूशन बन सकता है भाई, वही दिखाया जा रहा है। सॉल्यूट भी कैसा है, गैस, सॉल्वेंट भी कैसा है, गैस, यानी गैस को गैस में मिला दिया गया और एक ही गैस होगी और एक ही गैस होगी, ठीक है। तभी इसको हम लोग क्या कहेंगे, बाइनरी सॉल्यूशन कहेंगे। तो इस तरीके के एग्जाम्पल कहाँ पाए जाते हैं भैया, ऑक्सीजन को नाइट्रोजन में मिला दो, बन गया, ठीक है। गैस और गैस का सॉल्यूशन बन गया, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन को मिला दो। अच्छा, कई अब बच्चे ये भी बोल सकते हैं कि सर एयर भी क्या हम लोगों का बाइनरी सॉल्यूशन है? बेटा नहीं है, ठीक है, एयर बाइनरी सॉल्यूशन नहीं है। क्यों? क्योंकि एयर में सिर्फ दो ही गैस ऑक्सीजन और नाइट्रोजन नहीं पाई जाती हैं। एयर में बहुत तरीके की गैसेस पाई जाती हैं। एयर होता क्या है, collection of gases, collection of gases या फिर मिक्सचर ऑफ गैसेस, ठीक है। ऑक्सीजन भी होता है, नाइट्रोजन भी होता है, कार्बन डाइऑक्साइड भी होता है, ठीक है, हीलियम भी होता है, ऑर्गन भी होता है, बहुत तरीके की गैसेस यहाँ पर पाई जाती हैं। तो एयर बाइनरी सॉल्यूशन नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर सिर्फ एक गैस को और एक गैस का ही मिक्सचर दिखाया जा रहा है। उसी तरह से लिक्विड को गैस में मिला दें। देखो सॉल्वेंट का मतलब ये होता है कि जिसमें मिलाया जाएगा, ठीक है। सॉल्यूट का मतलब ये होता है कि जिसको मिलाया जाएगा, जिसको घोलना है, जिसको डिसॉल्व करना है, ठीक है। सॉल्वेंट माने जिसमें डिसॉल्व करना है। तो भैया देखो कि लिक्विड को गैस में डिसॉल्व किया जाए तो क्लोरोफॉर्म देखो लिक्विड में होता है, नाइट्रोजन की गैस में डिसॉल्व कर दिया गया। सॉलिड को गैस में डिसॉल्व किया जाए तो कैम्फर कैसा होता है, सॉलिड में नाइट्रोजन की गैस में डिसॉल्व कर दिया गया, ठीक है। कैम्फर वही जो घर पे पूजा के लिए अगरबत्ती के क्या कहते हैं उसको, आरती के लिए क्या जलाया जाता है ना, कपूर, कैम्फर, ठीक है। तो सॉलिड में होता है और उसको नाइट्रोजन की गैस में डिसॉल्व किया गया। लिक्विड सॉल्यूशन में हम लोग देखें तो किसी गैस को किसी लिक्विड में डिसॉल्व किया गया, ठीक है। तो ऑक्सीजन की गैस है भैया, वाटर में डिसॉल्व हो गई, हो सकता है ये होता ही है। आमतौर पर जो नदी होता है, जो समुद्र होता है, ठीक है, समुद्र है या नदी है, इसमें ऑक्सीजन की गैस क्या है, आके डिसॉल्व रहती है, ठीक है। तो वही कह रहा है कि वाटर में, ठीक है, लिक्विड लिक्विड को डिसॉल्व किया गया, यानी लिक्विड को लिक्विड में डिसॉल्व किया गया तो इथेनॉल माने शराब, ठीक है, बेवड़ों का पेयजल, <laughs> बेवड़ों का शराबियों का अमृत, इथेनॉल को वाटर में डिसॉल्व कर लिया गया, ठीक है। उसी तरह से सॉलिड को लिक्विड में, तो भैया चीनी होती है, ग्लूकोज होता है, पानी में डिसॉल्व कर लिया गया वाटर में, ठीक है। किसी गैस को सॉलिड में डिसॉल्व किया गया तो हाइड्रोजन को पैलेडियम पर डिसॉल्व कर लिया गया, ठीक है। ये एक्चुअली में एक कैटलिस्ट वाली रिएक्शन होती है, ठीक है, मैं जब दिखाऊंगा आगे चल के तो वहाँ पे ये चीज़ अच्छे से समझ में आएगी, ठीक है। यानी कि जो हाइड्रोजन की गैस जो जो गैस है ये सॉलिड है तो सॉलिड में आके डिसॉल्व हो जाती है। किसी लिक्विड को किसी गैस में डिसॉल्व करना है तो, ठीक है, <coughs> सॉरी, जैसे एमेलगम ऑफ मरकरी, ठीक है, मरकरी को सोडियम के साथ डिसॉल्व कर लो, ठीक है। उसी तरह से सॉलिड को सॉलिड में डिसॉल्व करना है तो भैया कॉपर को गोल्ड के साथ डिसॉल्व कर लिया जाए। अब बहुत सारे बच्चे सोचेंगे कि सॉलिड सॉलिड कहाँ डिसॉल्व होता है, कॉपर और गोल्ड। अरे भैया क्या होता है एलॉय, सम, एलॉय का नाम सुने हो कि नहीं, एलॉय बताओ क्या होता है, ये मिक्सचर ऑफ मेटल्स होता है ना, तो वही कहा जा रहा है कि सॉलिड को सॉलिड में डिसॉल्व किया गया है, ठीक है। देखो ये जो पूरा टेबल दिख रहा है ना, ठीक है, मैं बताऊं, इस टेबल को थोड़ा सा बढ़िया से देखे रहो। क्या देखे रहो कि भैया गैस को गैस को डिसॉल्व करने का ऑक्सीजन नाइट्रोजन का एग्जांपल हो गया, सॉलिड को गैस से डिसॉल्व करने का कैम्फर और नाइट्रोजन, मतलब ये थोड़ा सा हल्का सा इसको मेमोरी में रखना, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको छोड़ना नहीं है, जानकारी में रखनी है इसको, ठीक। तो चलो इसमें और आगे बढ़ते हैं। अब एक और चीज़ आता है हम लोगों के सामने कि जो भी सॉल्यूशन बना है, ठीक है, उसका हम लोगों को क्या करना है, मेजरमेंट, ठीक है। जैसे मान लो ये तुम्हारा घर है, ठीक है, होम या हाउस, और यहाँ पर क्या है तुम्हारा स्कूल, और ये रही सड़क, ठीक है। तो घर से निकलते हो, ठीक है, तो देखते हो ना कि स्कूल कितना दूर है, दो किलोमीटर है कि कितना है, तीन किलोमीटर है कि कितना है। तो ये किलोमीटर है क्या, ये जो सड़क दिख रही है, रोड दिख रहा है, इसके लेंथ का मेजरमेंट है। वो बात अलग है कि कुछ बच्चों के, ठीक है, कुछ बच्चों का घर जो होता है वो दो ही किलोमीटर से दूर होता है स्कूल से, यानी स्कूल और घर के बीच की जो डिस्टेंस होती है वो टू किलोमीटर ही होती है। लेकिन वो बच्चे जब स्कूल से निकलते हैं, ठीक है, तो वो इतना मार्केट में गोल गोल घूमते हैं, इतना घूमते इतना घूमते हैं, वो स्कूल पहुँच ही नहीं पाते हैं और वो अपनी गर्लफ्रेंड के कॉलोनी में पहुँच जाते हैं और फिर वापस से घूमते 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 वो घर आ जाते हैं, ठीक है। तो वो तो अब तुम्हारे ऊपर निर्भर करता है। तो मेरे कहने का मतलब क्या है कि भैया जैसे लेंथ है कोई भी लेंथ, तो लेंथ की यूनिट को, लेंथ को मेज़र करते हैं ना किसी न किसी यूनिट में, किलोमीटर हो गया, ठीक है, सेंटीमीटर हो गया, मीटर हो गया, ये सब क्या है, लेंथ का यूनिट है। उसी तरीके से जो हम लोगों का सॉल्यूशन बना है, जैसे ये कंटेनर था, इसमें वाटर था, ठीक है, इस वाटर में हम लोगों ने क्या करा, कुछ चीनी को, ग्लूकोज को मिला लिया। तो ये जो सॉल्यूशन बना है कितना बन गया, कितना है, इसको मेज़र करेंगे ना मेज़र, तो जो मेज़रमेंट हो किया जाएगा वही हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं कि उसी को हम लोग बोलते क्या है, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन, कि सॉल्यूशन है कितना उसको मेज़र किया जाए, ठीक है, उसी को क्या कहते हैं, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन, ठीक है। तो ये कुल हमारी किताब में कितना दिया है, सेवन टाइप्स में दिया है, सात तरीके से इसको मेज़र किया जाता है। तो जो सबसे पहला यूनिट आता है, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मास परसेंटेज। बहुत ही आसान है मास परसेंटेज, यानी कि जो इसमें यहाँ तक मान लो हम लोगों का वाटर भर दिया गया, ठीक है, मान लेते हैं कितना, 90 ग्राम, ठीक है, ऊपर से हम लोगों ने इसमें क्या किया, 10 ग्राम NaCl मिलाया। NaCl माने क्या, नमक, ठीक है, नमक, सॉल्ट, कॉमन सॉल्ट। तो सॉल्यूट कौन हो गया, जो हम लोगों का नमक है या सॉल्ट है, ये क्या हो गया, सॉल्यूट। और जो ये वाटर दिख रहा है ये क्या हो गया, सॉल्वेंट हो गया। तो जो सॉल्यूट होगा और जो सॉल्वेंट होगा दोनों को किस में मेजर करना है, मास में मेजर करना है, ठीक है। यानी ये भी मास में है टेन ग्राम और ये भी कितना है, नाइन्टी ग्राम मास में, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मास परसेंटेज बोलते हैं। तो बस इसकी यूनिट को पता करें तो परसेंटेज ऑफ सॉल्यूट कितना हो जाएगा, मास ऑफ सॉल्यूट, यही होगा, बताओ, divided by total mass of solution multiplied by hundred, बोलो होगा कि नहीं, यही होगा, ठीक है। तो मास ऑफ सॉल्यूट कितना है भैया, मास ऑफ सॉल्यूट कितना है, टेन ग्राम, ठीक। तो ten divided by total mass of solution, देखो सॉल्यूशन माने क्या, ये जो सॉल्यूट है और ये जो सॉल्वेंट है दोनों मिला के सॉल्यूशन, तो सॉल्यूशन यहाँ पे कितना बन गया है, हंड्रेड ग्राम का, तो ये कितना हो गया, hundred divided multiplied by hundred, ठीक है, ये हंड्रेड होगा ही। तो इसको सॉल्व करें तो ये कितना आ जाता है, टेन परसेंट आ जाता है। तो हम लोग ये कह सकते हैं कि यहाँ पर जो सॉल्यूशन बना है उसमें जो सॉल्यूट का कॉन्सेंट्रेशन है, सॉल्यूट का, वो कितना है, टेन परसेंट। आ रही बात समझ में? जब टेन परसेंट सॉल्यूट है तो सॉल्वेंट कितना है भैया, नाइन्टी परसेंट। चाहे तो हम लोग इसको निकाल भी सकते हैं, देखो मैं दिखाता हूँ कैसे निकालोगे। वापस से सेम चीज़, परसेंटेज ऑफ सॉल्वेंट, तो क्या हो जाएगा, मास ऑफ सॉल्वेंट, ठीक है, total mass of solution multiplied by hundred, ठीक है। तो मास ऑफ सॉल्वेंट कितना हो गया, नाइन्टी ग्राम, सॉल्यूशन का मास कितना है, हंड्रेड ग्राम, ठीक है, और मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड कितना हो गया, नाइन्टी परसेंट। तो ये जो यूनिट दिख रही है ना मास परसेंट, इसमें मेजर करने का मतलब क्या होता है कि जो सॉल्यूट हो गया और जो सॉल्वेंट हो गया दोनों कैसा होना चाहिए, मास में होना चाहिए, ठीक है, मास में, दोनों को मास में मेजर करना है। जो दूसरी यूनिट आती है इसको हम लोग बोलते हैं वॉल्यूम परसेंटेज। आसान है भाई, इसमें <laughs> कौन सा दिमाग लगाना है, वॉल्यूम परसेंटेज। तो इसका साफ मतलब है कि इसमें दोनों ही चीज़ों को किसमें मेज़र किया जाएगा, वॉल्यूम में। जैसे यहाँ पर 90 मिलीलीटर वाटर है, ठीक, इसमें हम लोगों ने बाहर से 10 मिलीलीटर इथेनॉल को क्या किया, मिला दिया, ठीक है, इथेनॉल को मिला दिया। तो वापस से देखो अब हुआ क्या कि जो हम लोगों का सॉल्यूट है वो किसमें मेज़र किया जाएगा, वॉल्यूम में, वॉल्यूम। जो सॉल्वेंट है वो भी किसमें मेज़र किया जाएगा, वॉल्यूम में, तभी तो इसको हम लोग 10 मिलीलीटर 90 मिलीलीटर लिख रहे हैं। तो परसेंटेज ऑफ सॉल्यूट कितना हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट 10 मिलीलीटर, ठीक है, total volume of solution 100 millilitre multiplied by 100। तो देख लो कि ये मिलीमीटर से मिलीलीटर कैंसिल हो गया, ये इससे कैंसिल हो गया, यानी कितना आ गया, 10%। तो यहाँ पर जो सॉल्यूट का वॉल्यूम है वो कितना है, टेन परसेंट। उसी तरीके से परसेंटेज ऑफ सॉल्वेंट निकाले तो कितना हो जाएगा, 90 मिलीलीटर वॉल्यूम है इसका, ठीक है, divided by 100 millilitre of solution multiplied by 100, ये कितना आ गया 90 परसेंट, ठीक है। यानी कि यहाँ पर जो सॉल्यूशन बना है उस सॉल्यूशन में हम लोगों का जो वॉल्यूम ऑफ सॉल्वेंट का परसेंट है वो कितना है, 90 परसेंट, ठीक है। आसान है, समझ में आ गया होगा, ठीक। ये सब थोड़ा ध्यान में रखना, ठीक है, क्योंकि अभी न्यूमेरिकल्स लगाएंगे तो इन सब की आवश्यकता हम लोगों को पड़ेगी, ठीक ना। तीसरी चीज़ आती है मास बाई वॉल्यूम, ठीक है, मास बाई वॉल्यूम परसेंटेज। देखो इसको हम लोग एम बाई वी से भी दिखाते हैं इस तरीके से, ठीक है, एम बाई वी। इसका मतलब ये होता है कि कहीं पर जो हम लोगों का यहाँ पे जो सॉल्यूशन बना है वो कितना बना है, 100 मिलीलीटर, ठीक है। तो इस 100 मिलीलीटर में कितने gram, how much gram of solute mixed, बात समझ लो, ये जो 100 मिलीलीटर का यहाँ पे जो सॉल्यूशन बना है तो इस सॉल्यूशन में कितने ग्राम सॉल्यूट को मिलाया गया है, यही जो मेजरमेंट होता है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मास बाई वॉल्यूम परसेंट। ऐसे समझो भाई, मास आगे लिखा है तो सॉल्यूट किसमें मेजर किया जाएगा, मास में, तो इसीलिए तो कह रहा है कितने ग्राम, ठीक। वॉल्यूम में कौन मेजर किया जाएगा, सॉल्यूशन। सॉल्यूशन को किसमें मेजर करेंगे भाई, वॉल्यूम में, तो ये क्या हो गया, मास बाई वॉल्यूम परसेंट, ठीक है। यानी 100 मिलीलीटर के सॉल्यूशन में कितने ग्राम का सॉल्यूट मिलाया गया है, ठीक है। आसान होगा मेरे ख्याल से, चीज़ें समझ में आ रही होंगी, ठीक। तो इसके आगे बढ़ते हैं अब। अब देखो जो चौथा यूनिट आता है ना, फोर्थ वाला, ये है इंपॉर्टेंट। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मोल फ्रैक्शन। इंपॉर्टेंट तो है लेकिन बहुत ही आसान, एक ही बार में समझ में आ जाएगा, चिंता मत करो, मैं ऐसे समझाऊंगा ही। मान लो ये तुम्हारे पास एक कोई कंटेनर है, ठीक, ठीक है, कंटेनर, इसमें मान लो यहाँ तक कुछ भरा हुआ है, क्या भरा हुआ है, सॉल्वेंट, ठीक है, सॉल्वेंट। उसको हम लोग मोल में मेज़र करेंगे और उस मोल को हम लोगों ने कितना मान लिया, एन वन, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ पे हम लोगों ने कुछ मिला दिया इसमें, जिसको हम लोग क्या कहेंगे, सॉल्यूट। और उस सॉल्यूट को हम लोग किसमें मेज़र, उसको भी मोल में मेज़र करेंगे और वो कितना है, एन टू, ठीक है। तो यहाँ पर जो सॉल्यूशन बन गया, सॉल्यूशन का मोल कितना हो गया भैया, मोल ऑफ सॉल्यूशन कितना हो गया, N one plus N two हो गया कि नहीं, क्योंकि यहाँ पे जो सॉल्यूशन बन रहा है ये, ये सॉल्यूशन, इस सॉल्यूशन में क्या क्या है, सॉल्यूट भी है और साथ में कौन है, सॉल्वेंट भी है। तो दोनों को मोल हम लोग जोड़ दें तो दोनों का mole N one plus N two जोड़ दें तो क्या हो गया, मोल ऑफ सॉल्यूशन हो गया। आसान है, ठीक। अब इसमें से मैं पूछूँ कि सॉल्यूट का मोल कितना है, सॉल्यूट के मोल का फ्रैक्शन कितना है, तो क्या बताओगे कि टोटल मोल हम लोगों का कितना था, N one plus N two था, जिसमें से सॉल्यूट कितना है, एन टू है। इसी को हम लोग मोल फ्रैक्शन कहते हैं। जैसे मैं बताऊं कि तुम्हारे क्लास में 50 स्टूडेंट हैं, 50 बच्चे हैं, तो 50 बच्चों में से कितने पास हो गए, मान लो पास होने वाले कितने हो गए, 45, तो ऐसे ही लिखोगे ना, 45 डिवाइडेड बाई 50, 50 बच्चे थे लेकिन पास कितने हो गए, 45, तो ये इसका क्या हो गया, पास होने वाले बच्चों का फ्रैक्शन हो गया, ठीक है। तो उसी तरीके से देखो मोल फ्रैक्शन को ऐसे एक्स जैसा बना के दिखाते हैं, ठीक है। तो मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट, थोड़ा नीचे लिखेंगे इसको, कितना हो जाएगा, एन टू, क्योंकि इसका मोल यही है, सॉल्यूट का मोल एन टू है, divided by N one plus N two, ये हो गया। बताओ आसान है। उसी तरीके से ये मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट क्या हो जाएगा, N one divided by N one plus N two. आ रही होगी मेरी बात मेरे ख्याल से, ठीक है। तो ये मोल फ्रैक्शन, अरे भाई मेरे कहने का मतलब ये है, समझ जाओ, हम लोगों का सॉल्यूट का मोल कितना है, एन टू है, लेकिन कितने में से, एन वन और एन टू टोटल मोल में से, तो यही क्या है, मोल फ्रैक्शन है। उसी तरीके से सॉल्वेंट का मोल कितना है, एन वन है, ठीक है, तो टोटल मोल कितना है, N one plus N two, तो यही क्या हो गया, सॉल्वेंट का मोल फ्रैक्शन हो गया। अब एक और चीज़, यहाँ पर जो हम लोग मोल फ्रैक्शन सॉल्यूट का, और मैं मिटा के दिखाता हूँ, ठीक है, मोल फ्रैक्शन सॉल्यूट का प्लस मोल फ्रैक्शन सॉल्वेंट का, इसको थोड़ा करते हैं ऐड, तो ये कितना हो गया, N two N one plus N two plus ये एन, ये सॉरी एन वन प्लस कितना हो गया, N one divided by N one plus N two, ठीक है। इसको सॉल्व करें हम लोग तो नीचे क्या मिल जाएगा, N one plus N two, और ऊपर क्या मिल जाएगा, N one plus N two. यानी कि हम लोग देख रहे हैं कि ये पूरा का पूरा क्या हो गया, कैंसिल, और हमें कितना मिल गया, वन। तो जो मैं बताना चाह रहा हूँ कि mole fraction of solute, mole fraction of solvent, जब इसको ऐड करोगे तो वो कितना आएगा, वन आएगा, ठीक है। ध्यान रखना इसको, इतनी सारी चीज़ों को ध्यान रखना, ठीक है। अब उसके बाद जो चौथी चीज़ आती है, सॉरी ये चौथी तो हो ही गई, अब जो पांचवी चीज़ आती है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पार्ट्स पर मिलियन, ठीक है। ये पांचवा यूनिट हो गया, पार्ट्स पर मिलियन।
मिलियन समझते ही हो, जो भी बच्चे यूट्यूब देखते होंगे मिलियन समझते ही होंगे। इसको हम हम लोग कितना बोलते हैं? One million is equal to one million is equal to कितना होता है भाई? दस लाख होता है ना, टेन लैक्स, ठीक है, दस लाख को वन मिलियन कहा जाता है। आ रही बात समझ में? तो जैसे मैं बताऊं कि हमारे देश में हर दस लाख लोगों में पचास लोगों को कोरोना वायरस हुआ है, ठीक है। ऐसे मान लो आंकड़ा है गिनती करने के लिए कि हमारे देश में इतने सारे, खूब ढेर सारे आदमी हैं, खूब ढेर सारे, ठीक है, खूब ढेर सारे लोग हैं, इस तरीके से ऐसे समझ जाओ, खूब ढेर सारे। और ये कितने हैं भैया? दस लाख, ठीक है, दस लाख आदमी है। तो इसमें पचास लोगों को कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड है, ठीक है, कोरोना पॉजिटिव। तो एक बात बताओ, इस दस लाख में, इस दस लाख लोगों में पचास लोग जो कोरोना से इन्फेक्टेड है वो भी हैं, और जो पचास लोगों को छोड़कर जो इन्फेक्टेड नहीं है वो भी हैं, ठीक है। आ रही बात समझ में कि नहीं? तो उतने दस लाख में पचास लोग कोरोना से इन्फेक्टेड है, ये कहने का तरीका है, मेजरमेंट का ये क्या है, तरीका है। देखो उसी तरह से इसको इस तरह से कहा जाता है, जैसे मैं दिखाऊं कि मान लो ये हम लोगों का एक कंटेनर है और इस कंटेनर में एच टू ओ के ये रहे पार्टिकल, ठीक है, एच टू ओ के पार्टिकल, ठीक, ये सब क्या है भैया, एच टू ओ। और साथ में हम लोग कहें कि इसी में ये जो पिंक कलर दिख रहा है ये कौन है, क्लोरीन है, ठीक। तो मैं ऐसा भी तो बोल सकता हूँ कि हर दस लाख एच टू ओ के पार्टिकल जो मौजूद है यहाँ जो दिख रहे हैं उसमें बीस क्लोरीन के पार्टिकल हैं। आ रही बात समझ में? तो ये भी तो एक मेजरमेंट का तरीका हो गया ना। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पीपीएम बोलते हैं, पीपीएम या फिर पार्ट्स पर मिलियन। इसको दिखाने का तरीका क्या होता है, बहुत ही आसान। PPM equal to PPM, PPM equal to मैं दिखा रहा हूँ टोटल पार्ट्स ऑफ सॉल्यूशन, ठीक, टोटल पार्ट्स ऑफ सॉल्यूशन, उसके बाद पार्ट्स ऑफ सॉल्यूट, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाई टेन के पावर सिक्स। आ रही बात समझ में कि नहीं? बोलो, मेरे ख्याल से आ रही होगी मेरी बात समझ में। जो पार्ट्स ऑफ सॉल्यूट हो गया कौन, क्लोरीन हो गया, ठीक, टोटल पार्ट्स ऑफ सॉल्यूशन यानी इसमें गिनती करने के बाद एच टू ओ के पार्टिकल और क्लोरीन के पार्टिकल गिनती करने के बाद वो कितने हुए और मल्टीप्लाइड बाई टेन के पावर सिक्स। तो अब ये जो निकल के आएगा ये क्या निकल के आएगा, पीपीएम, पार्ट्स पर मिलियन इसको बोलेंगे। उसी तरीके से यदि सॉल्वेंट का निकालना होता तो बस यहाँ पे क्या हो जाता भैया, parts of solvent divided by total parts of solution multiplied by ten के पावर सिक्स। तो ये क्या हो गया, पीपीएम हो गया, ठीक है।
इसके बाद जो हम लोगों का सिक्स वाला यूनिट आता है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ध्यान से सुनना है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मोलेरिटी बोलते हैं, और इसको दिखाते किससे हैं, कैपिटल एम से, ठीक। आसान है भाई, आसान ही है, इसमें बहुत ज़्यादा वैसा कुछ दिमाग नहीं लगाना, बहुत ही आसान है। देखो इसका जो मेजरमेंट का तरीका होता है मोलरिटी इक्वल टू, ये होता है number of moles of solute, number of moles of solute, यानी कि सॉल्यूट को किसमें मेजर करेंगे, मोल्स में, ठीक है, divided by total volume of solution, और वो भी किसमें होना चाहिए, लीटर में, ठीक है। यही तो हो गया है मोलरिटी, यही तो है number of moles of solute divided by total volume of solution. तो इसको हम लोग और आगे बढ़ाएँ तो इसको एन से दिखाएँ और इसको वी से दिखा दे, और ये वी किसमें होना चाहिए भैया, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन किसमें होना चाहिए, लीटर में होना चाहिए। इस फॉर्मूले को थोड़ा और आगे हम लोग बढ़ाएँ तो ये कितना होता है, वेट अपॉन मॉलिक्यूलर मास होता है, बताओ वेट अपॉन मॉलिक्यूलर मास, तो स्मॉल डब्लू और capital W divided by V. बताओ मोल इक्वल टू क्या होता है, ये ये जो मोल है यही ना होता है वेट अपॉन मॉलिक्यूलर मास, यही ना होता है भाई, weight equal to molecular mass. तो कैपिटल डब्ल्यू से हम लोगों ने मॉलिक्यूलर मास को दिखा दिया, ठीक है, स्मॉल डब्ल्यू से वेट को दिखा दिया, और नीचे वॉल्यूम है। लेकिन मान लो कि वॉल्यूम यदि मिली लीटर में हो जाए, ठीक है, मिली लीटर में हो जाए, तो भैया हम लोग क्या करते हैं, इसको थाउजेंड से मल्टीप्लाई करते हैं। तो फाइनल मैं फॉर्मूला लिख देता हूँ, molarity equal to weight upon molecular mass divided by one thousand divided by volume. अब यहाँ पे ये वॉल्यूम किस में हो गया, मिली लीटर में हो गया, ठीक है। ये फॉर्मूला ध्यान रखना। अच्छा, अभी बहुत सारे बच्चों को क्या है ना कि ये सब फॉर्मूला वगैरह बहुत समझ में आएगा नहीं। अरे भाई अभी तो चैप्टर की शुरुआत है, अभी इसमें तो छोटी-छोटी बातें सिखाई जा रही हैं, अभी तो असली चीज़ हम लोग पहुँच ही नहीं रहे हैं, ठीक है। तो अभी थोड़ा सा बस क्या करो, पेशेंस बनाए रखो। एक बार इन सारी चीज़ों को हम लोग समझ लेते हैं कि कौन-कौन क्या-क्या है यहाँ पे। ये मोलरिटी है, ठीक, ये वेट ऑफ सॉल्यूट है, ठीक, ये सॉल्यूट का मॉलिक्यूलर मास है, ये वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन है, और वो भी किसमें, मिलीलीटर में। यदि लीटर में होता तो ये थाउजेंड यहाँ नहीं होगा, ठीक है, बस यही बात है। आगे बात समझ में। तो ये मोलरिटी का फॉर्मूला ध्यान रखेंगे। अच्छा, मोलरिटी अभी हम लोगों ने देखा कि क्या होती है, अभी हम लोगों ने देखा कि मोलरिटी इक्वल टू क्या होता है, number of moles of solute divided by volume of solution in litre. तो इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, यूनिट भी ध्यान रखेंगे, मोल पर लीटर, या फिर मोलरिटी की जो यूनिट है वो कैसी हो गई, मोल पर लीटर, ठीक है, ये वाली यूनिट ध्यान रखना। तो ये इसका फॉर्मूला हो गया और ये इसका क्या हो गया, यूनिट हो गया, एसआई यूनिट, ठीक। आगे जो हम लोगों का सातवां यूनिट है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मोलैलिटी, ठीक है, मोलैलिटी, ठीक है। और इसको दिखाते किससे, स्मॉल एम से। देखो इसमें क्या होता है कि जो number of moles of solute, ठीक है, number of moles of solute ये तो वही रह गया, लेकिन divided by mass of solvent. देखो भाई कंफ्यूज मत होना, सॉल्वेंट सॉल्यूशन नहीं, और वो भी किसमें, केजी में। ऐसे समझ जाओ, ये रहा कंटेनर, ठीक है, यहाँ पे कुछ पानी वगैरह कुछ भरा हुआ है, ठीक है, तो उसका जो ये सॉल्वेंट हो गया, तो इसको, इसका जो हम लोग मास मेजर करेंगे वो नीचे आ जाएगा, और इसमें जो भी सॉल्यूट मिलाओगे, सॉल्यूट, ठीक है, सॉल्यूट, वो जो सॉल्यूट मिलाओगे उसको किसमें मेजर करना है, मोल में मेजर करना है। तो स्मॉल एम क्योंकि इसकी यूनिट है, फॉर्मूला आगे बढ़ाएँ हम लोग तो क्या लिखेंगे, number of moles of solute divided by mass of solvent. Mass of solvent को किससे दिखा दें, चलो कैपिटल एम से दिखा देते हैं, ठीक है, कैपिटल एम से। तो अच्छा यूनिट क्या हो जाएगा, ये हो गया मोल, क्योंकि ये है कि इसमें किलोग्राम में होना चाहिए, तो मोल डिवाइडेड बाई किलोग्राम या फिर मोल पर किलोग्राम इसकी एसआई यूनिट, ये एसआई यूनिट हो गई किसकी, मोलरिटी की। फॉर्मूला को थोड़ा और आगे हम लोग बढ़ाएँ तो ये हो गया weight upon molecular mass divided by 1000 divided by ये हम लोगों का मास ऑफ सॉल्वेंट। अब ये किसमें हो गया, ग्राम में हो गया, ठीक है, ध्यान रखना ये फॉर्मूला। इस फॉर्मूले को थोड़ा समझ लिया जाए। ये मोलरिटी है स्मॉल एम, ठीक, ये स्मॉल डब्लू जो दिख रहा है ये क्या है, वेट ऑफ सॉल्यूट। ये जो कैपिटल डब्लू दिख रहा है भैया क्या है ये, molecular mass of sol, molecular mass of solute, ठीक है, ये 1000 समझ में आ रहा है। ये कैपिटल एम क्या दिख रहा है भैया, मास ऑफ सॉल्वेंट, लेकिन अब वो किसमें है, क्योंकि ग्राम में, क्योंकि ऊपर क्या आ गया है, 1000 आ गया है, ठीक है। तो ये कुछ सात तरीके की यूनिट्स को हम लोगों ने देखा है। वीडियो को दो तीन बार रिवाइंड करके देखो और एक आध बार अपने रफ पर भी लिखो, ठीक है, और दो तीन बार लिखो, देखोगे, दो तीन बार अपने रफ पर भी इस चीज़ को लिखोगे तो ये सातों तरीके की यूनिट्स याद हो जाएगी। अब नहीं भी याद हो तो मैं बताऊँ कि कौन कौन सी याद रखना। एक तो याद रखोगे कौन, मोल फ्रैक्शन, ठीक है, ये पक्का याद रखना है। उसके बाद एक और मैं बता दूं, मोलरिटी, इसको जानना है। और उसके बाद एक और मैं बता दूं, मोललिटी, ठीक है। ये तीनों तो जानना ही है, इसके बगैर तो काम नहीं भी चलने वाला, ठीक है। तो इन तीनों को कम से कम तीन तीन बार रफ पे लिख लो, अभी अभी याद हो जाएगा, आसान है, ठीक। चलो इसमें और आगे बढ़ते हैं, या मेरे ख्याल से अब रहने दिया जाए, क्या किया जाए, ठीक है। लगभग चालीस मिनट होने वाले हैं, ठीक है। तो ऐसा करता हूँ कि मैं अभी वीडियो को रोक लेता हूँ, ठीक है, और आगे अब लोग फिर से आगे की क्लास में देखेंगे, और आज के लिए इतना ही रहेगा। तो यहाँ तक वीडियो के को देखने के लिए क्या भैया, थैंक यू। वीडियो क्या करो, देखते रहो, कीप वॉचिंग, बहुत ही मज़ा आने वाला है, ठीक है। क्या करो, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और खुश रहो। देखो यार, मैं एक चीज़ बता दूं, ज़िंदगी क्या है ना, चैलेंजेस से भरी हुई है, कोई इससे बच नहीं सकता, ठीक है। <laughs> यहाँ पे हमारी ज़िंदगी में तकलीफ़ें, समस्याएं, चुनौतियाँ लगी हुई हैं, कोई इससे बच नहीं सकता। तो उन चुनौतियों का, तकलीफ़ों का क्या करो, सामना करो डट के, ठीक है। और मैं तुम लोग को बता दूं, सच में एक दो साल अच्छे से पढ़ लोगे ना तो फिर पढ़ाई बहुत आसान हो जाती है। और हम लोगों का सिलेबस तो मेरे ख्याल से कितना जाएगा, दो तीन महीने जाएंगे, ज़्यादा नहीं जाएगा, ठीक है। दो तीन महीने में ये मैं पूरी किताब ख़त्म कर दूंगा एकदम बढ़िया से। सारे बच्चे हीरो बन जाओगे जो मेरे साथ रिदम में होंगे, जो मेरी कही गई बातों को आ, मान रहे हैं और सुन रहे हैं और प्रैक्टिस भी कर रहे हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए खुश रहो। ये वीडियो क्लास इस चैप्टर का पार्ट सेकेंड है, ठीक है। और चैप्टर हम लोगों का कौन सा चल रहा है, सॉल्यूशन, ठीक है। और इस चैप्टर को थोड़ा अच्छे से पढ़ना है, जैसा कि मैंने बताया ही है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इस चैप्टर में बहुत ढेर सारे न्यूमेरिकल्स आएंगे और बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है, ठीक है। मेरे साथ रिदम में बने रहोगे तो ये चैप्टर भी बहुत आसान है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है इस चैप्टर में। और एक और चीज़ मैं बता दूं, ठीक है, जितनी भी पढ़ाई हम लोग कर रहे हैं, ठीक, नीट जैसा कि मैंने बता ही रखा है, एक और बार मैं सोच रहा हूँ ऐसे ही बोल दूँ, ठीक है। cbse हो गया, नीट हो गया और ए आई ट्रिपल ई हो गया, इसके बाहर तो बिल्कुल नहीं सोचना है, ठीक है। iit में क्या है, थोड़ा सा और क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी पड़ती है, वो भी आ, किसमें, ऑर्गेनिक chemistry में, ठीक है। नहीं तो इसमें से लगभग काम बन जाते हैं, उतने काम तो बन ही जाते हैं कि एक इंसान का काम बन जाए, ठीक है। और आमतौर पर बच्चों को लगेगा कि मैं हवा हवाई चीज़ें बोल रहा हूँ, बेटा ऐसी बात नहीं है, ठीक है। बाज़ार में जितनी भी किताबें फेमस है ना, चालीस से ज़्यादा, फोर्टी प्लस किताब तो मैं ख़ुद अपने समय पे पढ़ा था, ठीक है। और इतनी ज़्यादा मैंने मेहनत क्यों किया था मैं थोड़ा बता दूं।
क्योंकि देखो होता क्या है, आ, मेरा यहाँ देख रहे हो ना, यहाँ पर जाना था, ठीक है, तीन चार पाँच छः साल प्रैक्टिस करके मुझे यहाँ पे जाना था, क्योंकि यहाँ पर जो टीचर होते हैं वो ऑलमोस्ट उनकी जो सैलरी होती है वो इतनी होती है पर ईयर, ठीक है, ठीक है, देख रहे हो, है ना, इतनी सैलरी उनकी पर ईयर होती है। तो मैंने सोचा था कि हालांकि मैंने अपनी पढ़ाई नीट या एमबीबीएस जो भी कहें उसको छोड़ दिया था, तो इसका ये मतलब नहीं था कि भैया हम ज़िंदगी में अब कुछ नहीं है, ठीक है, कुछ ना कुछ तो किया ही जाएगा। तो इसलिए इसके लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत मैंने किया था, और तब तक बीच में ये चीज़ आ गई, ठीक है, ये चीज़ आ गई, तो अब मैं इसकी तैयारी में लग गया, और यहाँ पर फ़िलहाल तो अभी जाने का जो प्लान है वो रुका हुआ है, ठीक है। तो इसलिए थोड़ी सी मेरी बातों को ध्यान से सुनो। अच्छा, एक और चीज़ मैं बच्चों से जानना चाहूँगा, जितने भी बच्चे इस वीडियो क्लास को देख रहे हैं, ठीक है, एक काम करो, कमेंट करके मुझे ये बता दो कि क्या वाकई में चीज़ें समझ में आ रही हैं कि नहीं, जैसा जैसा मैं बताना चाह रहा हूँ वैसा वैसा समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है, बस मुझे यही बता दो। और देखो, रिवाइज़ करना पड़ेगा, ठीक है, मतलब कोई भी चीज़ को कम से कम दस बार, है ना, दस बार, चार बार, पाँच बार, छः बार, आठ बार, मतलब जितना बार रिवाइज़ कर सकते हो उतनी बार रिवाइज़ करो। ये एग्ज़ाम हॉल में जब अपीयर हो ना, ठीक है, तो वहाँ पे क्वेश्चन नया नहीं लगना चाहिए, ठीक है, नया नहीं लगना चाहिए, वो बिल्कुल ऐसा लगना चाहिए कि हाँ इस तरह के क्वेश्चन को तो मैं लगाया हुआ हूँ, ठीक ना। और इस वीडियो क्लास में, ठीक है, इस वीडियो क्लास में अभी जो कुछ भी मैं बताने वाला हूँ ना, बहुत मज़ा आने वाला है, ठीक है, बहुत मज़ा आएगा। <laughs> सारी चीज़ें एकदम सीख जाओगे, एक ही बार में सीख जाओगे, इतना आसान है। शुरू में क्या था कि जैसे मैंने बताया था, जैसे एक हो गया हम लोगों का मोलैरिटी हो गया, ठीक है, और मोललिटी हो गया, ठीक है, इसको कैपिटल एम से दिखाते हैं और इसको स्मॉल एम से दिखाते हैं, और एक क्या चीज़ थी हम लोगों की, मोल फ्रैक्शन, ठीक है। तो मैंने कहा था कि कम से कम इन तीन चीज़ों को तो जानना, ठीक है, तो जानते रहना फॉर्मूला वगैरह, क्योंकि न्यूमेरिकल्स लगाने में इसकी क्या है आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। देखो बच्चों, मैं कई बार बता चुका हूँ कि पढ़ाई जो होती है, एक होती है सिलेबस की और एक होती है क्या, क्वेश्चन की प्रैक्टिस, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले सिलेबस की पढ़ाई करते हैं, तो ये पढ़ाई क्या चल रही है, सिलेबस की चल रही है, ठीक है। और जैसे ही चैप्टर खत्म हो जाएगा तब इसके क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे और क्वेश्चन को तुम लोग याद भी कर लोगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, और शुरू करने से पहले मैं सोच रहा हूँ तुम लोगों को आज एक गाना सुना देता हूँ, ठीक है। <clears throat> वैसे अच्छा लगेगा बुरा लगेगा वो बात की बात है, पर जैसा भी है ऐसे ही दिमाग में आ गया तो सुना के फिर आगे क्लास की शुरुआत करते हैं, ठीक है। <clears throat> कच्ची डोरियों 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 से मैनू तू बांध ले, पक्की यारियों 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 में होंदे ना फासले। ए नाराज़गी कागज़ी सारी तेरी, मेरे सोहणिया सुन ले मेरी, दिल दियां गल्लां हाय करांगे नाल नाल बह के, अख नाल अख नूं मिला के, दिल दियां गल्लां हाय करांगे रोज़ रोज़ बह के, सच्चियां मुहब्बतां निभा के। सताए मैनू क्यों, दिखाए मैनू क्यों, ऐवें झूठी मूठी रुस के रुसा के, दिल दियां गल्लां हाय करांगे नाल नाल बह के, सच्चियां मुहब्बतां निभा के। अब चलो ठीक है, ज़्यादा खुश नहीं होना, ठीक है। अब चलो आगे की क्लास को हम लोग शुरू करते हैं, ठीक है। बहुत मज़ा आएगा, ठीक है, बहुत मज़ा। और मैं दिखा दूँ कि हम लोगों ने ये पढ़ लिया था, क्या पढ़ लिया था भाई, टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने जो सॉल्यूशन बना था उसको जो मेज़रमेंट करने की कुल सेवन यूनिट्स को भी पढ़ लिया था, ठीक। आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं ये हेनरी लॉ हो गया और ये राउल्ट्स लॉ हो गया, ठीक है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस पूरे चैप्टर का समझ जाओ कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है, तीसरा वाला, ठीक है, तीसरा पॉइंट। तो आज हम लोग यही पॉइंट पढ़ने वाले हैं, ठीक। उसके बाद ये आइडियल नॉन आइडियल सॉल्यूशन हो गया और ये डेविएशन हो गया, राउल्ट्स लॉ का किस तरीके से डेविएशन होता है उसको देखेंगे। फिर कोलिगेटिव प्रॉपर्टी के बारे में देखेंगे, एबनॉर्मल कोलिगेटिव प्रॉपर्टी भी देखेंगे। तो आज हम लोग देखने वाले हैं क्या, हेनरी लॉ और राउल्ट्स लॉ को बहुत अच्छे से समझेंगे इसके बारे में, ठीक। तो चलिए भैया आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला पॉइंट हम लोगों का आता है सॉल्यूबिलिटी, ठीक है। बहुत ही आसान है। देखो ये जो मिठाई बनती है ना, ठीक है, हलवाई की दुकान पे देखी होगी, ये इतनी बड़ी सी कढ़ाई होती है, ठीक है। ये सॉल्युबिलिटी को समझाने के लिए मैं ये चीज़ का एग्जांपल ले रहा हूँ। ये कढ़ाई होती है, ठीक, इस कढ़ाई में वो करता क्या है, पानी मिलाता है, ठीक, और साथ में क्या मिलाता है भैया, चीनी, पानी और चीनी, और इसको क्या करता है, नीचे से हीट करते जाता है। तो तुम देखोगे कि इसको जितना ज़्यादा हीट करता है और साथ में इसमें चीनी की अमाउंट को बढ़ाता जाता है, है ना।
हीट भी करते जाता है इसमें नीचे से, ठीक है, और इसमें चीनी का जो अमाउंट है बढ़ाते भी जाता है, 10 किलो, 20 किलो, 30 किलो, 40 किलो, है ना, 50 किलोग्राम, 60, मतलब इसमें अमाउंट क्या करता है, बढ़ाता जाता है। तो हम लोग क्या समझ रहे हैं यहाँ पर, मैं क्या चीज़ समझाना चाह रहा हूँ कि यहाँ पर जितना ज़्यादा यहाँ से टेम्परेचर बढ़ाया जाएगा या हीट बढ़ाई जाएगी तो इसमें जो चीनी है वो ज़्यादा से ज़्यादा क्या है, डिज़ोल्व हो सकती है। आ रही बात समझ में? तो अब देखो जो सॉल्युबिलिटी की डेफिनेशन मैं बोलने वाला हूँ, बहुत ही आसान है और एक ही बार में समझ में आ जाएगा। मैक्सिमम, ठीक है, मैक्सिमम अमाउंट ऑफ सॉल्यूट, ठीक है, क्या है, मैक्सिमम अमाउंट ऑफ सॉल्यूट, यानी कि एट फिक्स टेम्परेचर। देखो सबसे ज़रूरी चीज़ एट फिक्स टेम्परेचर, ठीक है, <laughs> किसी फिक्स टेम्परेचर पर, अभी गाने में तो नहीं ना खोए हो, बाहर निकल के आओ, ठीक है, गाने में नहीं खोना है, अब सॉल्युबिलिटी को पकड़ना है, समझना है इसको। देखो तो किसी फिक्स टेम्परेचर पर जितनी भी है ना, जितनी भी इसमें चीनी डिसॉल्व हुई मैक्सिमम, मैक्सिमम वाली, ठीक है, वही क्या है, सॉल्युबिलिटी है। बताओ तो इसको हम लोग ऐसे कैसे समझेंगे, the amount, the maximum amount of solute can be dissolved in any specific solvent at fixed temperature is called solubility. आ गई होगी मेरे ख्याल से बात समझ में, ठीक है, बोलो, ठीक है। देखो अब यहाँ पे हम लोग देखें कि जो सॉल्युबिलिटी होती है, ठीक है, किसी सॉलिड को जब लिक्विड में डिसॉल्व किया जाता है तो वो किन चीज़ों पर डिपेंड करती है। तो भैया देखो कि वो चार चीज़ों पर डिपेंड करती है, ठीक है। सबसे पहली, और ये चारों इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। कोई भी सॉलिड को जब लिक्विड में डिसॉल्व किया जाएगा, जैसे अभी मैंने दिखाया था यहाँ पे, मैंने क्या दिखाया था बताओ, जो चीनी है हम लोगों का कैसा होता है, चीनी शुगर कैसा होता है, अरे भाई सॉलिड होता है ना। और यहाँ पे जो चाशनी बनाई जा रही है, जो सिरका रसगुल्ले का, ठीक है, रसगुल्ले का चाशनी सिरका जो बनाया जा रहा है, ये किसमें डिसॉल्व होता है, वाटर में, बताओ। और वाटर कैसा होता है, लिक्विड होता है, ठीक है। तो किसी भी सॉलिड को जब लिक्विड में डिसॉल्व किया जा रहा है तो वो किन फैक्टर पे डिपेंड करता है, वो इन चारों फैक्टर पे डिपेंड करता है। यही चीज़ मैं समझाने वाला हूँ, ठीक। तो जो सबसे पहली पॉइंट आती है, आती है लाइक डिसॉल्व लाइक, इस चीज़ को समझते हैं। देखो होता क्या है, पोलर जो होता है वो पोलर में डिजॉल्व होता है। अब जैसे जानते होंगे कि जो शराबियों की संगति होती है वो आसानी से शराबियों की संगति बना लेता है भाई, ठीक है, ठीक है। चोर चोर मौसेरे भाई, यानी चोर जो होता है वो चोर की संगति आसानी से बना लेता है, यानी चोर चोर के साथ आसानी से घुल मिल जाएगा, है ना। क्लास में देखोगे जो पढ़ने वाले बच्चे होते हैं वो पढ़ने वाले ग्रुप सर्किल बना के रखते हैं, और जो ऐसे मज़ा मस्ती मारने वाले होते हैं वो ऐसे बेवकूफ़ों की ग्रुप सर्किल बना के रखते हैं, ठीक है। तो जो पोलर मॉलिक्यूल होगा, ठीक है, वो पोलर में डिजॉल्व होगा, और साथ में क्या है, जो नॉन पोलर होगा, ठीक है, वो नॉन पोलर में डिजॉल्व होगा। इसी को कहा जा रहा है ना लाइक डिजॉल्व लाइक, यानी जो जैसा होगा वो उसके साथ क्या है, डिजॉल्व कर जाएगा। देखो पोलर और नॉन पोलर को थोड़ा हम लोग समझ लें, जैसे कि मैं एग्जांपल एच सी एल का ले लूँ, ठीक। तो यहाँ पे कोवेलेंट बॉन्ड बना है, यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन है इसमें, बताओ एक कोवेलेंट बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं यहाँ पे, ठीक है। लेकिन इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है तो ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच सकता है, तो इसलिए इस पर पार्शियल नेगेटिव चार्ज और इस, इस पर क्या आ गए, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। तो देखो चार्ज का सेपरेशन हो गया ना, यानी कि इसमें दो पोल बन गया ना, एक साइड पॉजिटिव एक साइड नेगेटिव, तो इसीलिए ये क्या हो गया, पोलर हो गया, ठीक है, पोल। जैसे सी एल टू का एग्जाम्पल हम लोग ले लें तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है, ठीक, लेकिन अब दिक्कत क्या है कि जितने क्लोर, अ, ब-, अट्रैक्शन से ये वाला क्लोरीन खींच रहा है इलेक्ट्रॉन को, उसी तरीके से ये खींच रहा है, इसलिए ये दोनों ही नहीं खींच पा रहे हैं, इसलिए दोनों का चार्ज कैसा है, ज़ीरो, यानी यहाँ पर कोई चार्ज का सेपरेशन या फिर पोलराइजेशन नहीं हुआ, इसलिए ये क्या हो गया, नॉन पोलर हो गया, ठीक है। आगे की बात समझ में, तो वही चीज़ है। अब मुझे बताओ कि क्या एच सी एल क्लोरीन में डिसॉल्व होगा? नहीं होगा। क्यों? क्योंकि एच सी एल क्या है, पोलर है, और क्लोरीन क्या है, नॉन पोलर है, ठीक है। लेकिन उसी तरह से हम लोग बात करें एच टू ओ की, ठीक है। एच टू ओ कैसा होता है, ये होता है पोलर, ठीक है। तो अब मुझे बताओ कि एच सी एल को एच टू ओ में डिसॉल्व करेंगे तो हो जाएगा आसानी से, आसान है, समझ में आ गया, क्योंकि पोलर पोलर के साथ डिसॉल्व हो गया। उसी तरह से हीलियम की बात करें, ये कैसा है, नॉन पोलर, तो क्लोरीन और हीलियम क्या होंगे, डिसॉल्व हो जाएंगे। आगे बात समझ में, बताओ। अब जैसे मैं सी सी एल फोर ले लूँ, ये क्या है, नॉन पोलर है, ठीक है। तो क्लोरीन क्या होगा, क्लोरीन इस सी सी एल फोर में आसानी से डिसॉल्व हो जाएगा, ठीक है। मैं किसी दिन अच्छे से जब मैं ऑर्गेनिक chemistry पढ़ाऊंगा तब मैं और अच्छे से बताऊंगा कि किसी मॉलिक्यूल को देखकर हम लोग कैसे बता सकते हैं कि वो पोलर है कि नहीं है, ठीक। अभी जो हम लोगों को यहाँ पे चीज़ जाननी है कि पोलर मॉलिक्यूल पोलर के साथ डिसॉल्व होगा, नॉन पोलर नॉन पोलर के साथ डिसॉल्व होगा, ठीक, आसान है। दूसरा पॉइंट आता है बच्चों लोग, nature of solute and solvent, ठीक है। अब देखो मान लो ये सॉल्यूट इतना बड़ा बड़ा है, ठीक है, इसकी साइज इतनी बड़ी बड़ी है, बताओ, ठीक है। तो बीच बीच में खाली जगह मिल गई ना, बताओ, ये हम लोगों का मान लो क्या है, सॉल्यूट, बीच बीच में खाली जगह मिल गई, लेकिन अब सॉल्वेंट तुम्हारा इतना बड़ा हो जाए, बताओ, तो भैया क्या ये दोनों एक दूसरे में डिसॉल्व हो पाएँगे? नहीं हो पाएँगे। लेकिन यदि पार्टिकल छोटे-छोटे होंगे तो आराम से यहाँ आ जाएँगे, बताओ, समझ आ रही है बात की नहीं? तो इसी को कहा जाता है कि nature of solute and solvent. Solute और सॉल्वेंट का नेचर कैसा है तभी पता चलेगा कि वो उसके साथ डिसॉल्व होगा कि नहीं होगा। आ रही बात समझ में? तीसरी चीज़ भैया, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर। अभी हम लोगों ने देखा था कि कढ़ाई में, ठीक है, या कंटेनर में यहाँ तक वाटर भरा है और ऊपर से इसमें शुगर डिसॉल्व किया जा रहा है। तो बताओ कि क्या हुआ था, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ा रहे थे तो भैया इसमें और ज़्यादा चीनी मिलाई जा सकती थी, बताओ, यानी और ज़्यादा शुगर इसमें क्या है, डिसॉल्व हो रही थी। तो हम लोग क्या समझेंगे कि टेम्परेचर बढ़ाओगे तो सॉल्युबिलिटी क्या है, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी। बोलो, आसान है? आसान है, ठीक। ये जो फोर्थ पॉइंट बच्चों लोग आता है, इफेक्ट ऑफ प्रेशर। देखो भाई, जब ये कोई सॉलिड किसी लिक्विड में डिसॉल्व हो रहा होता है ना, तो वहाँ पर ऐसा नहीं कि कोई प्रेशर का बहुत कोई वैसा रोल होता है, ठीक है, प्रेशर की कोई वैसी भूमिका होती नहीं है, ऐसा नहीं है, ठीक है, ऐसा नहीं होता है कि जब हम लोगों का ये शुगर इस वाटर में डिसॉल्व करी जा रही है तो इस पर प्रेशर का कोई बहुत इफेक्ट आने वाला है, ठीक है, नहीं आता है। कब? जब कोई सॉलिड किसी लिक्विड में डिसॉल्व होता है तब, यानी प्रेशर इज इक्वल टू क्या, नो रोल। आ गई बात समझ में? बोलो, समझ में आ गई होगी मेरे ख्याल से, आ जानी चाहिए। अच्छा, एक चीज़ मैं इसमें बता दूं, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर में थोड़ा सा देखो, यहाँ पे हम लोगों का लिक्विड है, ठीक है, है ना, लिक्विड, इसमें कोई सॉलिड चीज़ मिलाई जा रही है। अच्छा, एक चीज़ समझना, जब ये डिज़ोल्व हो रहा था और यहाँ से बहुत बार ऐसा होता है कि हीट निकलने लगे, यानी यहाँ से क्या निकल रही है, हीट, यानी किसी सॉलिड को किसी लिक्विड में मिलाए, चूना होता है ना भाई, चूना, चूना को पानी में जब मिलाते हो तो हीट निकलने लगती है, बताओ। तो जहाँ से हीट का एवोल्यूशन होता है इसको हम लोग क्या, कौन सी प्रोसेस बोलते हैं, एक्सोथर्मिक, है कि नहीं, एक्सोथर्मिक प्रोसेस बोलते हैं। और यहाँ पर डेल्टा एच कैसा होता है, नेगेटिव। ये सब मैं थर्मोडायनेमिक्स में बताऊंगा ये सब क्या है, फिलहाल ये समझ जाओ कि जहाँ से जिस प्रोसेस में हीट निकलती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, एक्सोथर्मिक प्रोसेस बोलते हैं, और डेल्टा एच कैसा होता है, नेगेटिव। तो मान लो कि कोई सॉलिड जब लिक्विड में डिसॉल्व हो रहा है और वहाँ से खुद हीट निकल रही है, तो उस कंडीशन पे यदि टेम्परेचर बढ़ाओगे तो सॉल्युबिलिटी क्या है, डिक्रीज करेगी।
लॉजिक समझना, क्योंकि भैया जब ये खुद इसमें डिजॉल्व हो रहा है तो ये खुद हीट निकाल रहा है, और जब टेम्परेचर बढ़ा ही दोगे तो इसकी सॉल्युबिलिटी क्या है, डिक्रीज करने लगेगी, कम हो जाएगी, है ना। उसी तरीके से एंडोथर्मिक समझे। एंडोथर्मिक क्या होता है कि किसी भी प्रोसेस को होने में हीट चाहिए होती है, ठीक है, हीट चाहिए होती है। जैसे अभी हम लोगों ने देखा था हलवाई कढ़ाई में गर्म कर रहा था, तो वहाँ पे जो डेल्टा एच होता है वो कैसा हो जाता है, पॉजिटिव। तो किसी चीज़ को डिसॉल्व होने के लिए हीट चाहिए, है ना, वो एंडोथर्मिक प्रोसेस हो गई। तो वहाँ पर टेम्परेचर बढ़ाते जाओगे तो सॉल्युबिलिटी भी क्या है, बढ़ती जाएगी। मेरे ख्याल से ये बातें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। तो चलिए इसमें और आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं क्या है। <coughs> सॉरी, अब देखो जो हम लोगों की असली चीज़ आ गई। कोई गैस किसी लिक्विड में जब डिसॉल्व होती है, ठीक है, तो उसके लिए हेनरी साहब आ गए सबसे पहले और उन्होंने एक नियम दे दिया जिसको क्या बोला गया, हेनरी लॉ बोला गया। जैसे तुम नियम देते तो तुम्हारे नाम का नियम बन जाता, तुम्हारे नाम का लॉ बन जाता, ठीक है। उसी तरह से हेनरी साहब ने दिया तो हेनरी साहब के नाम का क्या है, लॉ बन गया। अब देखो मैं कैसे समझाता हूँ। देखो ये हम लोगों का पूरा लिक्विड है, ठीक, ये रहा लिक्विड, बताओ, और क्या डिजॉल्व होना है इसमें, गैस। तो इधर मान लो ये गैस के पार्टिकल इस तरीके से क्या है, घूम रहे हैं, ठीक है। अब मुझे बताओ कि इस गैस पर जितना प्रेशर लगेगा उतनी स्पीड से ये गैस के पार्टिकल क्या करेंगे, इस पानी में आके डिसॉल्व हो जाएँगे। बोलो, है कि नहीं, आसान है, समझ में आ रहा होगा? अरे बताओ भाई, ये पॉइंट समझ में आ रहा है कि नहीं? जब ये पार्टिकल गैस के पार्टिकल थे, इस पर जितना प्रेशर लगेगा, ज़्यादा प्रेशर लगेगा तो ये सारे पार्टिकल क्या होंगे, दौड़ते दौड़ते आएँगे भैया इसमें पानी में या लिक्विड में डिसॉल्व होने के लिए। बोलो होगा कि नहीं होगा ऐसा, बताओ। तो यहाँ से हम लोग क्या समझ में आ रहा है कि pressure directly proportional mole fraction of gas dissolve in the liquid. बताओ क्या ये बात समझ में आई है? यही बात जो मैं बोला हूं ना, यही हेनरी लॉ है। फिर से समझते हैं, pressure applied on the gaseous particle is directly proportional mole fraction of gas dissolve in the liquid. आगे बात समझ में कि नहीं, ये, ये फॉर्मूला समझ में आया? तो क्या है, Pressure directly proportional mole fraction of gas. इसको हटाते हैं हम लोग तो क्या लाते हैं, पता ही होगा सभी बच्चों को, एक तरीके का कांस्टेंट आता है, ठीक है, के आ गया एक तरीके का कांस्टेंट। क्योंकि ये फॉर्मूला जो बन रहा है हेनरी लॉ के बेस पे बन रहा है, तो यहाँ पे एच लगा दिया गया, यानी के एच माने क्या हो गया, के एच क्या हो गया बताओ, हेनरी लॉ कांस्टेंट, ठीक है, के एच क्या हो गया भैया, हेनरी लॉ कांस्टेंट। और ये जो फॉर्मूला बना है ना, P equal to K H multiplied by mole fraction of gas, ये रहा हम लोगों का इम्पोर्टेंट फॉर्मूला, याद कर लो अभी का अभी, छोटा ही फॉर्मूला है, ठीक है, ये कोई बहुत वैसा तोप नहीं है, छोटी सी बात है, याद कर लो अभी का अभी, ठीक। बताओ, अच्छा एक और चीज़ बताओ, ये प्रेशर और ये mole fraction of gas directly proportional है ना, तो ग्राफ हम लोग बनाए तो कैसा बनाएंगे, मान लो इधर मोल फ्रैक्शन ऑफ गैस और इधर प्रेशर, ग्राफ कैसा बनेगा, ऐसा कुछ बनेगा क्या, ओम्स लॉ होता है ना, V directly proportional I, यानी कि जितना ज़्यादा वोल्टेज पोटेंशियल होगा उतना ही ज़्यादा क्या है, करंट फ्लो करेगी। तो V और I में हम लोग ग्राफ कैसा बनाते हैं, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का ऐसा ही बनता है ना भाई। तो यहाँ पे भी हम लोग देखें कि यहाँ पर प्रेशर और गैस का जो ग्राफ बन रहा है वो भी कैसा बन रहा है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। आगे बात समझ में। अब देखो तुम लोग की किताब में कैसे दिया है, यहाँ पर बच्चे देख के डर जाएंगे कि भाई ये क्या दे दिया है, सोचेंगे अरे बाप रे बाप ये कैसी चीज़ दे दी। अरे भाई कुछ नहीं है, सस्ती सी चीज़ है। देखो यहाँ पे दिखा रहा है कि जैसे ये लिक्विड में ये जो छोटे छोटे पार्टिकल है ये सब गैस के पार्टिकल है, ठीक है। तो इसमें दिखा रहा है कि जब ऊपर से एक वेट यहाँ पे रखा गया है, यानी कि कम प्रेशर लगा है, तो इसमें देखो कम बूंदी बूंदी बिंदु बिंदु ये सब डॉट डॉट दिख रहा है। लेकिन जब ज़्यादा वेट रख दिया यानी ज़्यादा प्रेशर क्रिएट कर दिया, तो हम लोग देखें इसमें ज़्यादा अमाउंट के गैस के पार्टिकल क्या है, डिजॉल्व हो गए हैं। और यहाँ पे देखो ये mole fraction of H C L जो कि गैस है और उस एच सी एल पर लगने वाला पार्शियल प्रेशर, तो इसका ग्राफ कैसा बन गया, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। बताओ आसान है, आसान है कि नहीं? आसान ही होगा भाई, ठीक ना, आसान बिल्कुल। तो ये दोनों बातें समझ में आ गई होंगी। अब देखो जो एक सबसे ज़रूरी चीज़ मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ, हम लोगों ने ये फॉर्मूला तो देख लिया कि P equal to K H और ये मोल फ्रैक्शन ऑफ गैस, ठीक है। अच्छा यहाँ पे हम लोग सिर्फ मोल फ्रैक्शन ऑफ गैस को निकालें तो क्या हो जाएगा, ये इधर आ जाएगा, P अपॉन क्या हो जाएगा, के एच हो जाएगा। बताओ। अच्छा अब एक चीज़ मुझे बताओ, मोल फ्रैक्शन ऑफ गैस में और हेनरी लॉ कांस्टेंट में कैसा रिलेशन दिख रहा है, इन्वर्सली रिलेशन दिख रहा है ना, यानी कि मोल फ्रैक्शन ऑफ गैस हो गया वन अपॉन क्या हो गया, के एच हो गया, यानी हेनरी लॉ कांस्टेंट हो गया, ठीक है। इन्वर्सली रिलेशन माने क्या है कि भैया यदि ये वाली चीज़ बढ़ेगी, ठीक है, तो इधर मोल फ्रैक्शन ऑफ गैस कैसा होगा, डिक्रीज करेगा। क्या ये बात समझ में आ रही है? बोलो, आ रही समझ में? तो अब मुझे बताओ कि यहाँ पर ये जो गैस के पार्टिकल थे, ठीक है, ऊपर से हम लोगों ने इस पे लगाया प्रेशर, तो भैया ये भागे भागे कहाँ आए, लिक्विड में डिसॉल्व होने लगे। बताओ, लिक्विड में डिसॉल्व होने लगे। लेकिन मान लो उसी समय पर हम लोग नीचे से इस लिक्विड को हीट करें, गर्म करें, टेम्परेचर प्रोवाइड करें, तो क्या होगा? अब भैया क्योंकि ये सब क्या पा जाएँगे, काइनेटिक एनर्जी, तो ये सब जो लिक्विड में डिसॉल्व हो रहे थे, डिसॉल्व होने के बजाय क्या करेंगे, ये सब भागने लगेंगे। तो हम लोग समझ क्या रहे हैं यहाँ पे कि यदि टेम्परेचर बढ़ाओगे तो मोल फ्रैक्शन ऑफ जो गैस है डिसॉल्व होने वाली वो क्या है, डिक्रीज करती जाएगी। और यहाँ पर देखो कि जब mole fraction of gas decrease करती है तो हेनरी लॉ कांस्टेंट कैसा है, बढ़ते जाता है। तो बस हेनरी लॉ कांस्टेंट क्या होगा, बढ़ते जाएगा, इंक्रीज करेगा। तो मैं समझाना क्या चाह रहा हूँ कि जब टेम्परेचर बढ़ाया जाएगा तो मोल फ्रैक्शन ऑफ गैस कम डिसॉल्व होगी और हेनरी लॉ कांस्टेंट कैसा है, बढ़ता जाएगा, ठीक है। ये वाली चीज़ को याद रखना। फिर से देख लो, टेम्परेचर बढ़ाते जाओगे, ठीक है, तो जो मोल फ्रैक्शन ऑफ गैस क्या है वो डिक्रीज करता जाएगा और साथ में क्या है, हेनरी लॉ कांस्टेंट क्या है वो बढ़ता जाएगा, इंक्रीज करता जाएगा, ठीक। यही चीज़ हम लोगों को समझना था, ठीक है। अब देखो कुछ और चीज़ किताब में एक डेटा ऐसे दिया गया है, ये याद नहीं रखना है, ठीक है, याद नहीं रखना इसको। ये क्या है कि अलग-अलग गैस के लिए हेनरी लॉ कांस्टेंट क्या है, अलग-अलग होता है, ठीक। जैसे यहाँ हीलियम के लिए देखो इतना दिया है, ठीक है, एच टू के लिए, हाइड्रोजन के लिए इतना दिया है। इस टेम्परेचर पर यह बात करी जा रही है क्योंकि अभी हम लोगों ने देखा कि टेम्परेचर बढ़ाएँगे तो के एच की वैल्यू क्या है, बढ़ती जाएगी, यानी हेनरी लॉ कांस्टेंट कैसा है, बढ़ता जाएगा। तो इसीलिए कार्बन डाइऑक्साइड इतने टेम्परेचर पे इतना है, बताओ कार्बन डाइऑक्साइड के लिए इस टेम्परेचर पर जो के एच की वैल्यू है वो इतनी है, अभी टेम्परेचर बढ़ा देगा तो ये के एच की वैल्यू क्या है, बढ़ जाएगी, बताओ, है ना। तो ये टेबल बस देख लो, याद नहीं रखना इसको, ठीक है, बस जान जाओ कि ऐसा होता है। तो भैया ये हम लोगों ने देख लिया। अब हम लोग आते हैं एप्लीकेशन ऑफ हेनरी लॉ। ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, ये इम्पोर्टेंट है और बहुत आसान भी है, बहुत मज़ा भी आएगा इसमें, बहुत मज़ा आएगा इसमें, ठीक है, बस सुनो। तो तीन एप्लीकेशन है। पहला, कार्बन डाइऑक्साइड को कोल्ड ड्रिंक, अ, में डिसॉल्व किया जाता है under high pressure, scuba diver और low pressure at high altitude. अब तीनों को मैं समझाता हूँ इसमें। देखो ये कोल्ड ड्रिंक की बोतल है, ठीक है। जब ये कैप हम लोग खोलते हैं, जब तुम लोग खोलते होगे इस कैप को तो देखते होगे इसमें से कोई गैस निकलती है, बड़े-बड़े बबल्स फॉर्मेशन, यहाँ पे बड़े-बड़े क्या है बबल्स बनते हैं ना, इसमें बड़े बड़े बुलबुले बनते हैं और यहाँ से कोई गैस निकलती है। वो गैस होती कौन सी है भैया? सी ओ टू गैस, ठीक है, सी ओ टू गैस होती है। देखो इसके जो बड़े बड़े बबल्स यहाँ बनते हैं ना, इसको हम लोग क्या कहते हैं? ब्रिस्क एफरवेसेंस, ठीक है, एफरवेसेंस। हो सकता है इसका थोड़ा स्पेलिंग गलत जा रही हो, ठीक है, एफरवेसेंस, ठीक है, ब्रिस्क एफरवेसेंस। इसका मतलब क्या होता है कि ये बड़े बड़े बबल्स का फॉर्मेशन, ठीक है। तो ये जो ब्रिस्क एफरवेसेंस होता है, इसी से हम लोग जानते हैं कि यहाँ से गैस निकल रही है, यहाँ से जो गैस निकल रही है वो कौन सी गैस है? कार्बन डाइऑक्साइड है। अब देखो होता क्या है कि ये, ये जो कैप बंद किया गया है ना, ये जो ढक्कन लगाया गया है इस बॉटल पर, ठीक है, जब इसमें कार्बन डाइऑक्साइड को भरा गया था ना, तो ऊपर से इसमें बंद करते समय हाई प्रेशर था। प्रेशर क्या था, कैसा था? ज़्यादा, हाई प्रेशर। प्रेशर ज़्यादा इसलिए था बच्चों लोग क्योंकि ये जो गैस है ना, प्रेशर ज़्यादा होगा तो बताओ कहाँ होगी, ये खाली जगह में नहीं होगी, वो इस लिक्विड में क्या है, डिसॉल्व हो जाएगी। बताओ आ रही बात समझ में? बोलो आ गई होगी मेरे ख्याल से। तो इसीलिए जैसे ही कैप खोलते हो तो प्रेशर कम हो जाता है, लो हो जाता है। प्रेशर कैसा हो जाता है? लो। तो इसीलिए यहाँ से ऐसे करके कुकर की सीटी जैसी आवाज़ करके यहाँ से गैस बाहर निकलती है। बताओ, तो हम लोग देख रहे हैं कि ये एप्लीकेशन ऑफ हेनरी लॉ ही तो है कि ज़्यादा प्रेशर लगाओगे तो गैस क्या है कि इस कोल्ड ड्रिंक में डिसॉल्व रहेगी, लो प्रेशर करोगे तो यहाँ से गैस भाग जाएगी। आसान है, ठीक। उसके बाद ये देखो दूसरा, देखो बच्चों एक होता है स्क्यूबा डाइवर। तुम लोग डिस्कवरी चैनल में देखते होगे, ये इसको क्या कहते हैं, गोताखोर, ठीक है। अरे भाई डिस्कवरी चैनल में देखते हो ना, वो समुद्र के नीचे ऐसा कोई आदमी रहता है जो जाता है अपना रिसर्च करने के लिए, मछली मगरमच्छ ऐसा पता नहीं क्या उसमें सोना चांदी ढूंढ ढूँढने के लिए। टाइटैनिक मूवी जो बच्चे देखे होंगे तो जानते होंगे, ठीक है। हाँ वो चीज़ अलग की है कि टाइटैनिक में कुछ मज़ेदार सीन भी है तो वहाँ पे भी बच्चे ज़्यादा ध्यान देते होंगे। अब तो <laughs> ये सारी चीज़ें तो देखेंगे नहीं, ठीक है। तो खैर चलिए देखिए इधर बात समझिए। तो मैं समझाना क्या चाह रहा हूँ कि इसके ऊपर ये जो टैंक देख रहे हो ना, ये टैंक, ये टैंक क्या होता है, ये ऑक्सीजन सिलेंडर होता है। वैसे अभी ऑक्सीजन सिलेंडर की काफ़ी मारामारी चल रही है कोरोना के टाइम पे हॉस्पिटल में। तो अब जैसे प्यारे बच्चों बात समझो कि जब ये ऑक्सीजन सिलेंडर लेके समुद्र के नीचे चला जाता है, ठीक है, समुद्र के नीचे, तो समुद्र देखो मैं ऐसे समझा दूं, मान लो ये सी सरफेस है, ठीक है। अब गोताखोर हम लोगों का नीचे आ गया यहाँ पे, ठीक है, नीचे यही वाली चीज़ यहाँ नीचे आ गया। तो नीचे क्या होता है भैया, प्रेशर ज़्यादा होता है, बात समझना, प्रेशर कैसा होता है? ज़्यादा। अच्छा, ऊपर मान लो ऐसे पहाड़ होता, ठीक है, पहाड़, माउंटेन, तो माउंटेन पे कैसा होता है? प्रेशर लो होता है, ठीक है, लो प्रेशर। माउंटेन पर प्रेशर कम होता है, लेकिन जब समुद्र के नीचे जाओगे ना तो प्रेशर बढ़ता है। तो बताओ, जब ये नीचे चला आया तो प्रेशर ज़्यादा है, तो अब होगा क्या कि इसमें से ऑक्सीजन की गैस निकल कर इसके बॉडी में ज़्यादा डिजॉल्व हो जाती है, ठीक है, ज़्यादा। जब ज़्यादा गैस डिजॉल्व हो जाएगी और फिर अब क्योंकि ये आदमी है, ये मछली वगैरह कुछ मगरमच्छ तो है नहीं कि जो समुद्र में ही रहेगा, अब ये बाहर निकल के आता है। तो बाहर निकल के जब आता है तो अब इसके ब्लड में जो ऑक्सीजन डिजॉल्व थी ना, अब ये बाहर आना शुरू करती है। तो अभी हम लोगों ने देखा कि जो गैस है जब बाहर निकलेगी तो इसके जो ब्लड वेसल्स होती हैं, मान लो ये पाइप जैसा मैं ब्लड वेसल्स दिखा रहा हूँ, ठीक है, तो इसमें से जब गैस निकलेगी तो वो क्या फॉर्मेशन करेगी? बबल्स, ठीक है, बबल्स का फॉर्मेशन कर लेगी। तो भैया बताओ कि अब इसके ब्लड वेसल में, कैपिलरी में बबल्स का फॉर्मेशन होगा तो इसका जो वेसल्स है वो क्या हो जाएगा? जाम हो जाएगा और ये आदमी क्या करता है? मर जाता है, ठीक है। फिर से एक बार सुनो मैंने क्या बताया। जब ये स्कूबा डाइवर, गोताखोर समुद्र के नीचे जाता है, सरफेस के नीचे, वहाँ पे प्रेशर ज़्यादा है तो ऑक्सीजन की गैस ज़्यादा इसके बॉडी में डिज़ोल्व हो जाती है। लेकिन जब वो बाहर आता है तो जितनी भी ज़्यादा अमाउंट की ऑक्सीजन उसके बॉडी में डिज़ोल्व थी वो सारी की सारी ऑक्सीजन उसके बॉडी से बाहर निकलना शुरू करती हैं। तो उसके जो ब्लड वेसल्स होती है उसमें बबल्स का फॉर्मेशन होता है और उसके जो बबल्स हो जाती हैं जाम हो जाती हैं या फिर फट जाती हैं और वो आदमी मर जाता है, ठीक है। तो इसकी मौत न हो इसीलिए इसके ऑक्सीजन सिलेंडर में क्या है, कुछ परसेंटेज हीलियम मिला लिया जाता है, थोड़ा नाइट्रोजन भी मिला दिया जाता है, ठीक है। अब ये याद मत करने लगना कि कितना कितना परसेंट मिलाया जाता है, इसकी आवश्यकता नहीं है, ठीक है ना। बस ये जानते रहो कि इसके गैस में हीलियम और नाइट्रोजन को मिला दिया जाता है कि ताकि जब वो बाहर आए तो मरे नहीं। क्यों? क्योंकि गैस वगैरह का बबल्स का फॉर्मेशन नहीं हो, ठीक है। आगे बात समझ में। ये देखो तीसरा एप्लीकेशन जो है, ऐसे देखे होगे आमतौर पर जो पहाड़ों पे चढ़ाई करते हैं लोग, तो अभी मैंने बताया था कि एट हायर एल्टीट्यूड, ठीक है, जब सरफेस से ऊपर जाते हैं ना तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एल्टीट्यूड बोलते हैं। लैटिट्यूड नहीं बोल रहा हूँ मैं, एल्टीट्यूड बोल रहा हूँ, ठीक। तो हायर एल्टीट्यूड पे बच्चों लोग क्या होता है कि ऊपर प्रेशर कम होता है, तो ऊपर जो ऑक्सीजन की गैस इन्वायरमेंट में है ना वो इंसानों के नाक से, ठीक है, उनके ब्लड में कम आती है, कम डिजॉल्व होती है। तो जब भैया जब तुम्हारे बॉडी में कम ऑक्सीजन आएगी तो तुम्हें चक्कर आएगा, तुम्हें थकान आएगी, तुम गिर जाओगे, लोट-पोट हो जाओगे। इसीलिए ऊपर जब पहाड़ों पे लोग चढ़ाई करते हैं तो उन्हें बहुत जल्दी थकान होने लगती है, या फिर उन्हें चक्कर आने लगता है, या फिर उनकी नाकों से खून आने लगता है। ऐसा क्यों हो रहा है? Due to presence of low pressure.
आगे मेरे ख्याल से मेरी बात समझ में, ठीक है। चलो अगला पॉइंट देखें, vapour pressure of liquid solution, ठीक है। किसी लिक्विड सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर हम लोग समझने वाले हैं। अब इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, लिक्विड है तभी तो इसका वेपर बनेगा तो वेपर प्रेशर होगा। इस चीज़ को हम लोग इस डायग्राम से समझेंगे। देखो ये पूरा लिक्विड है, ठीक है, ये पूरा क्या है, लिक्विड। अब इसको हम लोगों ने हीट किया, हीट किया तो क्या होगा, इसकी वेपर बनेगी। यहाँ पे देखो वेपर बन गई है, बन गई ये सब वेपर, ठीक है। अब वेपर क्या है, अच्छा इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम लोग, वेपोराइजेशन कहते हैं ना, वेपोराइजेशन, ठीक है। आ रही बात समझ में कि नहीं? लेकिन साथ में क्या होगा, ऊपर जाके ये जो वेपर बनी है ये भी तो हो सकता है कि वो ठंडा भी हो सकती है। देखो ये ठंडा होके नीचे आ रही है, ठीक है, ठंडा होके कूल होके नीचे आ रही है, तो इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, कंडेंसेशन, ठीक है, कंडेंसेशन, ठीक है। जब ये दोनों प्रोसेस हो जाए इक्विलिब्रियम पर, ठीक, इसीलिए ये क्लोज कंटेनर है। ये कंटेनर कैसा है, क्लोज, बंद। क्यों? क्योंकि भैया इसको कंडेंसेशन भी तो करना है। नहीं सोचो ये खुला रहेगा तो यहाँ से वेपराइजेशन होगा तो ये सारे के सारे पार्टिकल क्या होंगे, भाग जाएँगे इधर से, ठीक है। तो भागना नहीं, इसलिए कंटेनर हम लोगों को कैसा होना चाहिए, क्लोज, बंद कंटेनर होना चाहिए, ठीक है। तो अब मुझे बताओ कि हुआ क्या कि यहाँ से वेपराइजेशन हुआ, उधर से कंडेंसेशन हुआ, लेकिन एक ऐसी स्थिति आ जाए कि जब वेपराइजेशन और कंडेंसेशन कहाँ पे पहुँच जाएँ, इक्विलिब्रियम पर, यानी कि the rate of vaporisation and the rate of condensation become equal. तो उसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, इक्विलिब्रियम बोलते हैं। अब सुनो, उस समय यानी जब वेपराइजेशन और कंडेंस-, कंडेंसेशन क्या हो जाए, इक्विलिब्रियम पर पहुँच जाए, तो उस समय इसमें जो भी वेपर मौजूद हैं, ठीक है, इसमें जो भी वेपर मौजूद हैं, प्रेजेंट हैं, तो ये सब क्या करेंगे, इस दीवार पर फोर्स पर एरिया ही क्या होता है, प्रेशर इक्वल टू क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया, ठीक है। तो मैं इतना मैथ-, मैथमेटिकल नहीं बोल रहा हूँ, मैं सीधे बोल दूँ कि ये सब जो पार्टिकल दिख रहे हैं ना वेपर, ये इस दीवार पर जो भी प्रेशर लगाएँगे उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, वेपर प्रेशर बोलेंगे। मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई होगी। फिर से सुन लो, जब वेपराइजेशन और कंडेंसेशन का रेट इक्वल हो जाए, यानी दोनों इक्विलिब्रियम पर पहुँच जाए, तो उस समय जो भी वेपर यहाँ पर मौजूद होंगी वो वेपर इस कंटेनर पे, क्लोज कंटेनर की दीवार पर जो भी फोर्स पर एरिया या फिर जो भी प्रेशर लगाएँगे उसी को हम लोग क्या कहेंगे, vapour pressure of liquid solution बोलेंगे, ठीक है, यही बोला जाएगा। अच्छा एक और चीज़ मैं यहाँ पे बता दूँ, बार-बार ऐसे अभी आएगा, पार्शियल वेपर प्रेशर भी आएगा, ठीक है। इस चीज़ को भी समझ लो कि ये होता क्या है। देखो जब कोई एक ही लिक्विड है, ठीक है, यानी सिर्फ एक लिक्विड, एक ही लिक्विड है, तो जो भी यहाँ पे वेपर प्रेशर बनेगा वो वेपर प्रेशर कहलाएगा। लेकिन इसमें कुछ कई सारे लिक्विड हैं, यानी कि मिक्सचर बन जाए, ये हम लोगों का क्या हो जाए, मिक्सचर, मिक्सचर बन जाए, ठीक है। यानी इसमें एक लिक्विड भी है, दो लिक्विड है, बहुत सारे लिक्विड हैं, तो वहाँ पे जो भी वेपर प्रेशर बनेगा ना, ठीक है, वो तो मिक्सचर का बनेगा, वो तो प्योर, अ, लिक्विड का बनेगा नहीं, तो उसको क्या हम लोग बोलेंगे, पार्शियल वेपर प्रेशर। तो बस अंतर क्या है, प्योर लिक्विड के लिए, ठीक है, और पार्शियल वेपर प्रेशर मिक्सचर के लिए, ठीक है भाई। चलो आगे बढ़ते हैं अब। अब देखो जो असली चीज़ आई हम लोगों की <laughs> असली तो वो सब भी था, लेकिन ये वाला थोड़ा क्योंकि इस चैप्टर की जान है तो इसलिए ये असली चीज़ है। देखो अब देखने वाले हम लोग राउल्ट्स लॉ और साथ में क्या देखने वाले हैं, Dalton's law of partial pressure, ठीक है। ये टॉपिक हम लोगों का कौन सा है, vapour pressure of liquid liquid solution. देखो किया क्या गया, अच्छे से समझना भाई। यहाँ पर मान लो कोई ए लिक्विड है, ठीक, यहाँ पर मान लो कोई बी लिक्विड है, ये लिक्विड है, लिक्विड, ठीक है, ये लिक्विड लिक्विड है, ये पूरा क्या है, लिक्विड है, ठीक। तो अब देखो होगा क्या कि यहाँ पर जो भी वेपर प्रेशर है मैं उसको पी नॉट ए से दिखा रहा हूँ, प्योर फॉर्म में है। उसी तरह से यहाँ पर जो भी वेपर प्रेशर है वो कितना है, पी नॉट बी में, ठीक। लेकिन अब देखो किया क्या गया कि यहाँ से कुछ अमाउंट और यहाँ से कुछ अमाउंट ए और दोनों बी लिक्विड मिला के क्या बना दिया गया, मिक्सचर, ठीक है। बोलो, यानी ए और बी, ए लिक्विड यहाँ से थोड़ा लेके आया गया और बी लिक्विड यहाँ से थोड़ा लेके आया गया और यहाँ पे क्या बना दिया गया, मिक्सचर, ठीक है। अब इस मिक्सचर को क्या किया गया, हीट किया गया। बताओ इस मिक्सचर को क्या किया गया, हीट किया गया। तो अब मिक्सचर को हीट करेंगे तो इसकी क्या है, वेपर फॉर्मेशन होगी, ठीक है। तो अब क्योंकि ये मिक्सचर बन चुका है तो यहाँ पे जो वेपर प्रेशर है ये पहले वाला जो था ये उतना तो होगा नहीं, बदल जाएगा, ठीक है। तो कितना हो जाता है उसी को राउल्ट्स लॉ ने बताया, ठीक है। एक बार फिर से समझते हैं। जब ए प्लस बी यानी दोनों लिक्विड का क्या बन गया, मिक्सचर। अब हम लोगों ने इसको क्या किया, हीट। तो हीट करने के बाद इस लिक्विड में कितना वेपर प्रेशर क्रिएट हो रहा है उसको क्या बोलेंगे, पार्शियल वेपर प्रेशर। क्यों? क्योंकि ये मिक्सचर बन चुका है। तो वो पार्शियल वेपर प्रेशर कितना बन रहा है उसी को किसने बताया, राउल्ट्स लॉ ने, ठीक। तो देखो राउल्ट्स लॉ कहता क्या है कि जो हम लोगों का partial vapour pressure of a liquid होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसकी होगा, mole fraction of a liquid, ठीक है।
आ रही बात समझ में? तो वापस से हम लोग इसको हटाएँगे तो क्या लिख देंगे, पी ए एक कांस्टेंट लाएँगे, पी नॉट ए और ये मोल फ्रैक्शन ऑफ ए, ठीक है, आगे समझ में। उसी तरह से हम लोग देखें पी बी का जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा कितना हो जाएगा, mole fraction of B liquid, ठीक है। तो इसको जब हटाएँगे कांस्टेंट को तो क्या हो जाएगा, इसको जब हम लोग हटाएँगे तो पी बी इक्वल टू कितना हो गया, P naught A sorry P naught B और मोल फ्रैक्शन ऑफ बी, ठीक है। बात समझो, यानी ये इक्वेशन और ये इक्वेशन वन और टू क्या है भाई, फिर से समझते हैं इसको। यहाँ पर जो ए लिक्विड का partial vapour pressure P A दिख रहा है और यहाँ पर बी लिक्विड का partial vapour pressure B liquid का जो दिख रहा है वो इतना इतना हो गया। तो ये दोनों बातें क्या है, राउल्ट्स लॉ। अब उसके बाद डाल्टन साहब आ गए। डाल्टन साहब ने क्या कहा भैया कि जब एक लिक्विड का इतना प्रेशर है, दूसरे लिक्विड का इतना प्रेशर है, तो दोनों को जोड़ दो तो पी टोटल यहाँ पे पता चल जाएगा, यानी इस लिक्विड सॉल्यूशन का पूरा कंप्लीट वेपर प्रेशर है कितना पता चल जाएगा। तो बस हम लोगों ने क्या किया, पी टोटल इक्वेशन वन और टू को ऐड कर लें, यानी P A plus P B, तो क्या मिल जाएगा बताओ भाई, समझ में आ रहा है कि नहीं। ये मिल गया P naught A plus P naught A और यहाँ पर mole fraction of A plus P naught B और मोल फ्रैक्शन ऑफ बी, ठीक है। आगे समझ में कि नहीं, यही फॉर्मूला हम लोगों का जो बना है ना, यही इम्पोर्टेंट है, ठीक है। क्या ये बात समझ में आ गई? राउल्ट्स लॉ क्या है, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू राउल्ट्स लॉ। ये जो दिख रहा है ये कौन सा लॉ है, Dalton's law of partial pressure, ठीक। आगे समझ में। इस फॉर्मूले को हम लोग चाहें तो थोड़ा और बढ़ा सकते हैं, चलो बढ़ा ही लेते हैं, ठीक है। देखो ये हम लोगों का कितना दिख रहा है, P total equal to P naught A mole fraction of A plus P naught B और मोल फ्रैक्शन ऑफ बी, ठीक है, इतना दिख रहा है। अच्छा, जैसा कि मैंने दिखाया था mole fraction of A component mole fraction of B component कितना होता है, वन होता है, बताओ, ठीक है। तो यदि हम लोग यहाँ से mole fraction of B component निकालें तो कितना हो जाएगा, one minus mole fraction of mole fraction of A. अरे यही है ना भाई, इसको निकालोगे तो इधर लेके आओगे तो क्या है, माइनस कर लोगे, बताओ। तो इस बी के जगह पे हम लोग इसको रख दे तो क्या दिक्कत है, यानी कि ये जो पूरी वैल्यू दिख रही है, ठीक है, इस पूरी वैल्यू को हम लोग यहाँ पे बी में रख ले तो क्या दिक्कत है, क्या नुकसान हो जाएगा, कुछ नहीं होगा।
ये पी टोटल इक्वल टू ये हो गया पी नॉट ए, ये mole fraction of A plus P naught B, ठीक है, और ये one minus mole fraction A, ठीक है। देखो यही फॉर्मूला हम लोगों को वैसे याद रखना है, ये आगे किताब में भी दिया तो मैं दिखा देता हूँ बस, ठीक है, देख लो बस। ये पी नॉट ए हो गया, मोल फ्रैक्शन ए हो गया, प्लस इसको मल्टीप्लाई करो तो कितना हो गया, पी नॉट बी हो गया, minus P naught B mole fraction of A, ठीक है। अब देखो क्या किया जाए, इसमें से और इसमें से कुछ चीज़ों को कॉमन ले लिया जाए, ठीक है। इसमें से मैंने दिखाया है जो, इसमें से और इसमें से कुछ चीज़ों को कॉमन ले लिया जाए तो बताओ क्या मिल जाएगा, और इसको इसी तरह छोड़ दो, ठीक है। तो पी नॉट बी प्लस क्या कॉमन मिल रहा है, मोल फ्रैक्शन ए मिल रहा है, और ब्रैकेट में क्या मिल जाएगा, P naught A minus P naught B. अरे यही मिलेगा ना भाई, बताओ, यही मिलेगा ना, यही मिलेगा, ठीक है। फॉर्मूला वैसे हम लोगों को यही ध्यान में रखना है, ये तो बस ऐसे दिखाने के लिए क्योंकि किताब में भी दिया गया तो हम लोग देख लिए, ठीक। तो मेरे ख्याल से ये बात समझ में आ गई होगी, मैं मिटा देता हूँ सब कुछ। अब देखो थोड़ा सा ग्राफ को ऐसे दिखाऊं मैं कि partial vapour pressure of a liquid directly proportional mole fraction of A, directly proportional है तो ग्राफ कैसा बनेगा बताओ। मोल फ्रैक्शन ए इधर हो गया, ठीक है, ये ग्राफ भी बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, डरना नहीं है, घबराना नहीं है, ठीक। इसका जो मैक्सिमम यहाँ पे वेपर प्रेशर बनेगा वो कितना बनेगा, पी नॉट ए बनेगा, क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल तो ग्राफ कैसा बनेगा, ऐसा बनेगा, ठीक। उसी तरह से भाई एक और लिक्विड था ना, तो पी बी कितना हो जाएगा, mole fraction of B liquid, ठीक है। तो इसका ग्राफ कैसा बनेगा, ये पी बी हो गया, ठीक, ये मैक्सिमम इसका कितना हो जाएगा, पी नॉट बी, और इधर मोल फ्रैक्शन ऑफ बी, ठीक है। तो ये भी कैसा है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। बताओ क्या ये बात समझ में आ रही है। इन दोनों ग्राफ को यदि हम लोग जोड़ लें, ठीक है, जोड़ लें दोनों ग्राफ को, तो देखो यहीं जोड़ के किताब में दिखा रहा है, इसे डर मत जाना कि अरे भाई ये क्या दिखा दिया हम लोगों को, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कुछ नहीं है भाई। देखो ये वाली जो लाइन है, ठीक है, वो एक लिक्विड की बात कर रहा है, ये दूसरी लाइन जो है दूसरे लिक्विड की बात कर रहा है, बोलो। और ये वाली लाइन जो दिख रहा है, एक्सेस दिख रहा है, ये किसकी बात कर रहा है, मोल फ्रैक्शन की बात कर रहा है, ठीक है। तो वही देखो मोल फ्रैक्शन बढ़ते जाएगा और इधर वेपर प्रेशर बढ़ते जाएगा तो ग्राफ कैसा मिलेगा, ऐसा मिलेगा, ठीक। उसी तरह से ग्राफ कैसा मिलेगा, ऐसा मिलेगा, क्योंकि फॉर्मूले में हम लोग जानते ही हैं एक्स वन और एक्स टू जोड़ के कितना आता है, वन आता है, ठीक है। तो यदि X one equal to one हो गया तो ये एक्स टू कितना होना चाहिए, ज़ीरो। तो यहाँ पे एक्स वन वन दिख रहा है तो एक्स टू कितना आना चाहिए, ज़ीरो। उसी तरह से एक्स वन और एक्स टू इक्वल टू कितना होता है, वन होता है। यदि एक्स टू कितना है, यदि ये दोनों वन हो गया तो एक्स वन कितना होना चाहिए, ज़ीरो, ठीक है। ग्राफ देख लो ऐसे ही हल्का सा जानकारी में रखो, कोई बहुत बड़ी तोप चीज़ नहीं है, डरना नहीं इससे, ठीक ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो, ठीक है, अच्छा एक और चीज़ मैं इसमें बताना भूल गया हूँ, ठीक है। देखो यहाँ पे देख लो इस फॉर्मूले में, देखो होता क्या है कि छोटा सा फॉर्मूला है, याद रखना है कि जो पी ए था ना, ये मान लो वाई ए और ये मान लो पी टोटल, ठीक है। ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, अभी मैं समझा देता हूँ ये है क्या, कहाँ से आया इसकी कोई आवश्यकता नहीं है, बस जानते रहो कि ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है। ये वाई बी और ये हो गया पी टोटल, ठीक है। पी टोटल तो हमें समझ में आ रहा है कि total vapour pressure, total partial vapour pressure of mixture. अरे जैसे मैंने यहाँ पर ए और बी दोनों लिक्विड को मिलाकर ये जो लिक्विड हम लोग बनाए थे, ठीक है, उसी का टोटल प्रेशर जो क्रिएट होगा पी टोटल है। पी ए समझ में आ रहा है, ए लिक्विड का जो भी यहाँ पे पार्शियल वेपर प्रेशर होगा, उसी तरह से पी टोटल समझ में आ रहा है, पी भी समझ में आ रहा है कि यहाँ पर इस लिक्विड में, इस मिक्सचर में, इस मिक्सचर में, ठीक है, partial vapour pressure of B liquid कितना है। देखो ये जो वाई ए और ये जो वाई बी दिख रहा है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये है क्या वास्तव में, मैं लिख दूँ यहाँ पे वाई ए और ये वाई बी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्या है भैया, mole fraction of a liquid, ठीक है, इन वेपर फेस। उसी तरह से ये क्या हो जाएगा, मोल फ्रैक्शन ऑफ बी, ठीक है, mole fraction of B liquid. मेरी कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पे जितना भी ए और बी है, अरे भैया सब वेपर थोड़ी बन गया है, बताओ, कुछ अमाउंट लिक्विड में भी होगा, कुछ वेपर में भी होगा। आ रही बात समझ में कि नहीं? बोलो, कुछ अमाउंट लिक्विड में भी होगा ए और बी लिक्विड का, और कुछ वेपर में भी होगा। तो वेपर में आखिर अमाउंट कितना है, वही हम लोगों का वाई ए और वाई बी है। यानी कि ए और बी लिक्विड का कितना मोल फ्रैक्शन इस वेपर में मौजूद है, वही क्या है, वाई ए और वाई बी है, ठीक है। तो ये फॉर्मूला क्या है, ध्यान रखना, थोड़ा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा नहीं काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको भूलेंगे नहीं, ठीक है। ये दोनों फॉर्मूले अपने कॉपी में अभी टिक मारो, इसको लिखो, तो चलो इसमें एक ग्राफ देख लिए हम लोग। अच्छा, ये एक छोटी सी बात ये कि राउल्ट्स लॉ जो है कहीं ऐसा तो नहीं ना कि ये हेनरी लॉ जैसा है, तो तुम लोग मुझे खुद से बताओ हेनरी लॉ क्या था? P equal to K H mole fraction of gas dissolve in the liquid. Raoult's law कैसा है कि P equal to P naught, जैसे मान लो ये ए की बात करें तो ए और mole fraction of a liquid. अच्छा, अब थोड़ा समझिए हम लोग, ये भी mole fraction of gas, mole fraction of liquid, बताओ ये भी पार्शियल प्रेशर, ठीक है, और ये भी पार्शियल वेपर प्रेशर, बताओ ये भी एक तरीका का क्या है हेनरी लॉ कांस्टेंट, और ये भी एक तरीका का क्या है कांस्टेंट है। तो कहीं ऐसा नहीं लग रहा है तुम लोगों को कि जो ये राउल्ट्स लॉ है ये हेनरी लॉ जैसा ही है भाई? अरे यही बात तो इसमें कही जा रही है कि जो राउल्ट्स लॉ है, राउल्ट्स लॉ जो है वो हेनरी लॉ का ऐसा लगता है कि कोई स्पेशल केस है। क्यों? क्योंकि ये मोल फ्रैक्शन, मोल फ्रैक्शन, ये प्रेशर, ये प्रेशर, ये कांस्टेंट, ये कांस्टेंट, ठीक है, यही बात इसमें कही जा रही है, ठीक। तो मेरे ख्याल से आ रही होंगी बातें समझ में, कोई बहुत ज़्यादा तोप जैसी बात तो है नहीं, सब सस्ती सस्ती बातें हैं, ठीक है। अब इसके आगे हम लोग देखें तो क्या है। अच्छा, एक और चीज़, एक चीज़ जो अभी मैं बताने वाला हूँ, एक वर्ड आएगा बहुत बार, नॉन वोलाटाइल, वोलाटाइल, ठीक है, नॉन वोलाटाइल सब्सटेंस। थोड़ा इसको समझ लेते ये होता क्या है नॉन वोलाटाइल सब्सटेंस। देखो है बहुत ही आसान, इसमें कोई बहुत वैसे ही रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है, बहुत सस्ती चीज़ है। देखो नॉन वोलेटाइल माने क्या होता है कि जिसको कितना भी गर्म करो वो वेपर में फॉर्म नहीं करेगा, जिसकी वेपराइजेशन नहीं होगी, ठीक है। जैसे यहाँ पे ये देखो ग्रीन ग्रीन कलर का है, इस लिक्विड में आके डिसॉल्व तो हो गया, लेकिन इसको गर्म करेंगे, जब हीट करेंगे तो इसकी वेपर नहीं बनेगी, ठीक है। तो वही क्या कहलाएगा, नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस कहलाएगा। देखो तो जब ये हम लोगों का प्योर सॉल्वेंट था, यानी सिर्फ लिक्विड है, ठीक है, प्योर सॉल्वेंट माने क्या, सिर्फ लिक्विड और कुछ भी नहीं है। तो हम लोग देखें कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी वेपर के पार्टिकल यहाँ पे कितने दिख रहे हैं, आठ दिख रहे हैं, एट दिख रहे हैं। लेकिन इसमें कुछ हम लोगों ने ये मिला दिया, क्या मिला दिया, सॉल्यूट, और वो भी कौन सा, नॉन वोलाटाइल, ठीक है, नॉन वोलाटाइल। अब मेरे ख्याल से बात समझ में आ रही होगी, ये आकर इसी में पड़ा रहेगा, ऐसा नहीं कि ये वेपर बन जाएगा, ठीक है। तो अब होगा क्या, वो है ना कि हम तो डूबेंगे सनम, तुमको भी लेके डूबेंगे। <laughs> ठीक है, जो बच्चे नहीं पढ़ते हैं तो खुद भी नहीं पढ़ते हैं और दोस्तों को भी नहीं पढ़ने देते हैं।
और यदि बाबू भैया लड़की का चक्कर हो तो भैया फिर पूछना ही नहीं है, ठीक है। खैर चीप, चीप जोक्स का पार्ट, ठीक है। देखो तो यहाँ पे जब हम लोगों ने ये ग्रीन ग्रीन कलर का नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट मिला दिया, यानी कि इसकी वेपर तो बन नहीं रही और साथ में ये खुद इस सॉल्वेंट का भी वेपर नहीं बनने दे रहा है। तो यहाँ पे वेपर देखो कितना हो गया, एक दो तीन चार, चार ही पार्टिकल दिख रहे हैं। यानी मैं समझाना क्या चाह रहा हूँ कि यहाँ पर जो प्योर फॉर्म में लिक्विड का मान लो कि पी नॉट प्रेशर था, ठीक है, पी नॉट, तो यहाँ पे जो प्रेशर बन गया पी बन गया। तो अब मुझे कॉमन सेंस लगा के बता दो कि इस पी नॉट में और पी में प्रेशर कौन बड़ा होगा। ऑब्वियसली भैया यही बड़ा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो वेपर है ज़्यादा बनी है, तो ज़्यादा बनेगी तो भैया दीवार को ज़्यादा टक्कर मारेगी ना, तो जब ज़्यादा टक्कर मारेगी तो ज़्यादा प्रेशर क्रिएट होगा, बताओ। लेकिन यहाँ पे तो पार्टिकल ही चार दिख रहे हैं वेपर फेज में, बताओ, तो प्रेशर कम ही टक्कर मारेगी, तो प्रेशर कैसा होगा, कम होगा। तो मैं समझाना क्या चाह रहा हूँ कि जब भी किसी भी सॉल्वेंट में नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस मिला दिया जाए, जैसे ये ग्रीन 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 कलर का, तो वेपर प्रेशर क्या होता है, डिक्रीज कर जाता है, कम हो जाता है। यानी यहाँ पर वेपर प्रेशर पी था, पी नॉट था, यहाँ पे जो पी है तो वेपर प्रेशर क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा, ठीक है। मेरे ख्याल से आ गई होगी बात समझ में, बताओ। तो वैसे ये वाली चीज़ जो है ना, अभी कोलिगेटिव प्रॉपर्टी पढ़ेंगे ना तो वहाँ पे फिर से ये चीज़ आएगी, तो वहाँ मैं फिर बताऊँगा, ठीक है। तो आगे देखिए तो क्या है, आगे तो कुछ है नहीं। और यहाँ की क्लास हम लोगों की होगी लगभग पचास मिनट के आसपास, ठीक है। और इस वीडियो क्लास में मैं उम्मीद करता हूँ कि बहुत सारी चीज़ें बच्चों को समझ में आई होंगी, थोड़ा इंटरेस्टिंग भी लगा होगा, मज़ा भी आया होगा। और कमेंट करके थोड़ा बता दो, ठीक है, समझ में क्या वाकई में वो चीज़ आ रही है ना जो चीज़ मैं समझाना चाह रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि भाई थोड़ा सा मेहनत लगता है, है ना, थोड़ी सी क्या है मेहनत लगती है। यदि ये ऑफलाइन क्लास होती तो मेहनत नहीं लगती, उसमें तो मज़ा आता है, ठीक है। और यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए क्या है, thank you, keep watching, video देखते रहो। और आगे और भी मैं बहुत सारी मज़ेदार सी वीडियो लाऊंगा। क्या करो, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और खुश रहो, ठीक है। और मिलते हैं अगली क्लास में। सो गाइस, क्या हाल चाल है भाई सभी लोगों के? मैं उम्मीद करता हूँ कि सभी लोग बहुत ही अच्छे से खुश हैं और सब कुछ बढ़िया है। तो ये वीडियो क्लास हम लोगों का पार्ट थ्री है, ठीक। और चैप्टर कौन सा चल रहा है, सॉल्यूशन चल रहा है, ठीक है। और इसके बाद एक और पार्ट आएगा, ठीक है, पार्ट फोर, और उसमें हम लोग मेरे ख्याल से इस चैप्टर को कंप्लीट कर लेंगे, ठीक ना। तो जैसा कि मैं कई बार बता ही चुका हूँ, मैं फिर से बता दूँ, एक पढ़ाई होती है सिलेबस की, ठीक है, और साथ में क्या होता है क्वेश्चन की प्रैक्टिस। तो अभी हम लोग क्या कर रहे हैं भैया, सिलेबस की पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। जो जैसा जैसा किताब में होता है, जो चीज़ें कॉन्सेप्ट की होती हैं, उस चीज़ को अभी हम लोग क्लियर कर रहे हैं। उसके बाद फिर क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे। और इस चैप्टर में मेरे ख्याल से 65 क्वेश्चन दिए गए हैं, ठीक है। देख लो <laughs> कितना ज़्यादा क्वेश्चन है, 65 क्वेश्चन दिया गया है ना। तो ये चैप्टर क्या है, इंपॉर्टेंट भी है, ठीक। और जो लोग नए हैं वो लोग चाहें तो यहाँ से मेरे बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो अभी तक दो पार्ट में हम लोगों ने ये पढ़ लिया है, ये, ये और ये, ठीक है। नहीं, सिर्फ यहाँ तक देखे हैं, ठीक है ना, यहाँ तक हेनरी लॉ और राउल्ट्स लॉ यहाँ तक हो चुका है, ठीक है। आज हम लोग क्या देखने वाले हैं भैया, नॉन, आज हम लोग देखने वाले हैं आइडियल और नॉन आइडियल सॉल्यूशन के बारे में, और साथ में ये देखेंगे हम लोग deviations about deviations of Raoult's law, ठीक है। ये वाली चीज़ देखने वाले हैं, यानी कि आज ये दो टॉपिक कवर करेंगे और बची हुई ये जो दो टॉपिक दिख रहा है ना, दोनों टॉपिक, ठीक है, एक और वीडियो बनेगी पार्ट फोर, और उस पार्ट फोर में इन दोनों को भी क्या है कवर कर लिया जाएगा, ठीक है। वैसे आसान है, ध्यान से सुनोगे तो बहुत ही आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं। सबसे पहली चीज़ आती है आइडियल सॉल्यूशन। देखो जैसा कि मैं बता रखा हूँ, इस पूरे चैप्टर में हम लोग को क्या पढ़ना है भैया, बाइनरी सॉल्यूशन, ठीक है। बाइनरी सॉल्यूशन माने क्या है कि एक ही सॉल्यूट होगा और साथ में क्या है, एक ही सॉल्वेंट होगा, है ना, मैंने यही बताया ना, ठीक है। तो आइडियल सॉल्यूशन किसको कहते हैं, यानी कि वो बाइनरी सॉल्यूशन जिसको हम लोग आइडियल सॉल्यूशन कहेंगे, उसके लिए क्या चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पे कुछ चार चीज़ें दिख रही हैं, ठीक है। ये चार चीज़ें यदि उस बाइनरी सॉल्यूशन में पाई जाती हैं तो भैया क्या हो जाएगा, वो आइडियल सॉल्यूशन कहलाएगा, ठीक है। वैसे मैं एक चीज़ बता दूं, आम तौर पर जनरली कोई आइडियल सॉल्यूशन जल्दी एग्जिस्ट नहीं करता है, पर इसके कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे कि हेप्टेन हो गया और इसको ऑक्टेन के साथ में मिला दें, ठीक है, किताब में ही दे रखा है ये सब, तो एक बाइनरी सॉल्यूशन मिल गया। उसी तरह से कह रहा है कि भैया किसको, बेंजीन को और साथ में किसको, टोलुइन को मिला लिया जाए। अब देखो बहुत सारे बच्चों को यदि हेप्टेन, ऑक्टेन, बेंजीन, टोलुइन नहीं समझ में आ रहा है तो अभी घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ऑर्गेनिक chemistry में हम लोग बेंजीन के मेरे ख्याल से कितना मोर देन 500 स्ट्रक्चर बनाएंगे, ठीक है, तो बहुत अच्छे से वहाँ पे चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो आइडियल सॉल्यूशन क्या है, एक बाइनरी सॉल्यूशन का एक टाइप है, ठीक। आमतौर पर यह पाया नहीं जाता है, पर फिर भी इसके कुछ एग्जाम्पल दिख रहे हैं कि इन दोनों को यदि मिलाया जाएगा तो बाइनरी सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। तो समझते हैं सबसे पहली बात कि बाइनरी सॉल्यूशन राउल्ट्स लॉ को फॉलो करेगा, ठीक है। राउल्ट्स लॉ पिछली वाली क्लास में मैं बता, बता रखा हूँ, ठीक है, जिन लोगों को नहीं पता है तो जाके देख लो पीछे वाली क्लास, ठीक। उसके बाद एक और चीज़ देखो, यहाँ पे क्या कह रहा है कि भैया जब इसको मिलाएंगे ना तो इंथैल्पी ऑफ मिक्सिंग कैसी होनी चाहिए, ज़ीरो। इस चीज़ को देखो मैं समझाता हूँ।
सपोज करो ये कंटेनर है, ठीक है, यहाँ पर हम लोगों का क्या है, सॉल्वेंट, और ऊपर से हम लोगों ने इसमें सॉल्यूट को मिलाया, ठीक है। तो देखो क्योंकि ये सॉल्यूट और ये सॉल्वेंट जब यहाँ पे मिलेंगे ना, ठीक है, तो यहाँ पे इस पूरे सिस्टम में क्या है कि एनर्जी बदल जाती है। आ रही बात समझ में? एंथैल्पी का चेंज आता है। अरे बोलो भाई, सॉल्यूट की, सॉल्यूट की अपनी एंथैल्पी थी, सॉल्वेंट की अपनी एंथैल्पी थी, ये एक सिस्टम दिख रहा था, ठीक है, इतना सा सिस्टम। लेकिन जैसे ही सॉल्यूट को सॉल्वेंट में मिलाया गया तो यहाँ पर एंथैल्पी क्या है, बदल जाती है। आ रही बात समझ में? तो यही कहा जा रहा है कि यहाँ पे जो एंथैल्पी है ना, यानी डेल्टा एच, वो इसका जो चेंज है वो कैसा होना चाहिए, ज़ीरो। क्या ये मेरी बात समझ में आ रही है? बोलो। यानी कि सॉल्यूट और सॉल्वेंट जब नहीं मिलाए गए थे तब उनकी इंथैल्पी एच वन, ठीक है। अब जब सॉल्यूट और सॉल्वेंट मिला दिए गए तब इंथैल्पी इसकी एच टू, तो यानी H two minus H one, यानी कि चेंज इन इंथैल्पी निकाले तो वो कितनी आनी चाहिए, ज़ीरो। यानी कि आइडियल सॉल्यूशन में इंथैल्पी का जो चेंज है जब मिलाया जाएगा तो क्या है, ज़ीरो, ठीक। ये रही बात। तीसरी बात कही जा रही है भैया कि ऐसा समझो जैसे ये हम लोगों का एक कंटेनर है, ठीक, इसमें हम लोगों का यहाँ तक क्या है कि इसमें पानी भरा हुआ है, ठीक है, पानी या फिर वाटर। अब मुझे बताओ कि इसमें जब चीनी मिलाओगे, ठीक है, चीनी मिलाओगे, शुगर मिलाओगे तो क्या होगा, शुगर के पार्टिकल इस तरीके से आएँगे, बोलो। शुरू में क्या है कि ये जो पानी का जो लेवल था, वॉल्यूम था, ये नहीं बदलेगा, है ना, लेकिन खूब ढेर सारी चीनी मिलाते जाओगे तो ये वॉल्यूम क्या है, बदलने लगेगा, ये बढ़ जाएगा, बोलो। तो यहाँ पे कहा क्या जा रहा है कि सॉल्यूट को सॉल्वेंट में मिलाने के बाद क्या है कि वॉल्यूम नहीं बदलना चाहिए। अब खुद से सोचो क्या ऐसा कहीं मिक्सचर हो सकता है कि भैया जब इसमें हम लोग मिलाते जाए मिलाते जाए और वॉल्यूम नहीं बदले, है ना। तो इसीलिए तो कहा जा रहा है कि आमतौर पर आइडियल सॉल्यूशन एग्जिस्ट ही नहीं करता है, पाया ही नहीं जाता है, है ना। आ रही बात समझ में? तो जो डेल्टा वी है वो भी कितना है, ज़ीरो, यानी कि वॉल्यूम का भी चेंज कैसा है, ज़ीरो, वॉल्यूम का चेंज नहीं होना चाहिए। आ रही बात समझ में? अब देखो ये क्या कह रहा है, सॉल्यूट, सॉल्वेंट और मिक्सचर, इन सब का जो इंटरेक्शन है या इंटरमोलिकुलर फोर्स है वो कैसा होना चाहिए, लगभग एक जैसा ही होना चाहिए, सिमिलर होना चाहिए। इस चीज़ को समझते हैं। देखो सपोज करो ये रहा सॉल्यूट, सॉल्यूट के बीच का ये इंटरेक्शन, ठीक। उसके बाद ये देखो क्या है हम लोगों का सॉल्वेंट, ठीक है, ये सॉल्वेंट के बीच का इंटरेक्शन दिख रहा है और ये सॉल्यूट के बीच का इंटरेक्शन दिख रहा है, ठीक है। जब इन दोनों को हम लोगों ने क्या करा, मिला दिया, तो क्या बन जाएगा, सॉल्यूशन। अब सॉल्यूशन क्या बनेगा, ए और बी का ही बनेगा, बताओ। तो बताया क्या जा रहा है यहाँ पे, ठीक है बच्चों लोग, कि यहाँ पे ये जो फोर्स दिख रहा है और ये जो फोर्स दिख रहा है और ये जो तीनों फोर्स दिख रहे हैं, ठीक है, यानी कि सॉल्यूट के पार्टिकल के बीच का फोर्स, सॉल्वेंट के पार्टिकल के बीच का फोर्स और सॉल्यूशन के पार्टिकल के बीच का फोर्स, ये कैसा होना चाहिए, सिमिलर होना चाहिए, ठीक है। क्या ये बात समझ में आ गई, बताओ, ठीक है। तो यही चारों बातें यदि किसी भी सॉल्यूशन में, बाइनरी सॉल्यूशन में फॉलो होंगी तो उसको क्या कहा जाएगा, आइडियल सॉल्यूशन बोला जाएगा। मेरे ख्याल से बातें समझ में आ रही होंगी, है ना। चलो ठीक है, इसमें और आगे देखते हैं। तो अब आइडियल सॉल्यूशन हम लोगों ने देख लिया, ठीक है। तो जो नॉन आइडियल सॉल्यूशन होगा वो क्या होगा? <laughs> सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात है कि यानी कि जो जो चीज़ें आइडियल सॉल्यूशन में फॉलो हो रही थी, यहाँ पे वो बातें क्या है, नॉन आइडियल सॉल्यूशन में फॉलो नहीं होंगी। बताओ क्या ये बात समझ में आ रही है, बोलो, आ रही कि नहीं आ रही है? तो आइडियल सॉल्यूशन हम लोगों का क्या था, आइडियल सॉल्यूशन क्या था भाई, राउल्ट्स लॉ को फॉलो करता था। तो नॉन आइडियल सॉल्यूशन क्या है, राउल्ट्स लॉ को फॉलो नहीं करेगा। बोलो, देखो अब यदि ये non ideal solution Raoult's law को फॉलो नहीं करेगा, ठीक है, तो वो दो तरीके से वेरिएशन दिखाता है, या तो पॉजिटिव वेरिएशन दिखाएगा या तो नेगेटिव वेरिएशन दिखाएगा। अब देखो जो चीज़ मैं समझाना चाह रहा हूँ, यहाँ पे देखो ये वाला जो लाइन दिख रही है, ये वाली, ठीक है, ये राउल्ट्स लॉ के लिए है, ठीक, ये वाली जो लाइन दिख रही है राउल्ट्स लॉ के लिए है। क्योंकि ये पॉजिटिव डेविएशन है तो देखो इसका जो ग्राफ दिख रहा है ये थोड़ा सा बढ़ा हुआ दिख रहा है ना, थोड़ा सा ज़्यादा दिख रहा है। बताओ यहाँ पे लाइन ये दिख रही है कि नहीं? उसी तरीके से ये वाली भी लाइन देखो, ये वाली, सॉरी ये वाली, ये अच्छा एक, एक सेकंड फिर से देखो, ठीक है, किसी और कलर से दिखाते हैं। देखो ये एक तो लाइन ये होनी चाहिए थी, एक लाइन ये होनी चाहिए थी, ये क्या है, राउल्ट्स लॉ के लिए यही ग्राफ मैंने दिखाया था, ठीक। लेकिन यहाँ पे हम लोगों का ग्राफ देखो ये दिख रहा है और रियलिटी में ग्राफ ये दिख रहा है, तो यानी कि ये जो ग्राफ दिखाया जा रहा है किसके लिए, पॉजिटिव डेविएशन के लिए, ठीक। उसी तरह से देखो यहाँ पर एक लाइन हम लोगों की ये होनी चाहिए थी, एक लाइन ये होनी चाहिए थी, लेकिन है किस कैसी, थोड़ी देखो ग्राफ कैसा है, कम हो गया, डिक्रीज कर गया, ठीक है। तो ये वाला चीज़ क्या दिख रहा है, नेगेटिव डेविएशन। देखो मेरे कहने का कुल मतलब मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ, मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ कि यदि नॉन आइडियल सॉल्यूशन है तो ये राउल्ट्स लॉ को फॉलो नहीं करेगा, राउल्ट्स लॉ को फॉलो नहीं करेगा तो या तो पॉजिटिव डेविएशन दिखाएगा या तो नेगेटिव, नेगेटिव डेविएशन दिखाएगा, ठीक है। तो पॉजिटिव डेविएशन माने क्या कि जो जनरली हम लोगों का वेपर प्रेशर कुछ ऐसा दिख रहा था वो वेपर प्रेशर कुछ बढ़ा हुआ दिख रहा है, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी। जो हम लोगों का पार्शियल वेपर प्रेशर या वेपर प्रेशर कहें, ठीक है, वो कैसा है, यहाँ पे कम दिख रहा है, डिक्रीज किया हुआ दिख रहा है, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, ठीक है।
यदि ये ग्राफ नहीं भी समझ में आ रहा है, ठीक है, तो बहुत डरने वाली बात नहीं है, ठीक, आ रही बात समझ में? जितना इस चीज़ की में समझना था वो हम लोगों ने देख लिया। यहाँ पे और थोड़ा अच्छे से देखते हैं। देखो जो नेगेटिव डेविएशन होते हैं राउल्ट्स लॉ के, ठीक है, उसके कुछ एग्जाम्पल दिख रहे हैं। ये क्लोरोफॉर्म हो गया, एसीटोन हो गया, याद रखना ये एग्जाम्पल किताब में भी दिया और इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। पॉजिटिव बोलो, ठीक है, तो ये हम लोगों का क्या हो गया, नेगेटिव डेविएशन का ये एग्जाम्पल हो गया, और ये पॉजिटिव डेविएशन का राउल्ट्स लॉ का ये एग्जाम्पल हो गया। एक्चुअली मैं थोड़ा इसको मैं समझा देता हूँ कि ऐसा होता क्यों है। देखो क्लोरोफॉर्म कैसा होता है, क्लोरोफॉर्म होता है हम लोगों का C H C L three. Acetone कैसा होता है, इन दोनों को मिलाकर सी ये ऐसा करके कुछ बनाया गया, ठीक है। बोलो क्या ये बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? मैं इसको थोड़ा बता दूं कि ऐसा होता क्यों है, ठीक है। नेगेटिव डेविएशन देखो, जैसे ये क्लोरोफॉर्म दिख रहा है, एसीटोन दिख रहा है। क्लोरोफॉर्म क्या होता है, C S C L three. Acetone क्या होता है, C O double bond C और इधर आ गया सी एच थ्री, ठीक है। अब देखो होगा क्या कि ये जो C H C L three दिख रहा है, ठीक है, इसको थोड़ा ओपन करके मैं दिखाऊं तो ये हो गया हम लोगों का तीन क्लोरीन हो गए और ये रहा हाइड्रोजन, ठीक, और इधर हम लोगों का कार्बन, ऑक्सीजन और ये सी एच थ्री और ये सी एच थ्री है, ठीक है। ये रहा हम लोगों का एसीटोन और ये रहा क्लोरोफॉर्म। इनके बीच में देखो क्या हाइड्रोजन बॉन्डिंग बन रही है ना, हाइड्रोजन बॉन्ड इसको कहते हैं। अब क्योंकि इनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग बन गई तो अब इसके वेपर को बनाने के लिए हमें क्या चाहिए होगी, ज़्यादा एनर्जी चाहिए होगी, ठीक है। यानी इनके बीच में क्या है, एक तरीके की स्टेबिलिटी क्रिएट हो गई है ना, ये दोनों एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, मजबूती से अट्रैक्ट कर रहे हैं। तो अब इनकी अट्रैक्शन, अट्रैक्शन कैसी हो गई, ज़्यादा हो गई। तो अब इसकी वेपर को फॉर्म करने के लिए अब हीट या फिर टेम्परेचर ज़्यादा देना होगा, इसलिए जिस टेम्परेचर पर वेपर बन जाती थी, है ना, अब उस टेम्परेचर पर वेपर नहीं बनेगी, इसीलिए हम लोग इसको क्या करें, नेगेटिव डेविएशन कह रहे हैं। क्या ये बात समझ में आ रही है? उसी तरह से पॉजिटिव डेविएशन में देखो, ये इथेनॉल हो गया और एसीटोन हो गया। इथेनॉल क्या होता है, C two H five O H, ठीक, C two H five O H, और इधर हम लोगों ने देख ही लिया है C H three C double bond O और ये सी एच थ्री, ठीक है। तो इथेनॉल इथेनॉल के बीच में क्या है, यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग दिख रही है। ये वाला ऑक्सीजन इस वाले हाइड्रोजन को, ये वाला ऑक्सीजन इस वाले हाइड्रोजन को अट्रैक्ट करेगा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। बताओ क्या ये बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? तो अब क्या है भैया कि ये तो अपने में ही क्या है, हाइड्रोजन बॉन्ड बना रहा है। इसको यदि हम लोग सॉल्यूट माने, ठीक है, और इसको हम लोग सॉल्वेंट माने, तो सॉल्यूट अपने में ही इंटरेक्शन बना रहा है और सॉल्वेंट में तो यहाँ कुछ ऐसा दिख नहीं रहा, दिख नहीं रहा। तो इसलिए जब इसको हीट किया जाएगा ना, तो इसकी वेपर क्या है, इसकी वेपर क्या है कि भैया आसानी से क्रिएट हो जाएगी। बताओ, यानी कि जिस टेम्परेचर पर वेपर जितनी क्रिएट होती थी राउल्ट्स लॉ में, ये उससे ज़्यादा ही वेपर क्रिएट हो जाएगी, इसीलिए हम लोग इसको क्या करें, पॉजिटिव डेविएशन बोल रहे हैं। आ रही बात समझ में कि नहीं? देखो कुछ नहीं समझ में आया तो मैं बता दूँ क्या काम करना। नेगेटिव डेविएशन का ये एग्जाम्पल, पॉजिटिव डेविएशन का ये एग्जाम्पल, बस ध्यान रखना, ठीक है, इतने में ही काम बन जाएगा। क्या ये बात समझ में आ रही है? चलो अब एक और चीज़ आती है, ठीक है, एजियोट्रॉप। देखो सपोज करो ये हम लोगों का एक क्लोज कंटेनर है, ठीक है, ये क्लोज है, क्लोज कंटेनर है, और इसमें हम लोगों का ये ए सॉल्यूट है, ठीक, ए ए सॉल्यूट है, और इसमें हम लोगों का कुछ बी भी सॉल्वेंट भी है, ठीक है। अब ये मिक्सचर बन गया, तो अब बताओ कि जब इसको हीट किया जाएगा, ठीक है, इसको जब हीट किया जाएगा तो इनकी वेपर फॉर्म करेंगी, बोलो, इस मिक्सचर की वेपर फॉर्म करेंगी। तो यानी यहाँ पे जो ए बी मिक्सचर बना है, ठीक है, ये लिक्विड में भी साथ साथ रहे और वेपर फेज में भी साथ साथ रहे, तो इस तरीके के बाइनरी मिक्सचर को हम लोग क्या कहते हैं, या फिर बाइनरी सॉल्यूशन को एजियोट्रॉप कहते हैं। अरे बताओ भाई, आ रहा है समझ में कि नहीं? इस तरीके के, इस तरीके के बाइनरी सॉल्यूशन को या बाइनरी मिक्सचर को हम लोग क्या कहते हैं, एजियोट्रॉप कहते हैं। यानी कि एक इस तरीके का मिक्सचर जिसका पार्टिकल लिक्विड फेज में भी साथ साथ रहे और वेपर फेज में भी क्या है, साथ साथ रहे, तो वो एजियोट्रॉप होता है, ठीक है। अब देखो एजियोट्रॉप दो तरीके के होते हैं, मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप, ठीक है, और मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप। क्या ये बात समझ में आ रही है? तो जो मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप होता होगा वो positive deviation of Raoult's law दिखाएगा, जो मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप होगा वो negative deviation of Raoult's law दिखाएगा, ठीक है। इसके कुछ एग्जाम्पल भी दिए गए हैं, इथेनॉल वाटर और मिक्सचर का, नाइट्रिक एसिड और वाटर का। इसके पहले वाला भी जो एग्जाम्पल था ना वो भी हम लोग ले सकते हैं। देखो मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप को समझे, पॉजिटिव डेविएशन क्यों दिखा रहा है। पॉजिटिव डेविएशन माने क्या, जिस टेम्परेचर पर कहें या जिस जो भी मिक्सचर राउल्ट्स लॉ को फॉलो कर रहा था और जिस टेम्परेचर पर वेपर बना रहा था, पॉजिटिव डेविएशन माने क्या है कि उससे कम टेम्परेचर पर ही उसकी वेपर बन जाएगी, तभी तो हम लोग उसको क्या कह रहे थे, पॉजिटिव डेविएशन बोल रहे थे। तो भैया कम टेम्परेचर पर ही जब वेपर बन जा रही है बोलो, तो वो क्या कहलाएगा, मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप, ठीक है। नेगेटिव डेविएशन माने क्या है, राउल्ट्स लॉ जिस टेम्परेचर पर राउल्ट्स लॉ फॉलो हो रहा था मिक्सचर के लिए, ठीक है, उसके कम टेम्परेचर करेंगे, ठीक है, तो कैसा शो करेगा, नेगेटिव डेविएशन। बताओ, यानी कि वहाँ पर बॉइलिंग पॉइंट कहें कैसी हो गई, ज़्यादा हो गई, ठीक है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप, ठीक है। देखो इसमें कोई बहुत बड़ी तोप जैसी चीज़ नहीं है, रॉकेट साइंस नहीं है। यदि बहुत अच्छे से नहीं भी समझ में आया ना तो सिर्फ क्या करना हम लोगों को, ठीक है, मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप कौन शो करेगा, positive deviation from Raoult's law, ठीक है, ये इसका एग्जाम्पल। मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप कौन शो करेगा, negative deviation from Raoult's law, ये इसका एग्जाम्पल। बस इतनी ही बात को याद रखना है, ठीक है। एजियोट्रॉप मैंने बता दिया, वो सारे मिक्सचर, ठीक है, वो सारे मिक्सचर जो लिक्विड फेज में और वेपर फेज में क्या है, साथ साथ रहेंगे, तो भैया इनको फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से सेपरेट कर पाना मुश्किल होता है। फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन क्या होता है, जब दो लिक्विड, ठीक है, जब दो लिक्विड के को हीट किया जाए, एक लिक्विड वेपर बना ले, ठीक है, और एक लिक्विड यही रह जाए, तो इसको हम लोग सेपरेट कर लेते हैं। लेकिन क्योंकि ये लिक्विड फेज में और वेपर फेज में साथ साथ हैं, इसलिए इसको सेपरेट कर पाना कैसा है, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से मुश्किल है, ठीक है। तो आगे तो कुछ है नहीं, ठीक है। तो क्या करो, वीडियो को एक बार और रिवाइंड करके देख लो, ठीक है, समझ में आ जाएगा। और इसके बाद जो हम लोगों का पार्ट फोर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वो पार्ट रहेगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पे हम लोग कोलिगेटिव प्रॉपर्टी से रिलेटेड चीज़ों को देखने वाले हैं। और यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए खुश रहो और आगे मिलते हैं। हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, खुश रहो and God bless you all. अच्छा, एक और काम करो, काम ये करना है, जो भी बच्चे वीडियो देख रहे हैं, ठीक है भैया, कमेंट करके मुझे बताओ कि क्या बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही है। सामने होते तो मैं पूछ लेता, अब वीडियो क्लास देख रहे हो तो मुझे यहीं से पता चलेगा ना, और कोई तरीका तो है नहीं, ठीक है। तो कमेंट करके मुझे बताओ कि क्या मेरी बातें समझ में आ रही हैं या नहीं, ठीक। So guys, how are you all? मैं उम्मीद करता हूँ कि सभी लोग खुश हैं और सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा है। और ये वीडियो क्लास हम लोगों का पार्ट फोर है, ठीक। और चैप्टर हम लोगों को कौन सा चल रहा है, सॉल्यूशन, ठीक है, चैप्टर सॉल्यूशन चल रहा है। हम लोगों ने कुछ इतने टॉपिक्स को देख लिया था, ठीक है। राउल्ट्स लॉ का जो डेविएशन था उसमें, उसके बारे में पिछले वाली क्लास में मैंने बता रखा था, ठीक है। अब उसके बारे में कुछ जो एक एक एग्जाम्पल है ना, पॉजिटिव डेविएशन का, नेगेटिव डेविएशन का, उतना ही उसमें जानना है, उससे ज़्यादा उसमें घुसकर रिसर्च मत करने लगना, ठीक ना। उसकी कोई बहुत लाभांश या फ़ायदा वहाँ से कुछ मिलने वाला है नहीं, ठीक है। तो जितनी काम की चीज़ें थी उतनी मैंने बता दिया था, थोड़ी सी याद रखना ये दोनों बातों को, ideal and non ideal solution और राउल्ट्स लॉ के डेविएशन के बारे में। आज हम लोग देखने वाले हैं कोलिगेटिव प्रॉपर्टी के बारे में और इससे कैसे मॉलिक्यूलर मास ऑफ सॉल्यूट पता किया जाता है, ठीक। और साथ में हम लोग देखेंगे एबनॉर्मल कोलिगेटिव प्रॉपर्टी के बारे में, और फिर ये दोनों टॉपिक बताने के बाद और ये चैप्टर हो जाएगा हम लोगों का ख़त्म, ठीक।
तो चलिए भाई देखते हैं इसमें। सबसे पहली बात हम लोग देखेंगे कोलिगेटिव प्रॉपर्टी क्या है, फिर उसके बाद किस तरीके से डिटर्मिनेशन ऑफ मोलर मास, यानी कि जो मोलिकुलर मास होता है किसी भी सब्सटेंस का, ठीक है, उसको किस तरीके से पता करते हैं। सबसे पहले कोलिगेटिव प्रॉपर्टी को हम लोग समझते हैं। अच्छा देखो होता क्या है, जैसे कि हम लोग बात करें डेंसिटी की, ठीक है। अब डेंसिटी की बात करी जा रही है और डेंसिटी ऑफ वाटर, चलो पानी के डेंसिटी की बात करते हैं। अब एक चीज़ मुझे बताओ, या तो हम लोगों का एक बूंद वाटर हो, ठीक, या तो भैया एक समुद्र जितना वाटर हो, बोलो। या तो ये ड्रॉप दिख रहा है छोटा सा पानी की बूंद, ठीक है, या तो हम लोगों का इधर क्या दिख रहा है, सी वाटर दिख रहा है। डेंसिटी क्या होगी इसकी, सेम हो गई। आ रही बात समझ में भाई, डेंसिटी क्या होगी, सेम होगी। यानी कि हम लोग क्या समझ रहे हैं कि जो डेंसिटी है वो वास्तव में नंबर ऑफ पार्टिकल्स पे डिपेंड नहीं करती है। यानी कि एक बूंद में कितने पार्टिकल्स हैं और एक समुद्र में कितने पार्टिकल्स हैं, बताओ। डेंसिटी यहाँ पे क्या है, नंबर ऑफ पार्टिकल्स पर डिपेंड नहीं कर रही है, क्योंकि डेंसिटी जब भी होगी वो क्या होगी, मास अपन वॉल्यूम होगा। यानी जैसा मास होगा ऑटोमेटिक वैसा वॉल्यूम क्या है वहाँ पे रीअरेंज हो जाएगा, बदल जाएगा या परिवर्तित हो जाएगा, ठीक है। इसलिए हमेशा डेंसिटी क्या होगी भैया, पानी की हमेशा क्या होगी, कांस्टेंट होगी, सेम होगी। उसी तरह से समझो, जैसे हम लोग किसी, चलो बॉइलिंग पॉइंट ऑफ लिक्विड मान लेते हैं। अब कोई भी लिक्विड हो, चाहे तो एक बूंद हो, चाहे तो इतना बड़ा एक टैंक जितना लिक्विड हो, इसकी जो बॉइलिंग पॉइंट है वो तो फिक्स होगी ना। मान लेते हैं कि ये वाटर है तो 100 डिग्री सेल्सियस पे ये बॉयल होता था, ठीक है। तो ये एक बूंद लिक्विड हो चाहे वाटर हो, ठीक, आ रही बात समझ में, या फिर चाहे हम लोगों का एक टैंक जितना पानी हो, इसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो कैसा होगा, फिक्स होगा। आ रही बात समझ में, बोलो यहाँ तक क्या है, बात समझ में आ रही है। तो मेरी कहने का मतलब क्या है कि जो कोलिगेटिव प्रॉपर्टी होती है ना, ठीक है, वो पार्टिकल पर डिपेंड करती है। हम लोगों ने ये देखा जैसे डेंसिटी हो गया, बॉइलिंग पॉइंट हो गया, ये सब तो पार्टिकल पर डिपेंड नहीं कर रहा है, तो ये सब क्या है, नॉन कोलिगेटिव प्रॉपर्टी है। तो कोलिगेटिव प्रॉपर्टी क्या हो गई, the property which depends upon the number of particles, यानी पार्टिकल कितने हैं, इररेस्पेक्टिव ऑफ इट्स नेचर। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि पार्टिकल का नेचर कैसा है, ब-, अ, बताओ, ठीक है। वो किस चीज़ पे डिपेंड करती है कि भैया नंबर ऑफ पार्टिकल्स बढ़ गए कि कम हो गए कि ज़्यादा हो गए, यानी उन्हीं सब कोलिगेटिव, अ, उन्हीं सब प्रॉपर्टी को क्या कहा जाएगा, कोलिगेटिव प्रॉपर्टी बोला जाएगा। तो बस सिंपल से समझ जाओ कि colligative property directly proportional number of particles. आ रही बात समझ में? तो हमारी किताब में चार तरीके की कोलिगेटिव प्रॉपर्टी दिया गया है।
वन टू थ्री और ये फोर, इन चारों को हम लोगों को एक एक करके बारीकी से समझना है, ठीक है। ये देखो क्या है, relating lowering in vapour pressure, elevation in boiling point, depression of freezing point, osmosis या फिर ऑस्मोटिक प्रेशर, ठीक है। वैसे इसमें मेनली क्या है, ये हम लोगों का ऑस्मोटिक प्रेशर है। तो ये चार तरीके की क्या है भैया हम लोगों की कोलिगेटिव प्रॉपर्टी है, यानी कि ये चारों चीज़ें जो दिख रही हैं डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके हो जाएंगी, नंबर ऑफ पार्टिकल्स, यानी पार्टिकल्स के नंबर कितने हैं, दस है कि बीस है कि सौ है, हज़ार है, उस तरीके से ये सब भी डिपेंड करेगी, है ना। यहाँ तक आगे बात समझ में। तो चलिए अब एक एक करके बारी बारी से इन सबको समझते हैं। सबसे पहले इसको समझते हैं relative lowering in vapour pressure. देखो भाई ये इतना आसान है कि मैं एक ही बार बोलूँगा और एक ही बार में समझ जाओगे, ठीक है। थोड़ा सा दिमाग खोल के रखना। और ये सब जो कोलिगेटिव प्रॉपर्टी मैं अभी बता रहा हूँ ना, ये सब इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। देखो एक डायग्राम बना के मैं दिखाता हूँ, हालांकि इस तरीके का डायग्राम मैंने बना के दिखा दिया, लेकिन फिर से देखो ये हम लोगों का इतना बड़ा सा, ठीक है, कंटेनर है, इसमें हम लोगों का यहाँ तक मान लेते हैं कि क्या है, सॉल्वेंट, ठीक है, सॉल्वेंट भरा हुआ है। अच्छा एक चीज़ मुझे बताओ, यदि ये लिक्विड है, सिर्फ लिक्विड, ठीक है, तो इसका कोई ना कोई प्रेशर होगा, ठीक है, चलो उसको पी नॉट वन मान लेते हैं। और ये हम लोगों का क्या हो गया, pure vapour pressure of liquid one. बताओ क्या ये बात समझ में आ रही है? बोलो। मेरे कहने का मतलब क्या है कि हम लोगों का ये रहा सॉल्वेंट, ठीक है, तो भैया ये सॉल्वेंट क्या है, सिर्फ एक ही कंपोनेंट है, ठीक, तो इसका जो कुछ भी यहाँ पे वेपर प्रेशर क्रिएट होगा हम लोग उसको पी नॉट वन से दिखा रहे हैं। अब देखो इसमें हम लोगों ने क्या किया, कुछ नॉन वोलेटाइल पार्टिकल मिला दिया, यानी कि कौन सा सॉल्यूट मिला दिया, नॉन वोलाटाइल। अब पिछली वाली क्लास में मैं बता ही रखा हूँ कि नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट माने क्या है कि भैया इसकी वेपर बनेगी नहीं, ठीक है। चलो इसको हम लोग टू से दिखा रहे हैं, सॉल्वेंट को वन से दिखा रहे हैं, सॉल्यूट को टू से दिखा रहे हैं। तो अब बताओ कि इसमें क्या होगा, ये जैसे ही आएगा हम तो सनम डूबेंगे, तुम्हें भी लेके डूबेंगे, है ना। तो अब क्या होगा भैया कि इसकी जो वेपर बन रही थी पहले वाले सॉल्वेंट की, उसकी वेपर कम फॉर्म करेगी, यानी कि अब जब कम वेपर फॉर्म करेगी तो इसमें क्या होगा कि जो हम लोगों का वेपर प्रेशर था वो डिक्रीज कर जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। तो चलो उसको हम लोगों ने पी वन से दिखाया, ठीक है, पी वन से दिखाया। तो ये क्या है भैया, पार्शियल वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन, ठीक है। अब ये कॉमन सेंस लगा के बच्चे बता सकते हैं कि जो पी नॉट वन है ये ग्रेटर देन है पी वन से। बताओ क्या यहाँ तक बात समझ में आ रही है? तो अब बस आगे कहानी को बढ़ाया जाए तो जो चेंज इन प्रेशर आएगा वो कितना आएगा, बड़े वाले में से छोटे को माइनस कर लिया गया, आ रही बात समझ में, ठीक है। अब ये पी नॉट वन रहने दो और ये minus P one, P one की जगह राउल्ट्स लॉ लगाएँ तो क्या लिखेंगे, P naught one mole fraction of one, यानी कि इस पहले वाले कंपोनेंट का या सॉल्वेंट का, ठीक है, जो भी मोल फ्रैक्शन होगा और जो भी इसका प्योर फॉर्म में वेपर प्रेशर था उसको मल्टीप्लाई करके ये चीज़ को हम लोगों ने इससे क्या करा, सब्सटीट्यूट कर लिया। अरे भैया यही तो राउल्ट्स लॉ है, बताओ, ठीक है। तो आगे थोड़ा और इसको हम लोग बढ़ाएँ तो क्या कॉमन मिल गया, पी नॉट वन कॉमन मिल गया इन दोनों में, इस पूरे में देखो तो क्या कॉमन मिल गया, पी नॉट वन कॉमन मिल गया और ये वन माइनस एक्स वन मिल गया। बताओ क्या ये बात समझ में आ रही है? तो बस आगे देखो क्या हो गया, delta P equal to P naught one one minus X one, ठीक है। क्या इतनी बात समझ में आई है? अच्छा, अब एक चीज़ देखें जो कि मैं बता ही रखा हूँ, चलो आगे दिखाता हूँ, मिटा के दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ तक हम लोगों ने ये चीज़ समझ लिया, ये फॉर्मूला बताओ, ठीक, मिटा के दिखाता हूँ मैं। तो हम लोगों का यहाँ पे कितना आ चुका है, delta P equal to P naught one one minus X one, ठीक है। क्योंकि मैं दिखा रखा हूँ mole fraction of one component mole fraction of two component बराबर कितना आएगा, वन आएगा, बताओ। तो भाई यहाँ पर, यहाँ पर हम लोग देखें कि एक्स टू इक्वल टू कितना हो जाएगा, वन माइनस एक्स वन हो जाएगा। आ रही बात समझ में? तो ये जो वन माइनस एक्स वन दिख रहा है, इस पूरे के जगह हम लोग चाहें तो एक्स टू को रख सकते हैं। ये वाली वैल्यू देखो यहाँ से सब्सटीट्यूट करी जा सकती है। तो जो डेल्टा पी है ये पी नॉट वन हो गया और यहाँ पे कौन आ गया, एक्स टू आ गया। देखो बात को समझना, ये हम लोगों का क्या दिख रहा है, चेंज इन वेपर प्रेशर। यहाँ तक बात समझ में आ रही है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, relative lowering in vapour pressure. ये वेपर प्रेशर कम तो हुआ है लेकिन किसके रिस्पेक्ट में, पहले वेपर प्रेशर कितना था, पहले प्योर फॉर्म में वेपर प्रेशर कितना था भाई, पी नॉट वन था। तो बस इसको हम लोग क्या करने वाले हैं, पी नॉट वन से डिवाइड करने वाले हैं। पी नॉट वन से क्या करने वाले हैं, डिवाइड करने वाले हैं। देखो इस कॉन्सेप्ट को थोड़ा मैं समझा ही देता हूँ, ये है क्या, दूसरे कलर से।
देखो ये हम लोगों का चेंज इन वेपर प्रेशर दिख रहा है, ठीक, लेकिन यहाँ पे बात क-, क्या कही जा रही है, रिलेटिव लोअरिंग, रिलेशन की बात करी जा रही है ना। कम हो गया तो किसके रिस्पेक्ट में कितना कम हो गया, तो भैया इसके रिस्पेक्ट में कम हो गया, यानी कि पी नॉट वन से दोनों साइड हम लोगों को क्या करना है, डिवाइड करना है। तो डिवाइड करने के बाद, डिवाइड करने के बाद ये जो पूरा का पूरा दिख रहा है ना, इतना, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, relative lowering in vapour pressure. क्या ये बात समझ में आ रही है? तो बस हम लोगों का ये इससे डिवाइड होने के बाद क्या है, कट गया, ठीक है। तो हम लोगों को मिल कितना गया, delta P upon P naught one equal to कितना मिल गया, mole fraction of two solute, two component या फिर मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट। ये एक्स टू क्या है, मोल फ्रैक्शन ऑफ क्या है भैया, सॉल्यूट का ना। वन हम लोगों ने सॉल्वेंट को माना था, टू किसको माने थे, सॉल्यूट को माने थे। बोलो क्या ये बात समझ में आ रही? फिर से एक बार समझ जाओ, ये जो पूरी की पूरी वैल्यू दिख रही है यही क्या है हम लोगों का, relative lowering in vapour pressure, और ये किसके बराबर है, mole fraction of second solute. तो आगे थोड़ा हम लोग इसको और बढ़ाएँ तो क्या है भैया, मोल फ्रैक्शन ऑफ टू क्या हो जाएगा, N two divided by N one plus N two. ये तो मैंने बता ही रखा है, बोलो। तो बस क्या करो, इफ यदि यहाँ पर जो हम लोगों का ये एन टू है काफ़ी ज़्यादा कैसा हो जाए, छोटा हो जाए, ठीक है। जैसे मान लो एन वन कितना हो जाए, सौ हो जाए, ठीक है, हंड्रेड मोल हो गया, और ये zero point zero zero one mole हो गया। तो सौ में zero point zero zero one ये ऐड करोगे तो बहुत ज़्यादा कुछ यहाँ पे दिखेगा नहीं, ये आएगा कैसे, hundred point zero zero one. तो सौ और ये hundred zero point zero zero one ये बहुत कोई वैसा विशेष दिख नहीं रहा है। तो इफ़ यहीं आगे क्या कहा जा रहा है कि इफ़ जो हम लोगों का एन वन हो फार ग्रेटर, काफ़ी ज़्यादा हो, यानी कि एन वन हो कैसा, काफ़ी ज़्यादा देन एन टू, तो हम लोग आराम से इस एन टू को यहाँ पर एडिशन में से नेग्लिजिबल या फिर नलीफाई कर सकते हैं, ठीक। तो आगे देखो क्या मिलेगा हम लोगों को, यहाँ मिलेगा delta P upon P naught one equal to N two divided by N one. अरे भैया इसको हम लोगों ने क्या कर दिया, नेग्लेक्ट कर दिया। तो इसको और आगे सॉल्व करें तो क्या मिल जाएगा, एन टू माने क्या, W two upon M two, यही होता है। बताओ इस एन टू की जगह W two upon M two रख लिए, multiplied by, multiplied by M one, M one divided by W one. एक बार फिर से सारी चीज़ों को थोड़ा समझ लें हम लोग। फॉर्मूला देखो हम लोगों का ये जो आखिरी में आया है ना, यही इम्पोर्टेंट है, इसी को ध्यान में रखना है। क्या फॉर्मूला है भैया, चेंज इन वेपर प्रेशर ये दिख रहा है, ठीक है। ये प्योर लिक्विड जब था तो उसका वेपर प्रेशर, ठीक है, N two upon N one आ गया, यानी कि mole, mole of solute upon mole of solvent आ गया। आ रही बात समझ में।
अब मोल होता क्या है, वेट अपॉन मोलिकुलर मास, तो weight of solute divided by molecular mass of solute. N one की जगह हम लोग रखें तो ये जो एम वन दिख रहा है अपॉन डब्ल्यू वन दिख रहा है, यानी कि मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट और ये जो हम लोगों का दिख रहा है क्या, वेट ऑफ सॉल्वेंट, ठीक है। यही फॉर्मूला जो हम लोगों का बना है यही इम्पॉर्टेंट है। एक बार फिर से मैं इसको मिटा के दिखा देता हूँ। हम लोगों ने क्या समझा कि change in vapour pressure divided by किसके रिस्पेक्ट में भैया, इसके रिस्पेक्ट में। ये आया क्या निकल के, ये आ गया N two upon N one, ठीक है, यानी कि ये W two upon M two आ गया और मल्टी, अब देखो ये बच्चों को दिक्कत होगी तो ये है क्या, इसके नीचे डिवाइड में लिखोगे तो क्या लिखोगे, W one divided by M two, यही लिखोगे ना। तो जब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये क्या निकल के आएगा, delta P upon P naught one equal to, अब ये ऊपर जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो W two upon M two और ये multiplied by M one divided by M two, sorry M one, M one divided by W one. यही जो फॉर्मूला है ना, यही इंपॉर्टेंट है और इसी को ध्यान रखना है। क्या बात समझ में आ रही है? तो एक चीज़ समझो, ये एम टू क्या है, मोलर मास ऑफ सॉल्यूट। तो जब सारी चीज़ें पता हो अपने को, ठीक है, सारी चीज़ें पता हो तो मोलर मास बोले या फिर मॉलिक्यूलर मास ऑफ सॉल्यूट यहाँ से क्यों नहीं पता किया जा सकता है भाई, पता किया जा सकता है। तो ये है relative lowering in vapour pressure. एक बार वीडियो को रिवाइंड करके एक दो बार और अच्छे से देख लो, ठीक है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है और ये कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद जो हम लोगों की दूसरी कोलिगेटिव प्रॉपर्टी आती है, इसको हम लोग बोलते हैं एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट। देखो इसका मतलब है कि बॉइलिंग पॉइंट का बढ़ जाना, है ना, बॉइलिंग पॉइंट, एलिवेशन माने बढ़ जाना, बॉइलिंग पॉइंट का बढ़ जाना। देखो ये ग्राफ में समझते हैं हम लोग, या चलो इस तरह से एक डायग्राम बना के समझा देता हूँ मैं। देखो मान लो ये कंटेनर है, इस कंटेनर में हम लोगों का यहाँ तक लिक्विड भरा हुआ है, ठीक, लिक्विड भरा हुआ है। ऊपर से कौन सा प्रेशर लगेगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, जिसको हम लोग एटीएम बोलते हैं, एटीएम से दिखा रहा हूँ मैं, ठीक है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। अब ये जब बॉयल करेगा, ठीक है, बॉयल करने के बाद जब ये वेपर बनाएगा, ठीक है, तो वेपर बन जाएगा, तो अब ये कौन सी प्रेशर क्रिएट होगी यहाँ से, यानी नीचे से कौन सी प्रेशर ऊपर की तरफ जाने वाली है, वेपर प्रेशर। क्या ये बात समझ में आ रही है, है ना। नीचे से जब ये इसको हीट करेंगे तो इसके वेपर बनेगी, तो वेपर बनने के बाद कौन सा प्रेशर क्रिएट करेगा, वेपर प्रेशर। और ऊपर से इस लिक्विड पे कौन सा प्रेशर लग रहा है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। जब तक ये जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है बराबर वेपर प्रेशर रहेगा, ठीक है, बात समझना, जब तक हम लोगों का एटमॉस्फेरिक प्रेशर बराबर वेपर प्रेशर रहेगा तब तक ये लिक्विड क्या है कि बॉयल करता रहेगा। आ रही बात समझ में कि नहीं? लेकिन जैसे ही वेपर प्रेशर ज़्यादा हुआ एटमॉस्फेरिक प्रेशर से, यानी ये कैसा हुआ, ज़्यादा हुआ, तो अब यहाँ से वेपराइजेशन की फिनोमेना स्टार्ट हो जाएगी। अरे बोलो भाई, क्या ये लॉजिक चीज़ समझ में आ रही कि नहीं? ऐसा तो नहीं मैं पढ़ा कि मैं ही समझ जा रहा हूँ। मैं क्या कह रहा हूँ कि ऊपर से इस लिक्विड पे लगने वाला प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर, जब ये खुद हीट करोगे तो ये भी वेपर प्रेशर लगाएगा ना। जब तक एटमॉस्फेरिक प्रेशर और वेपर प्रेशर बराबर होंगे, बोलो ठीक है, तब तक क्या है कि ये लिक्विड बॉयल करेगा। लेकिन वेपर प्रेशर यदि ज़्यादा हुआ, जैसे ही ज़्यादा हुआ, तो अब वेपराइजेशन की फिनोमेना स्टार्ट हो जाएगी, है ना। यहाँ तक आ रही है सब बात समझ में? यानी कि हम लोग देख रहे हैं कि लिक्विड हम लोगों का कब तक बॉयल करेगा, बताओ। लिक्विड तभी तक बॉयल करेगा जब तक एटमॉस्फेरिक प्रेशर और वेपर प्रेशर कैसे होंगे, बराबर होंगे, ठीक। तो अब देखो होता क्या है कि ये रहा कंटेनर, ये हम लोगों का लिक्विड, ठीक, ये लिक्विड। अब जैसे ही अभी तक हम लोगों ने इसमें देखा था कि जब तक एटमॉस्फेरिक प्रेशर बराबर वेपर प्रेशर होगा तब तक क्या करेगा लिक्विड, तब तक लिक्विड क्या करेगा, बॉयल करेगा, है ना, बॉयल करेगा, ठीक है, ये बात है। लेकिन अब देखो जैसे होता क्या है, इसमें हम लोगों ने कुछ मिला दिया नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट, यानी कुछ ऐसी चीज़ मिला दिया, कुछ ऐसी चीज़ मिला दिया जिसकी वेपर बनती नहीं है। तो अब हम लोगों का वेपर प्रेशर कैसा है भैया, कम हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। बताओ क्या ये बात समझ में आ रही कि नहीं? जैसे ही हम लोगों ने इसमें कुछ बाहर से क्या मिला दिया, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट, तो भैया जैसे ही इसमें कुछ नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट मिलाओगे, ठीक है, तो क्योंकि इसका वेपर प्रेशर क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा, है ना। जब वेपर प्रेशर डिक्रीज कर जाएगा तो अब इसको बॉयल कराने के लिए, यानी कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर तक लाने के लिए अब हम लोगों को क्या है कि इसमें हीट देना पड़ेगा। क्या यहाँ तक बात समझ में आई? मेरे कहने का मतलब क्या है कि जब एटमॉस्फेरिक प्रेशर और वेपर प्रेशर क्या होंगे, बराबर होंगे, तो लिक्विड क्या करेगा, बॉयल करेगा, ठीक। लेकिन जैसे ही हम लोगों ने इसमें कुछ नॉन वोलेटाइल सॉलिड मिला दिया तो वेपर प्रेशर कैसा हो गया, कम हो गया। वेपर प्रेशर कम हो गया तो इसको एटमॉस्फेरिक प्रेशर तक लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इस लिक्विड की, लिक्विड को, लिक्विड की टेम्परेचर को या फिर लिक्विड में हीट को प्रोवाइड करना पड़ेगा। यहाँ तक बात समझ में आ गई। अब देखो ग्राफ में देखते हैं जो किताब में देख के समझा रहा है। देखो इधर है हम लोगों का वेपर प्रेशर, ठीक है, और जैसे ही ये वेपर प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे पहुंचेगा लिक्विड बॉयल करेगा, ठीक, ग्राफ में ये समझाया जा रहा है। तो ये वाला एक्सिस पे क्या है, वेपर प्रेशर कहाँ तक पहुंचाना है इसको, एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे पहुंचाना है। और इधर क्या दिखा रहा है, टेम्परेचर, ठीक है, टेम्परेचर बढ़ाई जाएगी इधर और वेपर प्रेशर इधर बढ़ता जाएगा। अरे सही है ना भाई, टेम्परेचर बढ़ाओगे लिक्विड का तो वेपर प्रेशर क्या करेगा, बढ़ता ही जाएगा। वेपर प्रेशर क्या है, बढ़ता ही जाएगा, टेम्परेचर प्रोवाइड करेंगे। आ रही बात समझ में? अब देखो ये वाला चीज़ जो हम लोगों का लाइन दिख रहा है, ठीक है, ये वाली लाइन जो कि टी नॉट बी से दिखा रहा है, टी नॉट बी से, ये सॉल्वेंट के लिए है, ठीक है, सॉल्वेंट के लिए, यानी कि जो सॉल्वेंट जिस टेम्परेचर पर बॉयल करता था वो टेम्परेचर कितना है, टी नॉट बी, और वहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो था हम लोगों का वेपर प्रेशर के बराबर हो जाता था, बताओ, ठीक। लेकिन अब किया क्या गया इसमें कि जैसे ही सॉल्यूशन बना दिया गया, ये देखो सॉल्यूशन बना दिया गया, ठीक है, सॉल्यूशन, तो सॉल्यूशन बनाने की वजह से इसका वेपर प्रेशर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। यहाँ पे आ गया ना सॉल्यूशन के लिए, वेपर प्रेशर देखो क्या है, कम हो गया। अब हम चाहते हैं कि इसका जो यहाँ पे वेपर प्रेशर दिख रहा है ये यहाँ पर जाए, तो क्या करना पड़ेगा हम लोगों को, टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। फिर से देखो, जो हम लोगों का सॉल्यूशन था, इस सॉल्यूशन में नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट मिलाने की वजह से वेपर प्रेशर क्या है इसका देखो कम हो गया, यहाँ पे आ गया है ना। अब हम चाहते हैं कि ये वापस से वेपर प्रेशर यहाँ पे आए, यानी वेपर प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर आए, तो टेम्परेचर को क्या है बढ़ाना पड़ेगा, तो यही क्या है बढ़ा रहा है यहाँ पे। कुल मिला जुला के मेरे कहने का मतलब क्या है, फाइनल बात जो अब मैं मैथमेटिकल बोलने वाला हूँ इतनी बकवास करने के बाद, कि प्योर सॉल्वेंट का जो बॉइलिंग पॉइंट था टी नॉट बी था, ठीक है, ये क्या है, प्योर सॉल्वेंट का बॉइलिंग पॉइंट, ठीक। ये, ये टीबी क्या है, टीबी क्या है भैया, boiling point of, boiling point of solution. और इस सॉल्यूशन में, सॉल्यूशन माने क्या, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को मिलाया गया, यानी कि एक ऐसा चीज़ मिलाया गया जिसकी वेपर नहीं बनती है। क्या ये दोनों टर्म समझ में आया? टी नॉट बी क्या है, प्योर सॉल्वेंट का बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। टीबी क्या है, बॉइलिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन। तो ऑब्वियस सी बात है कि ये जो टीबी है इस वाले से बढ़ी हुई चीज़ है, यानी कि जो टी नॉट बी दिख रहा है इससे बड़ा है क्या हम लोगों का सॉल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट। मैं यही समझाना चाह रहा था इतनी मेहनत करके कि जो, कि जो हम लोगों का इनिशियल बॉइलिंग पॉइंट था सॉल्वेंट का और जो बॉइलिंग पॉइंट है सॉल्यूशन का, बॉइलिंग पॉइंट का सॉल्यूशन कैसा है, ज़्यादा है, ज़्यादा है, ज़्यादा। यही बात मैं समझाना चाह रहा था। क्या ये बात समझ में आ गई? चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब थोड़ा सा मैथमेटिकल कुछ कैलकुलेशन कर लिया जाए। तो बस हम लोगों का यहाँ पे देखो, क्योंकि टीबी बड़ा है तो माइनस टी नॉट बी, ठीक है। ये होता कितना है, directly proportional molality of solution, ठीक है।
ये कहाँ से आया, क्यों आया, इसकी कोई आवश्यकता नहीं है, बस जानते रहो, ठीक है। ये वाली बात क्या समझ में आई है? तो मैं क्या समझा दूँ कि जो बॉइलिंग पॉइंट का जो चेंज होगा, है ना, बॉइलिंग पॉइंट का जो चेंज होगा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके हो गया, मोललिटी ऑफ सॉल्यूशन, ठीक है, मोललिटी ऑफ सॉल्यूशन। अब जैसा कि बच्चों को पता ही है, हम लोग इसको हटाते हैं तो एक कांस्टेंट आता है, तो जो हम लोगों का delta T B equal to एक कांस्टेंट आ गया के बी और ये मोललिटी ऑफ सॉल्यूशन। ये जो के बी दिख रहा है ना, ये कांस्टेंट है, ठीक है, और इसका नाम क्या होता है कांस्टेंट का, बॉइलिंग पॉइंट एलिवेशन कांस्टेंट, यानी के बी इक्वल टू क्या हो गया, बॉइलिंग पॉइंट एलिवेशन कांस्टेंट। अरे भाई समझ में आ रहा है कि नहीं यार, समझ जाना भाई, थोड़ा दिमाग लगाना पड़ता है, ठीक है, सस्ता पढ़ाई थोड़ी है, मेहनत लगती है। ये जो के बी है ये क्या है, बॉइलिंग पॉइंट एलिवेशन कांस्टेंट, और ये एम क्या है, मोललिटी ऑफ सॉल्यूशन। और यहाँ पे देखो क्या है भैया, ये चेंज इन बॉइलिंग पॉइंट, तो इसी को तो कहा जा रहा है कि elevation in boiling point, boiling point का बढ़ जाना। तो जो बॉइलिंग पॉइंट का जो बढ़ जाना है वो भी कैसा हो गया, कोलिगेटिव प्रॉपर्टी हो गया। कैसे, इस एम को हम लोग आगे बढ़ाएँ तो क्या होता है, के बी हो गया और ये number of moles of solute upon, upon mass of solvent, mass of solvent. तो बताओ ये जो डेल्टा टी बी दिख रहा है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके दिख रहा है, number of moles of solute, यानी इसको एन टू से दिखा देते हैं। चलो यहाँ पे एक और चीज़ मैं लिख ही देता हूँ मिटा के। तो हम लोगों ने देख लिया कि जो डेल्टा टी बी है वो हो गया के बी और मोललिटी ऑफ सॉल्यूशन। तो जो डेल्टा टी बी है वो क्या हो गया, के बी, ये N two upon mass of solvent, ठीक है, सॉल्वेंट, मास ऑफ सॉल्वेंट। तो अब साफ चीज़ देखो कि ये जो टी बी दिख रहा है, delta T B directly proportional moles of solute, यानी कि इस कंटेनर में जितना ज़्यादा हम लोग सॉल्यूट मिलाते जाएँगे, जितना ज़्यादा सॉल्यूट मिलाते जाएँगे, उतनी ही ये जो डेल्टा टी बी की वैल्यू है वो भी क्या होगी, बढ़ती जाएगी, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। यानी क्या रिलेशन दिख रहा है, delta T B directly proportional N two. क्या ये बात समझ में आई है, बोलो, ये बात आ रही है समझ में ना? यही फॉर्मूला हम लोगों को मेनली क्या है ध्यान में रखना है, ये वाला, ये वाला फॉर्मूला, ठीक है। तो वापस से हम लोग देखें, इसकी कोई हालांकि आवश्यकता नहीं, चलो मैं बता ही देता हूँ थोड़ा सा। जो हम लोगों का डेल्टा टी बी है ये है हम लोगों का के बी, ये N two upon mass of solvent, ठीक। इस एन टू को थोड़ा एक्सपेंड करें तो क्या आ जाएगा, डेल्टा टी बी के बी, और ये एन टू कितना हो जाएगा, W two upon M two, और ये अपॉन मास ऑफ सॉल्वेंट।
तो क्या ये मुझे बताओ कि जब डेल्टा टी भी पता हो, के भी पता हो, कांस्टेंट है, डब्ल्यू टू पता हो, यानी आने वाला सॉल्यूट का मास, मास ऑफ सॉल्वेंट पता हो, तो मॉलिक्यूलर मास ऑफ सॉल्यूट यहाँ एम टू पता किया जा सकता है, ठीक ना। मेनली यही वाला फॉर्मूला ध्यान रखना, ये सब तो आगे हम लोग अभी काम बढ़ाएँगे, ठीक ना। अच्छा, इसका जो एग्जाम्पल है या कहें कि इसकी कहाँ पर आवश्यकता होती है, कहाँ पर इसको साबित किया जाता है, देखो मैं समझा दूँ। प्रेशर कुकर होता है इस तरीके से, हमारे घर पे खाना पकता है, ठीक है ना, ऐसे ही होता है ना प्रेशर कुकर, ये सीटिंग, ठीक है। अब देखो प्रेशर कुकर में ये नीचे से हम लोगों का स्टोव हीट देने के लिए, ठीक है, नीचे से हीट देने के लिए। सपोज करो इसमें हम लोगों का यहाँ तक दाल भरी हुई है, ठीक है, हम लोग क्या बना रहे हैं इसमें, दाल या कुछ भी बना रहे हैं, ठीक है। अब देखो जैसे ही दाल बना रहे हैं और सपोज करो कि ये बॉयल कर रहा था टी वन टेम्परेचर पर, ठीक ना, ये बॉयल कर रहा था टी वन टेम्परेचर पर, लेकिन जैसे ही हम लोगों ने इसमें क्या किया, कुछ मान लो नमक को मिला दिया, ठीक है, नमक एन ए सी एल, तो क्योंकि एन ए सी एल क्या है, क्योंकि एन ए सी एल क्या है, नॉन वोलेटाइल है, ये आके इसी में पड़ा रहेगा, डिसॉल्व तो होगा नहीं, ठीक है, वेपर तो बने, सॉरी डिसॉल्व तो हो जाएगा, लेकिन इसकी वेपर क्या है, बनेगी नहीं, वेपर बनेगी नहीं तो इसके ये खुद इस पूरे प्रेशर कुकर के अंदर का क्या करेगा, वेपर प्रेशर कम करा देगा, डिक्रीज करा देगा। तो जैसे ही वेपर प्रेशर कम हो जाएगा तो अब हम लोगों को वेपर प्रेशर बढ़ाने के लिए टेम्परेचर क्या करना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा, टी टू बढ़ाना पड़ेगा। यानी कि जब हम लोगों का इस प्रेशर कुकर में बिना नमक वाली दाल में सिर्फ टेम्परेचर टी वन ही चाहिए था, लेकिन नमक मिला देने के बाद इस में वेपर प्रेशर कम हो गया, अब वेपर प्रेशर बढ़ाने के लिए टेम्परेचर टी टू लगाना पड़ेगा। तो जाहिर सी बात है कि अब इसमें ज़्यादा हीट जाएगी, तो ज़्यादा हीट जाएगी तो इसीलिए दाल क्या है, आसानी से पक जाती है। तो यहाँ पे भी टेम्परेचर जो टी टू है वो कैसा है, ज़्यादा है टी वन से। ये टी टू टेम्परेचर ज़्यादा क्यों हो भाई, क्योंकि वेपर प्रेशर कम होने की वजह से अब हम लोगों को ज़्यादा हीट देनी पड़ेगी। तो जो दाल को टी वन टेम्परेचर यानी कम टेम्परेचर मिल रहा था, अब क्या है, उसी पकने, दाल को पकने के लिए टेम्परेचर टी टू यानी ज़्यादा हीट मिलेगी, इसलिए दाल क्या है, आसानी से पक जाती है। कब, जब उसमें एन ए सी एल नमक मिला देते हैं तब। इस नमक के जगह कुछ भी मिला सकते हैं, ठीक है, ग्लूकोज, शुगर, ये सब कुछ भी मिला सकते हैं, ठीक ना, यानी कोई भी ऐसी चीज़, के सी एल भी मिला सकते हैं, कोई भी ऐसी चीज़ जो आकर इसके वेपर प्रेशर को कम कर दे, यानी जिसका खुद वेपर प्रेशर नहीं बनेगा और साथ-साथ इसके पूरे सॉल्यूशन के वेपर प्रेशर को क्या कर देगी, कम करा देगी, ठीक। तो ये हम लोगों का दूसरा कोलिगेटिव प्रॉपर्टी रहा। तीसरा चलते हैं, ये वाला। अब सेम चीज़, अब देखो सेम चीज़ मैं यहाँ समझा देता हूँ डायरेक्ट, ठीक है, अब इतना तमाशा करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक। देखो जैसे बॉइलिंग पॉइंट क्या हो रही थी, बढ़ जा रही थी, है ना, जो हम लोगों का टी नॉट बी था और ये जो टी बी था, टेम्परेचर बॉइलिंग पॉइंट क्या हो रही थी, बढ़ जा रही थी। कब? जब हम लोग उसमें क्या मिला दे रहे थे, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट, है ना, ये चीज़ थी। लेकिन फ्रीजिंग पॉइंट में क्या है कि भैया फ्रीजिंग पॉइंट हो जाती है कम, डिक्रीज, तो इसीलिए क्या है, डिप्रेशन ऑफ फ्रीजिंग पॉइंट। तो ये जो डिप्रेशन ऑफ फ्रीजिंग पॉइंट है ना, ये भी एक कोलिगेटिव प्रॉपर्टी, अभी देखेंगे कैसे। देखो ये वाला ग्राफ दिख रहा है एक्सिस और ये वाला ग्राफ दिख रहा है टेम्परेचर का, ठीक है, टेम्परेचर का। तो सबसे पहले हम लोग देखें, ये लिक्विड सॉल्वेंट दिख रहा है, ये वाला सेफ सॉल्वेंट। तो जो सॉल्वेंट का टेम्परेचर है वो यहाँ पे देखो कितना है, T naught, T naught F दिख रहा है, ठीक है, ये वाला टेम्परेचर, आ रही बात समझ में। लेकिन जैसे ही इसमें कुछ मिला दिया तो क्या बन गया, सॉल्यूशन बन गया, है ना। और मिलाया क्या है, वो चीज़ मिलाया है जिसकी वेपर नहीं बनेगी, है ना, नॉन वोलेटाइल चीज़ मिलाया है इसमें, नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस। तो सॉल्यूशन, तो सॉल्यूशन का देखो फ्रीजिंग पॉइंट क्या है, कम हो गया है ना, T, T F, T naught F से क्या हो गया, टी एफ हो गया, यानी कि ये टेम्परेचर क्या है, कम हो गया, यानी ये कुछ ऐसा है। देखो ये दिख रहा है टी नॉट एफ और यहाँ पे दिख रहा है कितना, टी एफ। ऑब्वियसली टेम्परेचर इधर बढ़ रहा है तो टी, टी एफ कैसा है, कम है, यानी ये कैसा है, कम है, ठीक। यहाँ पे जो पॉइंट दिख रहा है ये किसके लिए भैया, सॉल्यूशन के लिए, ठीक। यहाँ पे जो पॉइंट दिख रहा है ये किसके लिए भैया, सॉल्वेंट के लिए। तो सॉल्वेंट का फ्रीजिंग पॉइंट कैसा है, ज़्यादा है, सॉल्यूशन का फ्रीजिंग पॉइंट कैसा, कम है। यानी कि सॉल्वेंट मान लो कि 10 डिग्री सेल्सियस पर हो रहा था फ्रीज, ठीक है, जम रहा था, तो जैसे ही उसमें कुछ और चीज़ मिला दोगे तो मान लेते हैं कि हम लोग 2 डिग्री सेल्सियस पे आ गया, यानी कि सॉल्यूशन बनने के बाद उसके फ्रीजिंग पॉइंट क्या है, कम हो गई। क्या ये बात समझ में आई है भाई? तो बस डायरेक्ट अब आगे कहानी बढ़ाएँ हम लोग। तो जैसा कि हम लोगों ने देख लिया कि जो टी नॉट एफ है ये कैसा है, डिक्रीज कर गया, टी एफ कैसा है, बड़ा है, ठीक। उल्टा हो गया क्या, टी नॉट एफ कैसा है, बड़ा है, और ये टी एफ कैसा है, छोटा है। तो बस बड़े में से छोटे को माइनस किया जाए तो चेंज इन फ्रीजिंग पॉइंट पता चलेगा, ठीक है। चेंज इन फ्रीजिंग पॉइंट वापस ये directly proportional molality of solution, ठीक है। तो जो हम लोगों का चेंज इन फ्रीजिंग पॉइंट आ जाएगा directly proportional molality of solution, ठीक है। मोलरिटी मत समझ आना, मोललिटी है। तो भैया जब delta T F equal to क्या हो जाएगा, के एफ कांस्टेंट आएगा, इसको हटाएँगे तो बताओ, इसको हटाएँगे तो क्या आएगा, एक कांस्टेंट आएगा, और मोलरिटी को एम से दिखा रहे हैं। अब इस मोलरिटी को हम लोग चाहें तो आगे रख लें यहाँ पे, तो क्या हो गया, के एफ, वैसे यही फॉर्मूला याद रखना है, ठीक है, छोटा सा फॉर्मूला, इतना सही है ना, यही फॉर्मूला। तो के एफ हो गया, और मोलरिटी माने क्या हो गया, number of moles of solute divided by mass of solvent, ठीक है, मास ऑफ सॉल्वेंट। तो हम लोग देखें कि जो हम लोगों का डेल्टा टी एफ है ये हो गया क्या, K F number of moles of solute divided by mass of सॉल्वेंट। तो मुझे एक चीज़ बताओ कि क्या ये जो चेंज इन फ्रीजिंग पॉइंट दिख रहा है ये directly proportional number of moles of solute हो गया? तो इसीलिए क्या है, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट भी क्या है, कोलिगेटिव प्रॉपर्टी है। क्यों? क्योंकि ये नंबर ऑफ मोल्स पे यानी नंबर ऑफ पार्टिकल्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, डिपेंड करती है। आ रही बात समझ में? ये जो के एफ दिख रहा है ना, के एफ मिटा के दिखाते हैं, ये जो के एफ दिख रहा है एक तरीके का कांस्टेंट है और इसका नाम क्या होता है, फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन कांस्टेंट, ठीक है, लिख देते हैं यहाँ पे फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन कांस्टेंट, ठीक है, यही है इसको। तो ठीक है, इसमें यही सारी बातें थी। और उसी तरीके से इसमें भी वही कहा जाएगा कि हम लोग मॉलिक्यूलर मास यहाँ से पता कर सकते हैं, कैसे, कि जो डेल्टा टी एफ है वो इक्वल टू के एफ और ये number of moles of solute upon mass of solvent है, ठीक, यानी चलो एम वन कर लेते हैं इसको। तो जो डेल्टा टी एफ है वो कितना हो जाएगा, के एफ हो जाएगा। इसको हम लोग और आगे बढ़ाएँ तो क्या हो जाएगा, W two upon M two हो जाएगा और ये one upon mass of solvent. तो सारी वैल्यू दी गई हो, ठीक है, सारी वैल्यू दी गई हो, ये पता हो, ये पता हो, ये पता हो, ये पता हो, तो ये हम लोगों का एम टू क्या है यहाँ से निकाल सकते हैं। किताब में देखोगे बच्चों लोग तो ऊपर वन थाउजेंड लिखा हुआ, ठीक है, तो ये वन थाउजेंड है तो नीचे क्या है ये हम लोगों का ग्राम में हो जाएगा, लेकिन हम लोग इसको किलोग्राम में मान रहे हैं तो इसीलिए यहाँ पे आगे कुछ, अ, मल्टीप्लाई नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो यही वाला फॉर्मूला ध्यान रखना। अरे भाई ये सब बहुत आसान है भाई, वीडियो को रिवाइंड करके एक बार देख लेना, ठीक है, अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, ऑस्मोटिक प्रेशर। पहले समझेंगे ऑस्मोसिस को, फिर उसके बाद समझेंगे ऑस्मोटिक प्रेशर को, ठीक है। ये चौथा कोलिगेटिव प्रॉपर्टी। देखो ये जो सबसे पहले समझते हैं ऑस्मोसिस क्या चीज़ होती है। ऐसे किताब में एक डायग्राम बना के दिखाया गया, पहले इसको समझेंगे, उसके पहले मुझे एक बात बताओ। मान लो ये तुम्हारा कोई कंटेनर है और तुम्हारे पास चना, ग्राम होता है ना, ग्राम, ग्राम माने क्या होता है, चना, ठीक है। हम लोग देखे होंगे कि ये हम लोगों का इतना पानी भरा हुआ था, ठीक है। रात को या फिर शाम को छोटे-छोटे चने पानी में भिगो देते हैं तो सुबह हम लोग देखते हैं कि वाह चमत्कार हो गया, <laughs> चमत्कार हो गया, गंगाधर ही शक्तिमान है। यानी कि ये जो छोटे-छोटे चने थे वे कैसे बन जाते हैं, काफ़ी बड़े-बड़े बन जाते हैं ना, बड़े-बड़े फूल जाते हैं, स्वेलिंग हो जाती है। तो ये कोई छोटा बच्चा भी बता देगा कि जो पानी था वही पानी इस चने के अंदर चला गया है, है ना। ये कोई बहुत तोप जैसी चीज़ नहीं है। जो चना था छोटा था, चना बड़ा बन गया। इसका मतलब क्या है कि जो पानी था, वाटर था, वाटर के मॉलिक्यूल्स इसके भीतर चले गए और चना हम लोगों का कैसा है, बड़ा हो गया। तो भैया यही तो ऑस्मोसिस है, द मूवमेंट ऑफ वाटर या फिर the movement of solvent from फ्रॉम कहाँ पे, किधर की तरफ, जहाँ पे सॉल्यूट का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है, जहाँ पे सॉल्यूट का कॉन्सेंट्रेशन कम है, तो कम से ज़्यादा की तरफ। यानी कि इसमें जो पानी था, ठीक है, पानी कहाँ चला गया, सॉल्यूट में चला गया, है ना, पानी कहाँ है, सॉल्यूट में चला गया। तो बस यही समझ जाओ, the movement of water into solute, into solute, यही क्या है, ऑस्मोसिस। अब कई बच्चे कूदते हुए आ जाएँगे, सर सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन आपने तो बोला ही नहीं। भाई अभी मैं बोलने वाला हूँ, ठीक है। ये जो चने की जो ऊपर की कवरिंग होती है, ये होती कैसी है, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, ठीक है। बायोलॉजी में बच्चों को काफ़ी अच्छे से पढ़ाया जाता होगा, फिर भी देख लेते हैं हम लोग। Semi permeable membrane, semi permeable membrane का मतलब होता है कि कुछ चीज़ें आ सकती हैं जा सकती हैं। सेमी माने आधा, ठीक है, परमिएबल माने परमिटिविटी, आधा आना जाना, ठीक है, परमिशन देना, अलाउ करना। तो यहाँ से कुछ चीज़ें आएँगी कुछ चीज़ें जाएँगी, आदान प्रदान, तो उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। ऑस्मोसिस एक बार फिर से फाइनली समझ जाओ। ऑस्मोसिस क्या होता है, the movement of solvent from lower concentration to higher concentration of solute, यानी कि सॉल्वेंट का उधर की तरफ जाना जहां पे सॉल्यूट ज़्यादा है, through semi permeable membrane is called osmosis. अब देखो किताब की बात समझे, ये हम लोगों का जो दिखा रहा है ये क्या है, हम लोगों का सॉल्वेंट है, ठीक, और ये जो ऐसे करके टांग के दिखा रहा है ये क्या है, सॉल्यूशन है, ठीक। इसको कवर किससे किया गया है, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से, ठीक है, एसपीएम से, इससे कवर करके रखा गया है। अब देखो होगा क्या फाइनली, इसमें पानी इतना था नहीं, ठीक है, इसमें इतना नहीं था, लेकिन जैसे ही अब पानी क्या करा, इसमें जाने लगा, बताओ, यानी ऑस्मोसिस की प्रोसेस होने लगी। तो ऑस्मोसिस की प्रोसेस होने लगेगी, ऑस्मोसिस की प्रोसेस जब होने लगेगी तो इसका साफ मतलब है कि पानी के लेवल इसमें क्या है, बढ़ते जाएगा, बढ़ना शुरू करेगा। आ रही बात समझ में? ये चीज़ जो दिखा रहा है pi equal to H P G, ठीक है, पी माने डेंसिटी है और एच माने हाइट और जी माने ग्रेविटी, यही बता रहा है कि यहाँ पे जो ऊपर से प्रेशर लग रहा है ना, प्रेशर, ठीक है, ऑस्मोटिक प्रेशर, वही इतना है। इसकी देखो ये जो लिखा है ना, इसकी आवश्यकता नहीं, इसको मत जानो, ठीक है, ये फिजिक्स का चीज़ है, यहाँ पे नहीं जानना है। हम लोग क्या समझने वाले हैं, फिर से एक बार सुनो। यहाँ से पानी इसमें जाना शुरू किया, ठीक है, या फिर सॉल्वेंट जाना शुरू किया, तो इसमें सॉल्वेंट का लेवल क्या है, देखो बढ़ने लगा, तो यही क्या है, ऑस्मोसिस है। क्या ये बात समझ में आ रही है? इस ऑस्मोसिस पर, इस ऑस्मोसिस के फिनोमिना में जो भी यहाँ पर प्रेशर क्रिएट हो रहा है उसी को क्या बोलते हैं, ऑस्मोटिक प्रेशर बोलते हैं। वापस से किसी और डायग्राम में देखते हैं, अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ देखो, भाई देखो मैं समझाने बिना मानूँगा नहीं, है ना, <laughs> समझाए बिना तो मैं मानने वाला हूँ नहीं, उसके लिए तौर तरीके बदलने पड़े, ठीक है, बदला जाएगा, देखा जाएगा। यहाँ पे देखो बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये हम लोगों का सॉल्वेंट है, ये सॉल्यूशन है, ठीक। सॉल्यूशन है तो इसका मतलब क्या है कि इसमें सॉल्यूट भी है और सॉल्वेंट भी है, तभी ना सॉल्यूशन बनता है भाई, ठीक है। तो इसमें दोनों चीज़ें, यहाँ पे सिर्फ सॉल्वेंट है, इन दोनों को जोड़ के रखा है और यहाँ पे एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन कुछ लगाया है, यानी कि यहाँ से कुछ आदान प्रदान हो सकता है, कुछ चीज़ें इधर से, कुछ चीज़ें इधर से आ सकती हैं, जा सकती हैं, ठीक ना। यानी कि कुछ इधर से चीज़ें आएँगी, कुछ इधर से चीज़ें जाएँगी, उसी को हम लोग सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन या फिर एसपीएम बोल रहे हैं, दिखा रहे हैं। अब देखो हुआ क्या, जाहिर सी बात है सॉल्वेंट क्या करेगा, इधर से भागना शुरू करेगा, ठीक है, इधर, क्या ये बात समझ में आ रही है, बोलो, इधर से भागना शुरू करेगा, है ना भाई, यही क्या है, यही प्रोसेस क्या है, ऑस्मोसिस हो गया, ठीक। अब ठीक है, नेचुरल सी बात है कि इधर भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा था पी एटीएम, इधर भी यानी इस वाले कंटेनर पर भी पी एटीएम एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा था, लेकिन ऑस्मोसिस की जो डायरेक्शन है वो इधर से इधर है, है ना, राइट से लेफ्ट की तरफ। ऑस्मोसिस की जो डायरेक्शन है वो इधर से इधर है, यानी कि कोई ना कोई प्रेशर यहाँ पे क्रिएट हुआ है जो इधर से इधर की तरफ लग रहा है, इसीलिए जो यहाँ पे पानी का बहाव है या सॉल्वेंट का बहाव है, फ्लो है, वो कहाँ से कहाँ हो रहा है, राइट से लेफ्ट, यानी कि इधर से इधर की तरफ हो रहा है, ठीक। तो यदि हम लोग इस वाले कंटेनर पर, इस वाले कंटेनर पर इधर कोई एक एक्स्ट्रा प्रेशर लगा दें कि ये जो हम लोगों का लिक्विड इधर से इधर बहते हुए आ रहा था ये रुक जाए, ठीक है, रुक जाए, यानी कि ये ऑस्मोसिस की प्रोसेस हो ही नहीं, रुक जाए, तो उसी को हम लोग क्या बोलेंगे भैया, ऑस्मोटिक प्रेशर। ऑस्मोटिक प्रेशर एक बार फिर से समझते हैं, ये हम लोगों की जो प्रोसेस हो रही है, क्या हो रही है, ऑस्मोसिस, ठीक, यहाँ तक समझ में आ रहा है, ये प्रोसेस क्या है, ऑस्मोसिस। इस ऑस्मोसिस की प्रोसेस को रोकने के लिए इस कंटेनर पर जितना भी प्रेशर लगाया गया पाई, वही पाई क्या है हम लोगों का, ऑस्मोटिक प्रेशर। बस ये समझ जाओ कि जहाँ भी ऑस्मोसिस होती है उस प्रोसेस को रोकने के लिए जितना प्रेशर की आवश्यकता पड़ती है उसी को ही हम लोग क्या बोलते हैं, ऑस्मोटिक प्रेशर बोलते हैं, ठीक ना। आगे बात समझ में। तो यही बताया जा रहा है कि इधर भी पी ए टी एम लग रहा है, पी ए टी एम लग रहा है, ठीक है, लेकिन ऑस्मोसिस इधर से हो रही है तो डायरेक्शन इधर है, तो यहाँ पे एक्सटर्नल प्रेशर यहाँ लगाना पड़ेगा इस प्रोसेस को रोकने के लिए, रोकने के लिए, ठीक। तो वही जो पाई दिख रहा है हम लोगों का क्या है, ऑस्मोटिक प्रेशर, ठीक। मेरे ख्याल से अब बातें समझ में आ गई होंगी। देखो कुछ चीज़ें ये डेफिनेशन के तौर पे दी गई हैं, आइसोटोनिक, ठीक है, हाइपरटोनिक और हाइपोटोनिक।
हाइपरटोनिक एंड हाइपोटोनिक। देखो होता क्या है, बहुत ही आसान है, एक ही बार में समझ में आएगा, ठीक है, ध्यान से सुनना। आइसोटोनिक माने क्या होता है कि मान लो जैसे अभी इसी ग्राफ में मैं दिखा दूं, ये वाला, ठीक है, मान लो कि इसमें सॉल्यूशन का कॉन्सेंट्रेशन और इसमें सॉल्यूशन का कॉन्सेंट्रेशन क्या है, बराबर बराबर, ठीक है। तो क्या यहाँ पे ऑस्मोसिस होगी? नहीं होगी, है ना, ऑस्मोसिस नहीं होगी। तो इस तरीके के जो सॉल्यूशन होते हैं ना, इसको क्या कहा जाता है, आइसोटोनिक सॉल्यूशन। आइसोटोनिक सॉल्यूशन, आ रही बात समझ में? आइसोटोनिक सॉल्यूशन माने क्या है कि जहां पर भैया ऑस्मोसिस की प्रोसेस ही नहीं हो रही, क्यों? क्योंकि वहां पर जो सॉल्यूशन एक दूसरे से मिलजुल रहे हैं, ठीक है, उनके, अ, बीच में कोई डिफरेंस वगैरह है नहीं, ठीक ना, दोनों का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो कैसा है, सेम है, ठीक। तो ये हम लोगों का हो गया आइसोटोनिक सॉल्यूशन। अब आता है हाइपरटोनिक सॉल्यूशन। देखो हाइपरटोनिक सॉल्यूशन माने क्या है कि जैसे यहाँ पर एक किताब में दिया गया है, मान लेते हैं हम लोगों के पास यहाँ पर कोई लिक्विड भरा हुआ है, ठीक है, ये पूरा लिक्विड भरा हुआ है, और इसमें हम लोगों ने मान लो कोई सेल रख दिया है, इतना छोटा सा सेल, सेल होता है ना, cell is the structural and functional unit of life, biology वाला सेल, ठीक है, बायोलॉजी वाला सेल हम लोगों ने रख लिया यहाँ पे। तो अब देखो होगा क्या कि अब होगा क्या कि इसके भीतर जो कुछ भी वाटर है वो निकलकर इस लिक्विड में आ जाएगा, ठीक है, इस लिक्विड में आ जाएगा। तो ये जो सेल बड़ी सी हम लोगों की दिख रही है, सेल कैसी हो जाएगी, छोटी हो जाएगी। क्यों? क्योंकि इसके भीतर का पानी कहाँ है, इसके भीतर का जो पानी कहें या फिर जो सॉल्वेंट कहें वो निकल कर बाहर आ गया। तब उस कंडीशन में ये वाला जो सॉल्यूशन दिख रहा है ना, इस सॉल्यूशन को हम लोग क्या बोलेंगे, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन बोलेंगे, हाइपरटोनिक, ठीक है। तो यहाँ पे जो हम लोगों की सेल जो फुली हुई थी, स्वेलिंग थी, वो कैसी हो गई, श्रिंक हो गई, सिकुड़ गई, है ना, सिकुड़ गई हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में। हाइपोटोनिक ठीक इसका रिवर्स, हाइपोटोनिक क्या हो जाएगा, ठीक इसका रिवर्स। ये हम लोगों का लिक्विड भरा हुआ है, ठीक है, लिक्विड कहें या सॉल्यूशन कहें, इसमें हम लोगों ने मान लो छोटे सेल को रख दिया, ठीक है, कोई छोटी सेल रख दिया, तो अब क्या होगा कि इसका लिक्विड इसके भीतर आ जाएगा, तो ये जो छोटी सेल है वो कैसी हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी, है ना, श्रिंक हुई, जो छोटी सी थी वो कैसी हो गई, स्वेलिंग हो गई। तो ये वाला जो सेल है, अ, सो, अ, ऐसा होने पर ये जो सेल ऐसी बड़ी हो गई है, ये वाला जो सॉल्यूशन है अब ये क्या कहलाएगा, हाइपोटोनिक सॉल्यूशन कहा जाएगा। देखो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं ऑस्मोसिस की किताब में, ठीक है, उसको देख लेते हैं हम लोग। देखो भैया, जो आम होता है उसमें खूब ढेर सारा नमक मिलाया जाता है, ठीक है। क्यों मिलाया जाता है? ताकि ऑस्मोसिस होने के लिए। कैसे? मान लो हम लोगों का आम इतना बड़ा था जब अचार बना रहे थे, ठीक है, पिकल, पिकल माने क्या होता है? अचार। आम इतना बड़ा था, अब इसको हम लोगों ने कहीं पे रखा है, ठीक है, कंटेनर में, और इसमें खूब ढेर सारा नमक मिला दिया, नमक मिला दिया, तो अब क्या होगा? ऑस्मोसिस होगी, और इसके भीतर वाटर जो कुछ भी था वो सब सॉल्यूट में, यानी कि नमक की तरफ आएगा भाग के, बताओ आएगा कि नहीं? तो जो हम लोगों का इतना बड़ा आम था वो आम कैसा हो जाएगा? थोड़ा छोटा हो जाएगा, यानी अचार बन जाएगा। आ रही बात समझ में? तो यही कहा जा रहा है कि भैया आम से अचार बनाने के लिए ऑस्मोसिस की कहानी होती है, ठीक। उसके बाद एग्जाम्पल है कि कुछ हम लोगों का, कुछ हम लोगों का यहाँ पे क्या है, सूखे हुए फूल होते हैं, ठीक है, इसको जब फ्रेश वाटर में रख दिया जाता है तो ये वापस से क्या हो जाता है भैया, पूरा फूल जाता है ना, फूल जाता है, ठीक, क्योंकि वाटर को क्या करेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा। उसी तरह से उसके नीचे वाली भी बात वही बताई जा रही है कि जो सूखा हुआ गाजर होता है, ठीक है, पूरी तरीके से जब इसको हम लोग फिर से पानी में रख देते हैं तो फिर से ये क्या है, फूल जाता है। अभी ब्लड सेल वाला मैंने बता ही दिया था, ठीक है, ब्लड सेल वाला अभी तो मैंने बताया था सेल का कि इसके जो वाटर लॉस हो जाते हैं, ठीक है, तो इसीलिए क्या है, ये सिकुड़ जाती है, श्रिंक कर जाती है, है ना, ठीक है, कोलैप्स माने सिकुड़ जाना, ठीक। देखो एक चीज़ ये काम की है कि जो बहुत सारे लोग होते हैं ना, जो खुद बहुत सारा सॉल्टी या फिर मीठा इस तरह से कुछ खाते हैं, मीठा मतलब कोई नमक जैसी चीज़ हो गई या कोई शुगर जैसी चीज़ हो गई, बहुत ज़्यादा खाते हैं, तो इस, इसका मतलब है कि उनके बॉडी में क्या है कि शुगर या फिर सॉल्ट काफ़ी ज़्यादा कंटेन रहती है, भीतर रहती है, तो इनके भीतर वाटर भी कैसा रहेगा, रिटेन रहेगा, बचा रहेगा। क्यों? क्योंकि इनके भीतर बॉडी में क्या है, सॉल्यूट है, तो सॉल्यूट होने की वजह से क्या है भैया, ये खुद वाटर लॉस नहीं होगा, तो वाटर लॉस नहीं होगा तो इनके शरीर क्या है, फूल जाती है, बड़ी सी स्वेलिंग हो जाती है। तो यही देखो क्या कह रहा है, वो एक बीमारी है, उसको क्या बोलेंगे, एक डिजीज़ बोलें या कुछ ऐसे समस्या बोलेंगे, ईडीमा बोला जाता है। ईडीमा क्या है भैया, तुम चीनी खाओ, नमक खाओ, खूब खूब खाओ, तो खूब खाने की वजह से तुम्हारी बॉडी में क्या है, सॉल्यूट है, तो सॉल्यूट रहेगा तो तुम्हारा वाटर लॉस कैसा होगा, कम होगा, है ना। वाटर लॉस कम होगा तो वो जो समस्या है उसको क्या कहेंगे हम लोग, एडिमा कहेंगे, ठीक। तो इसलिए चीनी वगैरह बहुत ज़्यादा नहीं खाना चाहिए हिसाब से। फिर कह रहा है कि भैया जो हम लोगों का ट्री होता है, एक बड़ा सा पेड़ होता है इस तरीके से, ठीक है, पेड़, और नीचे हम लोगों का ये क्या होता है, रूट। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि जो, अ, रूट से जो पानी ऐसे भागते भागते यहाँ पे पत्तियों में जाता है, वो भी क्या होता है, ऑस्मोसिस के थ्रू ही होता है, ठीक। उसके बाद एक और चीज़ यहाँ पे आखिरी वाली बताई जा रही है कि सेम चीज़, जैसे हम लोगों का मान लो ये एक मांस का टुकड़ा है इतना, ठीक है, है ना, मांस का टुकड़ा कहें या फिर अचार बोले या कुछ भी, हम लोग देखते हैं कि अचार में कुछ ज़्यादा ही नमक रहता है, है ना, नमक ज़्यादा ही रहता है। तो मान लो कि इधर हम लोगों ने नमक को ज़्यादा मिला दिया, ये नमक है पूरा एन ए सी एल, ठीक, और ये हम लोगों का मांस का टुकड़ा बोले या कोई फल का टुकड़ा बोले या अचार बोले, कुछ भी है। अब देखो क्या होगा, मान लेते कि कोई बैक्टीरिया आया और ये बैक्टीरिया है, ठीक है, ये छोटा सा क्या है, बैक्टीरिया। अब मुझे बताओ कि ये बैक्टीरिया आया तो ये क्या करेगा भैया, इस अचार को या मांस के टुकड़े को क्या करेगा, ख़राब करेगा। लेकिन इस बैक्टीरिया में वाटर होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे नमक की कॉन्सेंट्रेशन कहें कैसा ज़्यादा है, तो बैक्टीरिया के भीतर जो पानी था ना वो सारा का सारा पानी क्या हो जाएगा, आके इसमें मिल जाएगा। कहाँ पे, एन ए सी एल में। और ऑस्मोसिस की प्रोसेस तो यही है कि जो भी हम लोगों का वाटर, अ, कॉन्सेंट्रेशन जहाँ, जहाँ पर ज़्यादा होगी वो वहाँ से भागते भागते कहाँ आएगी, सॉल्यूट में आएगी, यानी इस वाले एन ए सी एल में आएगी। तो भैया जब बैक्टीरिया हम लोगों का जो इतना बड़ा फूला हुआ सा था वो बैक्टीरिया कैसा हो जाएगा, चिपटा हुआ जाएगा, श्रिंक हो जाएगा। और <coughs> सॉरी, और बिना, बिना वाटर के तो ये बैक्टीरिया क्या है, मर जाएगा, है ना। यानी बैक्टीरिया जो हम लोगों का इतना बड़ा दिख रहा था वो बैक्टीरिया इतना ही रह गया, क्यों? क्योंकि इसका क्या हो गया, वाटर लॉस हो गया, है ना, वाटर लॉस, तो इसीलिए क्या है, बैक्टीरिया मर जाता है, ठीक है। <laughs> आ रही बात समझ में है कि नहीं, है ना। तो यही बताया जा रहा है इसमें, इतने सारे कुछ एग्जाम्पल किताब में दिए गए थे, एक बार वीडियो को रिवाइंड करके इस एग्जाम्पल को जानते रहना, देख लेना, ठीक ना। एक और चीज़ देखो, यहाँ पे काम की चीज़ आती है रिवर्स ऑस्मोसिस और वाटर प्योरिफिकेशन, ठीक है। बहुत ही आसान, एक ही बार में समझ में आ जाएगा, ये इतना सस्ता है, इसमें कुछ लॉजिक ही नहीं है। देखो यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं, ये हम लोगों का फ्रेश वाटर है और ये सॉल्ट वाटर है। सॉल्ट वाटर माने क्या है कि ये सॉल्यूशन है, ठीक है, और इन दोनों को सेमी परमेबल मेम्ब्रेन से जोड़ दिया गया। तो जनरली बताओ ऑस्मोसिस किधर होनी चाहिए, इधर की तरफ होनी चाहिए या फिर इधर की तरफ होनी चाहिए, यानी इधर होनी चाहिए या फिर इधर होनी चाहिए, बताओ। जहां पर सॉल्ट ज़्यादा होगा, ऑस्मोसिस में क्या होता है कि सॉल्यूशन जहां पे ज़्यादा होगा सॉल्वेंट या फिर वाटर उधर की तरफ भागेगा थ्रू सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। तो स्वाभाविक है कि यहाँ पर क्या है भैया, फ्रेश वाटर है, यानी कि ये क्या है, सिर्फ सॉल्वेंट है, और सॉल्ट वाटर माने क्या, इधर सॉल्यूशन है, ठीक। तो सॉल्वेंट से पानी क्या है, इधर भागेगा। बताओ जनरली ऑस्मोसिस यही होनी चाहिए, है कि नहीं। और यही जो प्रेशर क्रिएट हो रहा है, ठीक है, इस ऑस्मोसिस को रोकने के लिए उसी प्रेशर को हम लोग क्या कहते हैं, ऑस्मोटिक प्रेशर, जिसको हम लोग पाई से दिखाते हैं। मेरे ख्याल से एक चीज़ क्या है छूट गई क्या, हाँ एक चीज़ अभी छूट गया, अभी मैं बताता हूँ, ठीक है। पहले अब इसको देख लेते हैं, इसको देख लेते हैं पहले, ठीक है। छोटा सा फॉर्मूला छूट गया है। तो यहाँ पे क्या होगा कि भैया ये ऑस्मोसिस की जो प्रोसेस है, ठीक है, इधर से इधर की तरफ होगी, बताओ, है ना, और ठीक इसके बराबर प्रेशर लग जाए कि इस ऑस्मोसिस को रोक दी जाए, तो उसी को क्या बोलते हैं, पाई इक्वल टू क्या, ऑस्मोटिक प्रेशर बोलते हैं इसको, ठीक है, ऑस्मोटिक प्रेशर बोलते हैं, है कि नहीं। यानी कि हम लोगों ने इधर से पिस्टन लगा के कुछ प्रेशर को क्रिएट किया, तो ये जो प्रोसेस थी ये क्या है, रुक गई, लेकिन इधर प्रेशर और बढ़ा दो, है ना, और बढ़ा दो, यानी कि जो हम लोगों का ये प्रेशर दिख रहा है, पी दिख रहा है या फिर जो पाई दिख रहा है, इससे भी ज़्यादा प्रेशर यदि लगा दिया जाए तो ये प्रोसेस जो इधर हो रही थी अब वो प्रोसेस क्या हो जाएगी, इधर हो जाएगी, रिवर्स हो जाएगी, है ना, रिवर्स हो जाएगी। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, रिवर्स ऑस्मोसिस कहते हैं। और इसका इस्तेमाल कहाँ किया जाता है, वाटर प्योरीफिकेशन में। जो आमतौर पे जो, अ, समुद्र के किनारे लोग होते हैं, ठीक है, नमक वाला पानी तो वो पियेंगे नहीं, है ना, उन्हें क्या, क्या चाहिए, फ्रेश वाटर चाहिए, तो वहाँ पर ये सिस्टम लगाया जाता है। क्या किया जाता है, एक कंटेनर में साफ पानी और एक कंटेनर में नमक वाला पानी, ठीक है। ऑस्मोसिस इधर से इधर ही होगी, लेकिन इधर प्रेशर लगा दो इस पर तो ऑस्मोसिस क्या है, रुक जाएगी, ये प्रोसेस रुक जाएगी। लेकिन और ज़्यादा प्रेशर लगा दो तो रिवर्स ऑस्मोसिस, यानी इसमें जो भी पानी का मॉलिक्यूल है वो सब इधर बहने लगेगा, भागने लगेगा, और यहाँ से क्या है, पानी निकाल लो और इसको पीना शुरू कर दो, ठीक है। तो रिवर्स ऑस्मोसिस और ये वाटर प्योरिफिकेशन। देखो जो चीज़ छूट गई है थोड़ी सी फ्लो में इधर निकल गए हम लोग। यहाँ पर ऑस्मोटिक प्रेशर हम लोगों ने देख लिया था, ये एक्चुअली में होता कितना है, ये होता है pi equal to C R T, ठीक है, सी आर टी। सी क्या है भैया, मोलैरिटी है, आर एक तरीके का कांस्टेंट है, और जिस टेम्परेचर पर ये बात हो रही है, है ना। तो पाई इक्वल टू कितना हो गया, एन टू अपॉन we, और ये आर और ये टी। देखो ये जो पाई है, ठीक है, ऑस्मोटिक प्रेशर है, ये सी क्या है भैया, मोलरिटी ऑफ सॉल्यूशन। जिस भी सॉल्यूशन में हम लोग ऑस्मोटिक प्रेशर पता करने वाले हैं, ठीक है, जिस भी सॉल्यूशन में वही हम लोगों का क्या है, उसकी कॉन्सेंट्रेशन और वो भी क्या, मोलेरिटी। अरे बस सोच में बताओ, ठीक है, मोलेरिटी। और ये आर क्या है भैया, कांस्टेंट, और टी क्या है, जिस टेम्परेचर पर बात हो रही है, ठीक। तो आगे हम लोग थोड़ा सा और कहानी बढ़ाएँ तो पाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, W two upon M two R T upon V, यानी इस एन टू को हम लोगों ने थोड़ा सा और एक्सपेंड कर दिया, तो क्योंकि मोल्स ऑफ सॉल्यूट था, ठीक है, मोल्स ऑफ सॉल्यूट, तो क्या हो जाएगा W two upon M two R T upon V. देखो तो वापस से हम लोग देखें, ऑस्मोटिक प्रेशर पता हो, वेट ऑफ सॉल्यूट पता हो, आर की वैल्यू पता हो, टेम्परेचर पता हो, वॉल्यूम पता हो, तो मॉलिक्यूलर मास ऑफ सॉल्यूट यहाँ से पता किया जा सकता है, है ना। बेसिकली फॉर्मूला कौन सा याद रखना, pi equal to C R T, यही वाला फॉर्मूला हम लोग याद रखेंगे, ठीक है, यही बताना था। तो ये भी हो गया। अब जो हम लोगों का फाइनल जो आखिरी टॉपिक है, ठीक है, अब चैप्टर खत्म हो जाएगा यहीं पे, ठीक है, यही आखिरी टॉपिक है इसका, एबनॉर्मल मोलर मास या फिर वेंट हॉफ फैक्टर। देखो इस तरीके से समझते हैं। सपोज करो ये हम लोगों का इतना बड़ा कंटेनर है, मान लो इसमें कोई लिक्विड भरा हुआ है, ठीक है, कोई लिक्विड भरा हुआ है। अब देखो हुआ क्या, जैसे हम लोगों के पास एन ए सी एल है, कितना पार्टिकल है, ये एक ही है, लेकिन जैसे ही लिक्विड में आया ये एन ए प्लस और सी एल माइनस हो गया। जो हम लोगों का एक पार्टिकल था अब वो तो दो पार्टिकल बन गए ना, एक एन ए प्लस बन गया और ये सी एल माइनस बन गया। क्या ये बात समझ में आ रही है? ठीक, तो वेंट हॉफ फैक्टर बोले या फिर आई बोले, इस आई को दिखाते कैसे हैं कि सॉल्यूशन में जाने के बाद, ठीक है, यहाँ पे ना सॉल्यूशन में जाने के बाद कितने पार्टिकल बन गए भैया, जो एन ए सी एल था वो हम लोगों का देखे तो एन ए प्लस और ये सी एल माइनस में कन्वर्ट हो गया, तो कितने पार्टिकल बन गए, दो, ठीक है। और पहले कितना था, पहले कितना था, एक ही था, यानी टू डिवाइडेड बाई वन। इस बात को समझो, total number of moles of particle after association या फिर डिसोसिएशन, टूटने के बाद या जुड़ने के बाद कितने मोल बने और टूटने या जुड़ने के पहले कितने मोल था, उसी को हम डिवाइड करेंगे तो क्या पता चलेगा, वेंट हॉफ फैक्टर पता चलेगा। फिर से देखो, जैसे हम लोगों का मान लेते एसिटिक एसिड था, ठीक है, हम लोगों ने यहाँ से इस लिक्विड में दो मोल एसिटिक एसिड को मिलाया, ठीक है, यहाँ से ऊपर से ये दो मोल एसिटिक एसिड आया, लेकिन आने के बाद भैया इसने क्या करा कि ये जो एसिटिक एसिड है ये बना लिया डाइमर। डाइमर माने क्या है कि ये दोनों आपस में ही जुड़ गए, ठीक है, डाइमर हो गए, जुड़ गए। तो जो हम लोगों का एसिटिक एसिड पहले कितना था, दो पार्टिकल थे, लिक्विड में आने के बाद कितना बन गया, वो जुड़ के एक ही पार्टिकल बन गया, भले ही वो बड़ा पार्टिकल बन गया, यानी कि पहले ये दो पार्टिकल थे लेकिन ये दोनों सॉल्यूशन में आने के बाद ये बड़े पार्टिकल बन गए और कितना बन गया, एक ही बन गया, है ना, बड़ा बन गया और एक ही बन गया। तो यहाँ पे जो आई की वैल्यू होगी वो कितनी हो जाएगी बताओ, बाद में कितना है वन, पहले कितना था टू, यानी वन बाई टू इसका क्या है आई हो गया, यानी वेंट हॉफ फैक्टर हो गया, वेंट हॉफ फैक्टर हो गया, ठीक है। तो वेंट हॉफ फैक्टर यानी आई निकालने के कई तरीके होते हैं, एक तो ये जो मैंने बता दिया, उसी तरीके से क्या है नॉर्मल मोलर मास या फिर एब नॉर्मल मोलर मास या फिर observed colligative property divided by colligative property, इन तीनों तरीके से हम लोग क्या करते हैं वेंट हॉफ फैक्टर को पता करते हैं।
अच्छा एक चीज़ हम लोग देखें, ये नॉर्मल मोलर मास और एबनॉर्मल मोलर मास, इसमें क्या अंतर है? देखो मैं समझा दूँ। जैसे अभी हम लोग देख रहे थे कि बॉइलिंग पॉइंट का जो चेंज था delta T B equal to क्या था, के बी और ये मोललिटी था, ठीक है। Delta T B equal to क्या था, K B number of moles of solute divided by mass of solvent, ठीक है, यही था। अब देखो शुरू में मान लो कि हम लोगों ने NaCl को मिलाया, तो NaCl भैया स्टार्टिंग में कितना रहा होगा, मान लेते हैं कि वन मोल रहा होगा, है ना, ये वन मोल। लेकिन इस लिक्विड में आने के बाद ये Na plus और ये Cl minus जो सॉल्यूट है हमारा कितना बन गया, टू मोल बन गया, है कि नहीं, टू मोल। तो अब ये जो एन सॉल्यूट जो हम लोगों का एक मोल होना चाहिए था वो कितना है, टू मोल है। तो जब जैसे ही यानी कि ये पूरी जो एन सॉल्यूट की चीज़ दिख रही है ये किस पे डिपेंड कर रही है, इस पर, पार्टिकल के कितने डिसोसिएशन हो रहे हैं या फिर एसोसिएशन हो रहे हैं, है ना। इसी को हम लोग क्या बोलेंगे कि जो हम लोगों का कोलिगेटिव प्रॉपर्टी है अब वो किस पे डिपेंड करेगा, वेंट हॉफ फैक्टर पर डिपेंड करेगा। तो वापस से जो हम लोगों की चार तरीके की कोलिगेटिव प्रॉपर्टी थी उसको हम लोग यदि करेक्ट करें, ठीक है, करेक्ट करें तो क्या होने वाला है। सबसे पहले relative lowering in vapour pressure, ठीक, क्या फॉर्मूला था, P naught one minus P P one divided by P naught one equal to ये क्या था, N two divided by N one, ठीक है। अब इसमें बस क्या करना है, आई से मल्टीप्लाई कर लेना है, ये पहला हो गया। दूसरा क्या था, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, तो delta T B equal to K B multiply by molarity. क्या करना है भैया, आई से यानी वेंट हॉफ फैक्टर से मल्टीप्लाई करना है इसमें। क्यों करना है, क्योंकि अभी हम लोगों ने देखा कि कोलिगेटिव प्रॉपर्टी क्या है, कोलिगेटिव प्रॉपर्टी जो भी दिख रहा है वो वेंट हॉफ फैक्टर पर भी डिपेंड कर रहा है, है ना, इसीलिए। तीसरी चीज़ जो डेल्टा टी एफ था, ठीक है, यानी डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, ये क्या था, K F multiplied by molality, I से मल्टीप्लाई कर लो। चौथा जो था हम लोगों का कोलिगेटिव प्रॉपर्टी पाई इक्वल टू यानी ऑस्मोटिक प्रेशर क्या था, सी आर टी था, इसमें भी क्या करो, आई से मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है। तो अभी तक जो कुछ भी मैंने पढ़ाया है ना, बस ये चारों फॉर्मूले क्या है ध्यान रखो, ठीक है। और ये चारों फॉर्मूले यदि ध्यान रखते हो तो सारे न्यूमेरिकल्स लग जाएंगे। इनमें से, इसमें से मेरे ख्याल से इसमें से कोई भी एक दो, ये वाला भी ध्यान रखो कि वेंट हॉफ फैक्टर निकालते कैसे हैं, है ना, वेंट हॉफ फैक्टर कैसे पता किया जाता है। आ रही बात समझ में भाई? अरे बोलो भाई। तो भैया ये चारों फॉर्मूले याद हैं तो बढ़िया से समझ में आ जाएगा। और मेरे ख्याल से ये लेक्चर जो हम लोगों का हुआ है, ठीक है, और आगे तो कुछ है नहीं, थोड़ा सा ज़्यादा भी हुआ और थोड़ा कठिन भी रहा है ना। तो इस चैप्टर का हम लोगों ने यहीं पे क्या कर लिया, समापन समारोह कर लिया, खत्म हो गया, ठीक। और चलो एक मैं क्वेश्चन यहाँ पे पूछ लेता हूँ, देखिए देखूँ मुझे पता चले कि क्या बच्चों को चीज़ें समझ में आई कि नहीं। जो भी बच्चे चाहें तो कमेंट सेक्शन में इसका जवाब बता सकते हैं। देखो हम लोगों के पास बेंजोइक एसिड है, ऐसे सस्ता सा सवाल, ठीक है। इसको किसी लिक्विड में मिलाया गया, ठीक है, तो ये क्या है कि बेंजोइक एसिड का इसने क्या बना लिया, डाइमर, ठीक है, बेंजोइक एसिड का क्या बना लिया, डाइमर। तो अब मुझे बताओ कि यहाँ पे जो वेंट हॉफ फैक्टर है वो कितना होगा, यानी कि टू बेंजोइक एसिड था, इसको सॉल्यूशन में मिलाने के बाद क्या है कि ये बन गया डाइमर, ठीक है, डाइमर बन गया। तो अब मुझे बताओ कि यहाँ पर वेंट हॉफ फैक्टर कितना होना चाहिए। और एक काम करना, इस वीडियो को, ठीक है, कम से कम दो तीन बार देखो, ठीक है, दो तीन बार देखो और जो जो चीज़ मैं समझाना चाह रहा हूँ उसको समझो, और बढ़िया से दो तीन बार देखोगे और समझ जाओगे तो पाँच छः सात फॉर्मूले ही हैं पूरे इस चैप्टर में और सारे न्यूमेरिकल्स हम लोग लगा लेंगे। और चैप्टर के न्यूमेरिकल्स थोड़े टेढ़े हैं, ठीक है, तो हवाबाजी नहीं करनी है, थोड़ी पढ़ाई भी करनी है, ठीक। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए हंसते रहो, खुश रहो, मुस्कुराते रहो and God bless you all, ठीक।